बला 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 तो भाई और भेनो आज मैं तुम्हारी बहुत अच्छे से ठोक रहाओं और ठोकने का एक प्राइमरी रीजन है इंडिया पाकिसान की मैच तुमारी छूटरी तो ठीक है हां दो से दो से तीन क्या कर लेका दो से तीन अट खाने का तो ब्रीक है इन उसमें तो देदय को किती चली जांगी त tenía कंवाइश करने का थे माज करने कंते कलिए वा स करनेका हbook उपास्ट करने का मैच यतने के लिवी भास करने का पहले पेट पुझा ठीक है यार कभी कबार कम खालिया कोई टिंचन ने भाई कितना वेट किया लौका अरे भाई ऐसा डायलोग मत भोल मेरी जिंदगे में मेरी बीवी ने इतना वेट नहीं किया यह क्यों दिखने रहे भाई यह क्यों ने दिखने रहे वे स्क्रीन पे क्यों ने आ रहे अंदेरा क्यों आ रहे नहीं रहे ऐसे स्क्रीन क्यों ने आ रिए स्क्रीन आ रिए स्क्रीन आ रिए यह स्मैं गडिः गिध Courtney गड़ोल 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 एक मिनिट रहे भाई यह आले लिए आ नियुसक्रिन आए च्रिकरें लेकिन इदक यह भी यह के शिर्टिवार Making नी ओरधें एक मिनिटा मेरकली से सेटिंग आया करें वरबर ये तोर्ड मलिक चलो मान बढ़िया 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 मलिक टेस्ट बुक लेके आया वो ना मॉडूल मतलब चेर छोटी लग रहे है रहे हैं मरको क्या बल रहे है कुछ तो बुला समझा नहीं मरको अजो भी बुला अच्छा बुला था खूपच्छ तो बारत माता की तो तोर्ड मालिक बेसिकली अपना अज मिले है मालिक विट रिस्पेक्ट विडर कंटेंट फॉर कंपनी लोग आज अपन शुरुवात करेंगे कंपनी लोग के उपर अगले हपता है हम उठाएंगे दूसरा लोग तो अभी मतलब इंडिन कॉंट्रेक्ट पर आ जाएंगे आज का अपना एंजंड है कंपनी लोग का स्ट्रक्चर आज आपन बैट रहे हैं अभी चालू कर रहे है और गेव में और शाम की साड़े पाज बजे तलक्ट के जसरे पाच चे अठ नो बजय तक दस ग्यारा बारा अगे आगे बुल नहीं का एक दो तीन चार पाइक चेजला तक सेनल की तुलिएवं लिन खेले और से सब्सक्रा है हम साथ तो मेरे भाई और भेनों तेडी तेडी उस 2030 से यह आ जुद घञां है मिन बसकर कर वह किसे इस इस थिखरोग्स का है यह शैप्टर याज़ यह तो भाई और भेहन आपन अब चालू कर रहे और थोड़ी दिर के बाद एसी का अभी चालू वाने की यह मां कश्म थोड़ी दिर थोड़ी थोड़ी दिर आप फोड़ी सब्फ़क जो एची बेख़्ान संट सबस्क्राइए निससे वापस जोड़ेते बीचे बार चाय बेख़ेंगे और पर उसके बाद पर ब्रेक की जड़ोध पड्ड की मिनिट तो पढ़ सकती है फिर वापस नहीं है ठाइम पस कर रहा है बट निवर रेलेस में आपको बता रहो आप अच्छे से तोड वे तोड़ वे से काम करिए रिजन सिंपल है एक चीज़ वह आपको समझाता हूं वापस एक चीज़ समझा देता हूं अपने को सारी चीज़े आनी चाहिए यह तो क्लियर याद अखिए दूसरा पॉइंट अपने को इंटर्प्रटिशन सही होने चाहिए तो एक्ट विच्वी आर कवरिंग मालिक वकेज़ इट इस एक कंपनीज एक्ट कंपनीज एक्ट में ऑकेज़ जो भी अपने बंदर होगी section के लिस्ट अपने को ध्यान रखने है ठीक है sir section की list मैं आपको लिक लास्ट में याद रखा दूँगा उके लास्ट में जानेक बाद section ke list कौनसी कॉनसी है वो सब तोट याद रखा दूगा लेकिन उसके पहले सारे conceptual point अब धान रखनखें है दो तीन चीज़े मैं आ अपने एक्जांपल लिखने चाहिए एक्जांपल मतलब मैं जिसको हमेशा बुलता हूँ ओफू ओनली फॉर अड़स्टाइड जिसको आप एक्जांप में नहीं लिखोगे लेकिन वो चीज को इंड़रेट करने में या उसको एक्जांपल को समझने में आपने को काम आएग मैं उसी मॉडियूल को बेस बना रहा है लेकिन उस मॉडियूल को सिक्वेंशली फॉलो मत करिए मैं जहां जहां पर लेके जाओंगा उस पॉइंट पे आप उस पे स्टिक रही है स्टार्टिंग के तीं-च्यार पेज आपके सेम रहेंगे जिसमें अपन पंचाहिती क्वे करेंगे तो यह दो सिक्वेंशली कॉंसेट करने वाले है स्टार्टिंग में उसके बाद मैं सीक्वेंस को थोड़ा ब्रेक करूंगा तब आप सीक्वेंस मेरे साथ रही है कंसप्वाइस क्लोज करेंगे तो फर्स चीज अब ध्यान रखिए जस्ट मेक्शूर इस इस मैटर फाइवर्स इस मैटर फाइवर्स पाज घंटे की बात है पाज घंटे अगर आपने मेरे को तोड़ दे दिये इसके बाद जब वापस मैं तोड रिविजन वाले कॉंसेट में जाओंगा तब आपको मैं पंदर विस मिनिट उसके उपर एक मिन भी लगा तो नाम बदा देन क्योंकि आपका सेकेंड को पेपर है तो 31 को जैसे ही अकाउंट दे के आप आओगे तो रात को तपन वापस रिविजन करेंगे तो 31 की रात के एकदम मैं तुर्णा तेरे साथ 12 एक बज़े तक गो ठेखे लेगा मैं अपने को रिलीव कर देना 11 बज़े तक 11.30 तक फिर नोघ्र कमपनी एक आरिटिफिशल परसंड होती है क्या होती है? आइल परसंडा पर्संड क्योंकि यह कप शटा है और समय बटेगा लेकिन कंपशनीं के गट्रया रंबते गर्या, लेकिन कंपनी अंतर कि मीत्ता होती है कंपनी की देथ नहीं होती है कंपनी को winding up किया जाता है और उसके बाद dissolve किया जाता है क्या किया जाता है winding up and dissolve winding up मतलब asset को बेचो liability को पी आफ करो आपने balance sheet आपने पड़ी हुई है balance sheet में दो side होते है एक होता है asset और एक हो साइड होता है liability इधर बेचो वोके लिएबिलिटी को पीओफ करो और उसके बाद कंपनी जैसे पूरी खतम होगी कहा नहीं कि नाम जिस रेजिस्टर में लिखा गए उस रेजिस्टर से नाम हटा दो कंपनी की द tässä हो गया वर्ये का मन किया चलो आज कंपणी का वाहिने पॱ्टत एसा नहीं होता है जिया जो नाम ए इस रेजिस्टर पर पहले हैसा तो फुर से एक टृट गंड़ा घंड़ा मेनी स्पीड़ गए मतलब हहारा है वो के वो लॉटीक विटातों जाए उसको क्या बोते हो रेजिस्टर उसका पाने तो उसके पास यह घूझा अभी लुस्टर ऑस인 रेजिस्टर ऑसका को हम घपनी को हम्काल करते हैं और N rivalry ने त्लीक से न हमें यह दाकुमेंट दिंहें हम आपके लिए च्लिवीघ्यै कंपको देंगे के सटिस्वाइड और यह का स्थत्वा रहान को इस को न रहत विक बहु हो पार रिटार क्रैस्छीच्टीअ नाम लेंगी नहीं अस्तित्व दिंगिए निंगरन गांन fishyy नाम लिखने के बाद, ओके रेजिस्ट्रार क्या करता है, रेजिस्ट्रार अपने को एक सल्टिफिकेट देता है, जिसको हम नाम देंगे Certificate of Incorporation, क्या नाम देंगे है Certificate of Incorporation? Registrar of Company. यह कब देगा? जब वो नाम एंटर करेगा. पर वो नाम एंटर करेगा? जब तुम उसको incorporate करोगे. जब तुम उसको क्या करोगे? तुम और जिसने incorporate किया, उसको हम कुछ नाम देख गे हैं. अभी उसमें कनफिज मत करो, कोई member बुलेगा, कोई subscriber बोलेगा, कोई promoter बुलेगा, उसमें अभी कनफिज मत करो, अभी मेरे को नेचाहे हो, लेकिन आपन लोग क्यी बात कर रहे हैं. अपन लोग के आए, आरसी को बुला, उसने incorporation कर दिया, CUI का full form? Certificate of Incorporation. Certificate of Company कुम्पनी अस्तित्व में आऊ गय है अब ये कउमपनी चलाने के लिए आपको चुम्हन जवुक भूरी है क्आटि चलाने के सकती है है कम्पनी आइसकाल करपनी कि चैसी सब्स hem किए है कैपनी टॉट जाया प्रिये सकते है इस यह से आपक्तों अप्रृम से वो नहीं होगा ये एक्ट में लिख होया है कि यह बने लिखा गया है कि कमपनी एक जातित्यूमन गई कंबना एक यिक पड़ में आगे कंपनी सूत पाइल को सकते हैं कि कॉंपणी एसे ले सकती हैं कंपणी वॉन अब हैं कुंपनी जैसी जिसा अस्तित्व में आगई कंपटी कि जुए Evangeluga जो इसका ऐप लेकिन मेरे को बताो यह अर्स को ङकन एसेट खृदने के लिए लाइबिली टीच गरने के लिए करने के लिए कमपनी के समें अपने को लोग लगेंगे का मलएक सब्सक्राइब मतलब ऑद है तो अपनी लोग आ इंट को पर पर來ल्ड के होते हैं कॉन होते हैं अजूमॐ अटर्ड ृस हम पाटवेशन को अगलें तंसints के सब्सक्राइब वेलाने को गौत्मा कुंग तो अब मैं अतमा व तुमको बूल रहा हो।wieमिन मैं और सराद छोड़ को प्रशान सा रहे को समझें तो कंपनी आसतितित्व कंपनी-आजिए नगे लगाओ तुम यह थन बтив यहाई तो कंपनी अस्तित्व कंपनी आर कि एर ने चृत्पर परसन नहीं है कि शोच हाथ में आई हात से काम करेगे तो कमपनी को काम कर वाने के वाया है अपने को कौन चाहिए है एजएंट कि एजएंट कंपनी के एजएंट कौन होते है। टारेक्टरास सब लोग इधा टाक्लियर ठीक है डाइरेक्टर कुस्चन अता है डायरेक्टर किसके एजंट है कंपने में कश कब्रकाइक टेर क्लीयर थीक एक सब्सक्फफल योग दीक इधा टाने क्लियर है सर्म सुनिये इन इस, जस्च तो डरेक्टर के चलाने वाले लोग सुनेगा हैं तो अधियर कोंपनी के उपर कमतनी कीा के बैयाप पर काम करें ये ये कॉंटेक्स होता है लेकिन स्मय में पैसे कौन डगाएगा पैसे कौन लगाएगा वेशन देखो डारेक्टर बोल रहा है यह लाइबलेटी इंकर करनी है चलो यह कॉन बोल रहा है डारेक्टर लेकिन करने के लिए पैसे तो लगेंगे ना कंपनी पैसे कैसे आएगे अब शायद कोई मेरे को इदर बुलेगा प्रॉफिट होगा अरे प टनते फैसे प्रॉफिट प्रॉफिट रुपिटो थे इस फैसे प्रॉफिट होड रहा है अगेृइब के रीगा एक्सपर्ट के लिए कुछ बीशनल निना है तो कौन लेगा एक्सपररावेट कुछ न्यूद थो ने लेगा एक्सपट प्रॉफेस्टेमि वो तो बुख में है तो फिर ef कौन लेगा कौन लेगा सुशील सब और विङोचर एवर्डिक लेंगे भारत फोंटर लोग समझ व अब दसे आहो गाए हैं घोगे हां अब या देगिंद भाए हैं गळे हैं घोगे हैं घोगे हिंद फिर सबस्टल रहें मतलब 즐चल रहे pain करें ऑफ कर रहे हैं कि यह जिस्यल सर ने सोच जोका क्लास ले ने है कि पैसा कौन सो डालेंगे डाय। यह जो चाहला करें कि कांपनी में में तोड़ा सा थो इसा अलग आप तरह थे कंपनी में कंपनी में डाय। है ने अड़ आतम खाली मतले चल रहा हूं तो बच्चो का जिम्म्यदारी है मुझ पर समझ बादा ना या दकना दो बच्चे मेरे दो बच्चे एक इतना बड़ा इतना एक बच्च लेक्टे इतना एक बच्च जो अब इट्रेग्टर है हम में और प्रस्ण सर। चेंज गया चेंज किया क्वान डारेक्टर रहे डारेक्टर कोन है और प्रशान से रहे ठीक है अब अब हम लोग को क्लास चलने तो इसलिए रूम खरीदना है रूम चाहिए प्रोजेक्टर चाहिए चाहिए रख रहा है है कंपिटर चाहिए इस प्रक चाहिए पैसा लगएगा प्रशान सब्सक्राइब अब भागला तुम्हें कि हां मूल रखवान हाव लभा मैं का लिए जब सब्सक्राइग भाई है नए अगे सुने सुने चिंता को विशह क्या है मालो में क्या देखो डारेक्टर कॉन है ओनरे कंपनी के या एजेंट है एजेंट है यानी कंपनी के क्योंकि कंपनी बुक्स मे है अस्थित्व में नहीं है तो वह कंपनी जो जो करना चाहती है तो डारेक्टर करेंगे उसके लिए तो मैं और प्रशंद सब्सक्राइब करेंगे लेकिन यार मेरे मिरे मिरे हम लोगों कुछ तो मिल रहा होगा औक हम लोगों मिलता है रहेमुनरेशन कि समझ वारा है कोई कोई बुलेगा कोई सीटीग फीलीन मिटिंग के इसाब सेफ़्सद से जो वर्डियुस करने उसके पर डिसके जी कर रहे है को तुमारा से ल मिलेगा क्या मिलेगा ओके प्रसंद क्या मिलगा रामानेयशन यानि company का आप यह बने गा गाव पीनल बनेगा उसमें जो प्रॉफित है को इसमें से पैसा मिलेगा नहीं है पीए अपिण the debit मिल रहे हो इसके बाद तो कुछ बचेगा यह पैसा इसको बटेगा और जिसने लाया जो नाम बोला शेरफोल्डर्स हम दूनाम उसके लिए शेर होल्डर्स या मेंबर्स दूनाम उसको पहले है का नाम और मेंबर कौन होता है या मेंबर कौन होता है ओके देख लिए लॉजिक लिए जिसके पास शेर्स है वो शेरोल्डर होता है तो सर्फ इन मेंबर कब बुला जाता है जिसके पास शेयर है उसका अगर नाम कान खुले गड़बर मत करना गड़बर मत करना उसका अगर नाम रेजिस्टर ओफ मेंबर में जाता है किसमें जाता है रेजिस्टर ओफ मेंबर तो इसको हम मेंबर बोलते हैं उसको हम क्या बोलत प्रिजिस्टर और मेंबर क're a check company के पासώς एक प्राइबर के पास एक रेजिस्टर होगा इसके तो मेंबर केzes यूज़ एक परिसोंत है परिसे ओसकता है को तो अब एग्maप्लर होता है शरोल रोडर सर्क्याइब को सर्क्या है होता था जिसका नाम रिजिस्टर of member register of company नहीं बढ़ रहा हो register of member अच्छा यह रेजिसर मेंबर कौन मेंटन करता है company उसमें जिसका नाम लिए वो कौन member is that point clear ठीक है okay आप थोड़ा टेक्निकली समझ लेना अब मेरे को बताओ क्या मैं और प्रशांद member है क्या क्या मैं प्रशांद अब यह रोल्डर क्या नहीं हम तोनों कौन है डायरेक्टर थे अजन्स आभी आर्वर्किंग लागे तो फिर मेंबर यह ओनर कौन है यह यह विनोट सर एंड सुषील सर तो सर जो गपिटल लगा ना स्टाटिंग का पिटल वो किसने लाया विनोट सर ने अन सुषील तर ने क्याइब कंपनी को सब्सक्राइब काम और वे हमारे पास बहुत काम बढ़ा हो यह अन अ हमको फैटरी मैनेज करनीच यह बड़ बड़े लोग होते हैं यह यह लोग पैसा किदर रख्के चले चाले जाते मालूम नहीं पड़ता है तो यह अपने-अपना सब्सक्राइब करता है मेंबर को इसका नाम होता है अब यह हाल फिलाल एजम्शन यह है सुशिल सरका और विना सरका नाम शेर पे भी है और रेजिस्टर पर भी है अत्मा क्लियर तो सुशिल सर और विना सर कौन मनें मेंबर भी होते हैं शेर होल्डर भी होते हैं भारत मालिक तो अब मेरे को बताओ मेरा और विना प्रशाद का अपॉइंट्मेंट्मेंट्स ने किया मेंबर्स शेर होल्डर नहीं बोलोंगे आपकर क्या बोलेंगे मेंबर्स आत्मा क्लियर को है ओके यह दिया देखना शेरोड़ वेड़े इंजत नहीं उपना शेर बहिचा अपना शेर के शेर था शेर मतलब देखो उन्हें ने एक चरूब रुपे दीये तो और नो को कया दिया शेर धिया जहर अभी एक फिजिकल ऐसा समझगे इसे कुछ शेर धिया लिखाय विने तो विनो सर को कुछ पैसे को जड़ी है तो विनो सर ने ओके शीवा सर को पुछा भाई मेरे को पैसों की जड़ूत है तुझे शेर देता हूं किया विनो सर ने शेर्टिपिकर कि सो दे दिया श्रीवान को अगे शीवासर को और शीवाचर ये शेर स्टम्वर्ट लेलिए और विनाज सने क्या लेलिए पैसे ओके जमक अब शेर होल्डर कौन है शी वाजाण के शैर होल्डर और शेर चला गया सर ऐसे जाता है यह शेर का सेक्शन फॉर्टी पर बोलता है शेर इस अमुवेबल प्रॉपर्टी ट्रांस्फरेबल प्रॉपर्टी तो विनसर ने दिया और विनसर ने पैसे ले लिए आत्मा क्लियर है बैग्राउंड तैयार करो और केस्ट सेट में यह बहुत अच्छा समझेगा सेकेंड सेट में अपने शेर कापिटल के पर डिसकेशन करेंगे लेकिन अभी बैग्राउंड रेडी चाहिए मेरे को एक दिड स्वाइब अगर मेंम्बर बनना तो शिवाइब इसकर और वहाइब करेंगे तो शिवाइब को अब कंपशन क्यों है टो शिवाइब को आप मतलब कॉन वाट्राउं को अदि किसको बाइए कि यह दो यह चाहिए फिर मैं कुछ प्रोसिजर देखँगा अच्छा चेकिंग क जो होगो सिन अपशेया किसे और में नाम काफिए और किसका डालूँगा शिवा सर तो अब करेंम बन और तो में मीम्बर अभी क्लियर तो जिसके पास शेयर होता हो वह भलो शेयर पर किसी और का नाम होगा मेरे को बता जो शीवा सर के पास था उसके नाम किसका था विनो सर का लेकिन इसलिए वो शेर होल्डर है क्योंकि शेर उसके पास है लेकिन मुक में नाम किसका बीभी विनो सर इसलिए विनो सर ही मेंबर है अब मेरे को बता शीवा ने मेरे को बोला शीवा ने हम को बोला डारे मेंबर भी शेरोल्डर भी जेपा एवरीबड़ी पक्का ठीक है अब वापस अपनी पहली वाली बंचाई थी ओके मेरे को बताई ये विनो सर और सुशिल सर ने पहली वार पैसे लाए ये मेंबर या शेरोल्डर कब बनते है याद रखना जब कंपनी इंकॉर्परेट होती है कमपनी क्या होती है मेरी आत्मा मेरे को याद करके बताओ थुड़ी धर पर चाहिए को होती है जब उसका नाम रेजिस्टर कंपनी में आता है और उसको क्या मिलता है भारत मतंगी जह पागया मालिक तो अब मेरे को बताओ उस certificate of incorporation मिलने के लिए रेजिस्टर ऑफ company जिसको मैं short form इस करूँगा ROC ROC को तो बताना परेगा ना किसको कि हमें company बनानी है कौन बुलाओगा कौन गया होगा ROC के पास अधिया ना तो तुमारा इंटेंशन कर अभोगा तुमार पॉइंट है I am very ओम नमश्वा अपन एकदम यह जय मार्दादी कल से अबन एकदम भगता दुमें अपन जो भी बुलाओँ अच्छे इंटेंशन तो बुला मने अपसर थाईलेंटी की बाजुमें है वो मेरे को इसा बाजुमी लगए वो ऐसा है मलीश्या बाजुमे इधर निभी इस्राइल अभी और चल रहां ना उदर इंकॉर्प्रेट भी करेगा तो बंद करने पड़ेगी तो इधर इधर आतमा इधर मेरको बताव इंकॉर्प्रेशन के लिए को ना है होगा आरो सी अभी सब्सक्राइबर क्या सब्सक्राइबर क्या सब्सक्राइबर क्या बोला जाता है तो उन्होंने कुछ तो डॉक्मेंट लिए और किसके पताये तो वो तब उन दोनों को क्या बोला गया सब्सक्राइबर और फिर अरुसे ने ऊस्च ने कमपनी को क्या किया रिजूसर किया इंकॉर्पे गया फिर कंपनी किया बन गई आलिए इंटिविट प्रसर है और उस टेंप यह सुचितर शुर्ट जो सब्सक्रा अब मेरा क्वेशन है यह कंपनी में अब एक्जेंबल भी इस तो मैं ले तो मैं है अब किसी को जाना पढ़ेगा क्योंकि कुछ डिस्केशन करने माला तो आप मैं मिंबर हूँ काहन हूं मैं में रादा जी एंसर प्रमोटर को मिक्स मत करिये प्रमोटर को इधर मट डाली प्रमोटर बहुत सारी चीज़ों में आता है तो इसर इसके जो में बोल रहो उसी पर होकस करिये तो मैंने अब ही पहला शब्द क्या मिला आया सब्स्क्राइबर तो करो मैं और प्रेशांध सब्स्क्राइबर एं मतलब किया है कंपनी काओ परिट करने का प्रोसेस कर रही तिक है कंपर और का बबन गई है अब मैक और प्क्स का नाम है कि नहीं मेरा नाम गए चीज़ कर नाम है किसका नाम है कंपनी लेकिन वह कंपनी में उन्होंने लिखा होगा कि भाई आमिद आया था प्रशंद आया था एक जिए तो आमिद चला गया तो दुखत घटना देखो सच्छा इसे कौन जाना है एक दिन तुम आया रखे क्या हां तो सत्यरथ Sverige नहीं सफ ओर साथ ते ने पात्ज ना पाट्सो और पाट्सो व् कि बोर हो जाएगा क्योंकि तिरको और कोई आइटम मिलेगी नहीं बाद में कि अरे भाई साहब अभी एक होने के बाद फिरुब कि लाइव क्या है अरे मतलब मैं इंटेंशन तुम सालों गलत मत जाओ मैं कि मेरी शादी होने के बाद बुड़ा आगे उसके बाद बली कितने भी साल का रहा तो शादी हो चुकी ना एक बार तो कह या ना भी यह लॉजिक समझो रहे हैं इसी लिए बेस्ट आप्शन है यह सो साल 110 साल 120 साल उसके बाद अगला जनम तो अगला जनम देखो आप अपर हर जनम में देखना जिए कौन मिला वाजू में तो उसके सबसे कितना जीन है वो डिसाइड करेंगे तो यह यह डिसाइड होता है तो भाईयों और मैंनों मेरा सवाल यह है कि मैं चला गया अब मेरा क् 우와 कमपनी का Member में था क्या कंपणी वी चली गई यह सब्सक्राइब कंपनी कब जाएगी कंपनी कब मरीगी इनसान आता है जाता है लेकिन पास ये शेर मेरे यहीं चलिए औरूंज तो कर दो अब या जैसे अगर याद और श्राइब कि आ अपर यह मैंने दिया नहीं किसमत ने दिलो आया तो यह इस शब्द को कभी एक रियल लाइफ में आगे काम आएगा पर ट्रांसफर और ट्रांसमीशन बोलते हैं तो एक विए नोट सर ने जो किया तो वह प्रांसफर मेरो मेरे को नहीं करना तो फिर भी करना पड़ा प्रांसमेशन क्योंकि मैं गया ना भई एक्ट अफ गॉड सबज़ रहे इस एन एक्ट अफ गॉड कुछ करना नहीं सके तो मेरे को बताओ ट्रांसमेशन हुआ अब मेरे बटेक पास गया क्या क्या कंपणी डूभी नई तो मेरे क्वेश्चन है कंपणी कब मरती है जब कंपनी का winding hop होता है और कंपनी अरोवय से नाम निकाला जाता है यह समझा क्या क्या अगर कंपनी के ओनर आते हैं जाते हैं ओनर आते हैं कंपनी कभी ने जाते कंपनी highlight का कैसे प्रोसेस हो रहा है कंपनी चलाने वाले लोग और यौझा को एंसर डायरेक्टर कंपनी बनाने वाले लोग मेंबर मारेगा एक सब्सक्राइबर कंपनी के ओन स CG अन। मेंबर जिसके बाशना है वो है समझिलियर और कंपनी कप तक रहेगी जत तक उसका का नाम आरोसी में रहेगा आरोटीक वासी इसमाइट क्लियर तो कंपनी का कंपनी मरती कब है अब इसको वर्ड क्या बोलते है पर पेच्छोड सकते हैं यह निव बंबर मर सकता है कंपनी मरेंगी नहीं इस पॉइंट क्लियर ठीक है बढ़िया और दोचार चीज़े बैग्रा तो सब्सक्राइबर थे कौन सब्सक्राइबर थे अपने विनोच सर एंड सुषिल सर यह जब रोची के पास गए तो रोची ने बोला ठीक है मैं एक्सपर्ट प्राइवेट लिमिटेट बनाने को अग्यार हूं लेकिन यह एक्सपर्ट प्रोफेशनल अकडेमी आख्षे कुमार से पहले नई बोलता है वापस आता है कैसा टाइम पस कर रहे यार दिल तोड़ दिया बन देने यार तो भाई साब ऐसा नहीं होगा तो आरोची बोलता है पहले से बताव काम क्या करेगी इस तरपांट क्लियर तो यह किसमें लिखा होगा काम क्या करेगी दो डोकुमेंट्स वह कि नाम होता है MOA एक नाम होता है AOA what is a full form of MOA Memorandum of Association Articles of Association वापस आते हैं नाम दो चाहिए मेरे को Memorandum of Association Articles of Association अत्मा क्लियर ओके याद रखिए सुन लिजे अभी सुन लिजे MOA Memorandum of Association और Article of Association दोनों में फर्क क्या होता है अभी के लिए जान करिए एंसर चार बज़े देखेंगे पाच बज़े देखेंगे अभी के लिए जितना बैग्राउंड चाहिए क्या करने वाली है किसमें लिखा होगा MOA में बिजनस में तो ये किसमें लिखा होगा यहां में लिखाऊगा एमुए में लिखाऊएगा तो क्या एडाल क्लास ओन कर सकती है i cayoham क्लास कैसे लिया जाएगा यह किस वे से किया जाएगा क्लास का डिसियन कैसे जिया जाएगा आज क्लास लिनी कैसे लिया जाएगा आज क्लास लिनी कैसे लिया जाएगा डिसीजन यह सब किसमे लिखाऊगा यह वे यानि जो कर सकते हैं नहीं कर सकते किसमे लिखाऊगा कि माल डालो जहर तो तो कर सकते या नहीं कर सकते हैं मिरकी पताओ यह कर सकते हूं किसंग लिछ होगा अच्छा एक्सपट प्रफिश्चनल प्रवेट किरमन ऐसा कि उनके किसी में तो लिखा होगा हमभली क्लिशी कि ग्लास दर कि के कि एम एसमझमें आया तो अब इन्होंने सीएस की क्लास कुली किया यह कर सकते हैं नहीं यह पॉइंट एक यह नहीं कर सकते हैं किसमें लिखा है किसमें लिखा है किसमें लिखा होगा तो आप जो नहीं लिखा वह आप नहीं कर सकते या दखना है आत्मा क्लियर टेक्निकल एंसर एक रिची रिच का के स्टडी यह बहुत तोड़ याद होना चाहिए और मैं आपको बतारों यह बैगराउंड आपके इंटरकली भी रहेगा झांक शलत में आपके करनें लिखेल गए जाया और सकतम करेंगे लिखेलर और एक्शलम भी यार्डि याओ। और मैंने इसे सुचाओगा शायद ऐसा है कभी-कभी कुछ होता है माल मैंने एक से नसीब होता है कोई इधर बैठा रहता है तो विकेट जाती है कोई उदर बैठता है तो ऐसा तो मैंने कल ऐसे मेरे दिमाग में आया है जब यह बैच की बात हो जारे में लास्ट वीक में डिसक्शन होगा फिर मैं बुला यह है फिर विना सर्व ले मैच है वह बड़ा ठीक है शायद कभी-कभी अपना नसीब सही नहीं होगा मैं देखा हो शायद पहली इनिंग मैंने देखनी नीच हुई है तो नहीं हो सकता है यूट नवर नो बस तो मेरे साथ जो तुम लोग अठीक हो ना तुम भी ऐसे ही हो समझा नसीब खराब है नहीं समझा अभी तक ठीक है अलग से ट्यूशन दिंग हो मैं इसकी समझा ओके तो टेक्निकली स्पिकिंग तुम अभी बुकुक में जब मैं बुलूंगा जाने त तो हम बीव बतै रूल्स रेगूलेशन मोट चार्टर ठीक है अब सवाल कंपनी के पहले बौने के पहले में छूरस के बताए कंब हरूंगे पहले तई यह निए बनाव यानि एम ने एक्टामबल में लसे सबस्क्राइब और यह बनाएंगे और ये किसको आपने चलाएगा कौन नाम कोन में और प्रशान क्या ध्यान में रखके काम करना चीए MOA AOA समझ में आया तो मैं और प्रसाइब यह काम करें अनकी ओकात कितनी MOA AOA कमपनी की ओकात कितनी MOA AOA अत्मा क्लियर सर MOA में क्या लिगा था CAK Classes या CSK Classes CAK क्या हमें explore करना चाहिए CSK Classes भी हमको लगा मैं और प्रसाइब को लगा तुम ना मत बूलो मेरे को लगा तो अब हमने MOA में वापस incorporate करना चाहिए everybody तो अब मेरे को बताओ मेरे को किसको बुलना पड़ेगा यह चेंज करना है पर आरोसी ऐसे नहीं करेगा रोसी बुलेगा हमको दिया किस ने था सब्सक्राइबर जो कि कौन है अभी तुमारे मेंबर मेंबर का हाले क्या हो किसका हाले क्या हो सारी आत्मा इधर क्लियर तो आप मेरे को बताओ मेंबर का लेना मतलब हमको इस MOA का देने के पहले किसके पास जाना पड़ेगा मतलब कौन अपने एक्जांबल में सुशिल सर और विनो सर इसपाइट क्लियर इन दो के पास जाना पड़ेगा और इनका एप्रूल लागेगा समझा मालिक ठीक है थोड़ी सी चिंता का विशे आगे और बढ़ रहे आगे कि ऒपन सीजिल सर ने हां इला बोला सुशिल सर ने ना बोला इसलिए या शायद आप बायस एक ना भुलोगे mask failed मेरे खाल से बच्पन में अपने ऐसे 50 बार किया था मैजॉरिटी विंस बात खतम है यादखना है हैस्टेक स्टॉप अगेंस माइनोरिटी इधर माइनोरिटी चुप और काथ मेरे इधर कोई माइनोरिटी है इसे लिए थोड़ सा लेने के लिए अपने को चेंज करना पड़ेगा सुषिल सर का शेर 40 विनोट सर का शेर 40 और शिवा सर का शेर 20 परसेंट कि अब यादखना यहाँ पर कॉंसेट समयना लौ बुलता है लौ बुलता है हमको या तो ओवार चाहिए नहीं तो एसार चाहिए अब यह दो शब्द नहीं आया आपके लिए किसी को मालूम होगा किसी को नहीं मालूम होगा लेकिन सुनिए और का फुल्पम होता है और डिनरी रेसूलउचन और एसर का फुल्पम होता है स्पेशल रेसुलउचन और यह देखो यह डिटिल में आप कॉंसे सिलिलिपस में पड़े इंटर का बेग्राउड ची है सार यह चाहिए क्या हां ने तो बढ़ा तो तो नहीं है यह है अगे इसलिए तो बड़ा रोम है और और एसर बस इतना याद रखो अभी के माँपस बोल रहो यह answer exact नहीं है यह section 114 है जो इंटर में जाके आपको detail में समझेगा अभी के लिए इतना समझो जितना आपको knowledge चाहिए इसलिए मैं खली नाम दिए क्या नाम दिए तर मैं आपको बोल रहा हूँ क्या context है ओर मतलब majority wins मतलब मतलब कितना परसेंटेज 51 मत बुलिए 50 से जादा 51 बुला मतलब majority is 50 से जादा majority मतलब 50 से जादा that is called majority win आत्मा क्लियर एन एसर मतलब यादखना 75 परसेंट 70 पर 75 परसेंट यूज नहीं का था वर्ड लॉट करता है लेकिन उसके अलग डिसकेशन है तो आपकी खाली यादब को 50 परसेंट के उपर हाँ बोलने चाहिए 75 परसेंट के उपर हाँ बोलने चाहिए यूज एंघ रूट है की अब बताओ मेरी को बताओ दलट ना बताओ dall पतांगा लॉग बताएंगा लॉग लॉचा। भाने लिखा होगा resolution पास करो खाली law ने ऐसा लिखा है resolution पास करो इसका अगर ने बोला इसको करना है तो शकरो फिर शकरो तो आपकी मर्णि में चलती तर किसकी मर्णि चलती है law okay law के section 1 से लेकर section 450 plus section तक कहीं हर जगह लिखा होगा अगर resolution चाहिए तो यह लिखेंगे क्या चाहिए और या इसा देखो अगर उन्हेंने एसार लिखा तो एसार लेकिन उन्हें बोला खाली और रिजुशन पास करना है मतला हो ओर तो इंटर में जाने के बाद ये बैस रडिदी दिक्रना जिदर लिखा होगा रिजूलुशन मतलब ओर यानी सिंपल मैजुरिटी करें विन को बसंञा तो आप मेरे को मेरे को बताओ कि एक्रम है तो इसाइशन पॉलता आगीगा एसार चैन्ज लगे सब्सक्राइब तो मिरे को कि द्रें कि अर्ट सुष्यल सर शीवासर तीन के दोजन क्या हाँ चैने इस प्रिज़ कौन दोजन वह भी तो तो और उनका तो हाले क्या हो और उनका किता हाल है एसर आए क्या उनका नहीं तो मेरे पास मताओ जख मार के वापस जाओ कि सम्झा अब दूसरा एक्जांबल अब मेरे को बताब विनों तो सुषिल जर्ने दुनों नहां बोल दिया शिवासर मना कर रहे अब जाएंगे क्या रचित्र करेगा रचिफ ब्लड़ार कुछ विड्रेशिक लिए जिसका वर्जंट रोक झाटिया और वर्जं यह झाएगा और बॉर्जं टू आ जाएगा और अब बर्जं टू के शीवार सर मना कर रहे थे हैं। जबले हैं। ये ऐस कुछ और पूछ रहा हूं। ब्योड़ एख बोल रहे। मैं कुछ और मुच शीवार सर रुणा रुण साथ हो यह तो गलत हो रहा है। रहे। मेरे तो पूछी निकार मैं नहीं करना चाहता। जाता शिवासर अभी किस के पास जाएंगे ऐसा रोके रोसी के पास नहीं है रोसी मर जाएगा अगर सब की सुनने लगा तो तो आप बताओ किसके पास जा सकते और बढ़िया ओके आपको मान में इंडियन की हलत क्या है कोट की कौन से साल में किस्ता आएगा जब शीवासर का बच्चा बढ़ा होएगा तो वो केट की सुकूर्ट की सुनुवाई आएगी और बुला जाएगा ओके शीवासर हाजिर हो उनका बच्चा रहा है पापा बेड़ पे रिस्ट कर रहे है रिजॉल्समें पास होगे 15 साल 20 साल हो गये अब समझे रहा है कोट तुमको समझा आरे और तुम ऐसा बोले कि ने वो कोट फटा-फट कर ये कोट फटा-फट कर बोलके दिख वो कोट फटा-फट कर एगी तेर क कमी न वहेगा के तो कंपनी लोग बोलता है कंपनी लोग जिसने करें प्रेजिदेंट प्रॉप पर्ल्मेंट में दुए तो सबकूर्ण बढ़ा ऐसे किस्से हो गए और कोट में गया तो मां कसम पहली बातो किस्से कित जारे कुट में जाएंगे अ दूसरा क्योट कॉट कि अमेरे को बता साला क्या टाइम पास हो रहा है तो कंपणी लोग को मालूम था ऐसा इशू होएगा कंपणी लोग बलती है हमारे मैटर के लिए हम एक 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 अथोरिटी सेट अप करेंगे यानि हमारे इतर कुछ भी इशू आया आप कोट में जाएगे कि अपक्षा इशू कर सकते हैं लेकिन कंपणी लोग बोलती है तो तुमको इमान में किस्सा किता लंबाएगा उससे अच्छा हम एक एक अथॉरिटी सेट परते हैं जो कोट जैसी होगी जिसको हम बोलता है एजूडिकेटिंग एजूडिकेट करते हैं एक एजूडिकेशन क और इस अपोडिटी को नाम दिया गया है कंपणी लॉघल में सी एल्टिंश का कम पनी लॉ ट्रीबुनल भारत माता कि जयर भागया क्या नाम दिया गया है एक नेस्ट अटर कमपनी लॉघल तो मेरे की बता ओक अगर अगर शीवय attractive झांग इसको हम सिर्फ चॉर्ट वर्य करेंगे लिखते वख आप एंसल्टी फुल लिखोगे हम सिर्फ यूज़ करेंगे ट्रिबुनल जब भी मैं आपको भूलोगा ट्रिबुनल में तब समझ में आ गया तो ट्रिबुनल का मतलब कौन होगा नाशनल कंपनी लॉट ट्रिबुनल तो आगे जब वर्ड आज के आट रोगमेटिशन मंगा सकती है इन्वेस्ट के लगते क्म पावर यह साथी चेज़ नोसके पावर रहें अन्से हटिक पस समझ में कुछ है मालिक और इसने बोला तो काम ख़तम तुमरें बदूर्ट शिवा सो जाएंगे एंस लोड़ी ट्रिबुनल के सुनेगा लेकिन म मेरे पास है कंपणी लॉव वर्क्स ओन मैजॉरिटी विंस बात खतम अगर आपके पास एक टक्का शेर है एकजांबल इमाजिन करो तू तू सोच तू रिलाइंस का एक टक्का एक टक्का बहुत बढ़ी होकाता है वैसे लेकिन फिर भी रिलाइंस का एक टक्का तरह पास है और रिलाइंस को कुछ डिसियन लेना है और तेरे को वो नहीं करना था पर 75 प्रसंट ने हाँ बोल दिया और तू एक टक्के वाला तो नाई भाई कोट में गया ट्रिमिनल के बास गया है ट्रिमिनल बोलेगा कम यहर मंकी डॉंकी गट आउट पहले ओकाद बना उसके बाद बास हो ईए अच्छाय पास होगे तूर उह एक टोक्के को क्या फाइदा तो कोट क्या बोल त्रिमिनल क्या बनमई बेज दे बेज दे बेज दे बें अकद बए लें ना अधर न वकाद निया थे बेज दो में पहले लिए शुचीदू के अगर एक सब्समें क्सम्त्स तो मेरे खाल से डेवलब हुआ अजेंडा तो मेरे को बताओ मा कसम शुरुवात कहां से कहां पर कर रहा हूं मैं सबसे पहले मेरे को बताओ कौन चीह है मिनों सब शूशी सर नाम उनके पास क्या होंगे दो डूकुमेंट नाम दो एमोए एवे पका क्लियर यह लेके किसके पा अम भान गये मेंबर मेंबर बन गया तो कंपनी चला नहीं सकेंगे तो कंपनी चला नहीं एक अग्रिट अपॉई आपने पोई गटाम मेंबर किसे पोइट यू और अगे आवा या यानि अब अब यू कंपणी डिसाइड कर रिए क्लमित को डारीटर बनाना है तो इसमें तुभी क्या मैं दरेक्टर बन जाओगा? क्योंकि 40 प्लस 20 वार शे यह ना, गिरोड पल्ला ने लिए, तो इस तरह से लिए धर क्यूटर पॉइंटर पॉइंटर होगे, अब कंपनी चलेगी, उझा क्या करेंगे? आपको लगा सर आपको कमी निए वो ऑके शुशल सर और वीनो सर और शिवा सर को लग रहा है नहीं नहीं हुआ तो कमीना निकल गया है अमिड खतर्ना निकल गया और रेक्टर अपनी नम पे करिज आ रहा है लेकिन मैं बोल रहा है अगर ऐसा कुछ हुआ है तो अब मेरे को बताओ फिर निकालो हमको किसने पॉइंट किया था निकलने के पावर उनके पास भी है तो यहाद नहीं को समझा रहा हूं इदर जब बेस आगे पढ़ेंगे तो आपको याद हो ना जी कि क्या कंपणी बंद उसके लिएलर के पास वो शेर चले जाएंगे और कंपणी का परपरिच्वल सक्षेशन चलते रहेगा भारत मता की जच समझा ठीक है अब मेरे को कुछ इशुद आए मेंबर को कुछ इशुद आए डूरिंग दो कॉर्स कंपणी के लिडेर कुछ करते रहेगी और वाइंड अब होएगा एक दिन कभी न कभी कंपणी मर जाएगी कंपणी कैसे मरेगी वाइंडिंग आप और आरोसी ट्रीक अफ करेगी क्या करेगी स्टाइक आइक आप मतलब आरोसी रेजिस्टर से नाम निकालेगी जब जेपा मलेक ओके आखरी पड़ा बंद करना बंद करना मतलब कैसे बंद करने कल्ट मं कि अब बंद कर दो दर्वाज तला निकल कर भाग जो नई ऐसे बेचेंगे लियाबिलिटीस पी ओफ करेंगे एवरीबडी एगरी लेकिन इमेजिन करो अब थोड़ा से सुचो देखो नेसा डिबेट नीकर रहो के ऐसा हमेशा होगा ऐसा भी हो सकता कंपणी बहुत आच्छी थी लेकिन कंपणी को लगता अभी काम खत्म कर देते बस हो गया कंपणी ते साल बहुत हो गया कंपनी प्रोफिटेबल अभी पर विद्ट करना चाहिए और बंद करती है उन्हें बंद कर दिया डिसाइड किया वह कि अब बहुत सारा अचेगा तो बहुत सारा एसेड किसके बास जाएंगा मेंबर्स के पास यानि कौन विनो सर सुचिल सर प्रोफिटेबल पर आपको लगता है प्रोफिटेबल एंटिटी में हमेशा वाइंडिंग अप करने की ज़रुत पड़ी कि नहीं बहुत मश्किल है पर हालत खसता हुई तो वाइंडिंग मुकरने की नौबत आती है एक्जम्बल समझाता हूं लाइबलिटी बहुत बढ़ गया है एसेट्स टुक गई हमरे पास एसेट्स है लेकिन कुछ कारण वर्ष एसेट की वैल्यू खत्म हो गई हमरे पास देटस है लेकिन डेटस सब लिए लेकिन शायद दो साल के बाद इसकी वैल्यू 5,000 भी नहीं बचेगी क्योंकि अप्ग्रेडेट अबर जो भी जैसे भी पर्मनेशन चल रहा हूं लेकिन दो साल के बाद डेप्रिशियेट करो भी जो भी उसके बाद इसकी वैल्यू तो और भी खतम हो सकती है यह तो फटा-फट डेप्रिशन वाल ऐसेट है एजिम करो दो साल के बाद आइफोन 17 जब आया उन्हेंने बला आइफोन 14 वाले मॉडल जो लाइटनिंग पॉर कि अभी अवारे नियुकर नमालब क्या करना एसेट बेचना और क्या पटें करना अब मेरे को बताओ एट बैचे लाइबिलीटी पेगी फिर भी लाइबलिटी बची अभी अभी एसेट नहीं के पास कंपनी बास आसेट नहीं बचे समझ में कुछ आया एव्रीबडी तक का नहीं आवाज नहीं आ दिए डिने तक का का पेच हमने एसेट एसलों करते एक क्रोड कि और लाइबीटीप आट करोड कि तो एक कोई नहीं का सुचील सब्सक्राइए तीन के से सोते कंपणी कि एक होती लिमितेड बाई शेर्स एक होती लिमिटेड बाई गारेंटी और एक होती यह अन्लिमिटेड कंपणी मुझे वापस यह तीन नाम कौन से कौन से लिमिटेड भाइशेर्स लिमिटेड भाइग गारेंटी अन लिमिटेड कंपानी एक वेशन आया ओनलाइन में सर मेंबर डारेक्टर दोनों बन सकते यह एक्सप्र प्राइट बंढ़ेट अगे विश्वासी नहीं हम पे तुम को मालूम पढ़ रहा है न मैं क्या बढ़ बढ़ कर रहा हूँ विनो सर को बोलने का तुम डारेक्टरशिप छोड़ो किदर पसरे हो अपने पास आप बंदा है ही रा है एक हो पीमारीम है यह सब्सक्रान मीरे मेरें है य। आइफोण दोरिय चुछ ना शीवा सर्च चाहला आदमी पूरी महलत कर लेगा लेकें शाला कुछ इस्टी ने नो गे तोमा क्या बाबा बाबा बना किदर गया रहें बाबा चुट्टी पे गया घ्या आदमी आहिमाले गया होगा है यह किसी और को फस्न ने और इसमें बैच में एक आपने बंदे ऑर रह रख प्रॉपर्टिव अप्रस लेली बाभाई काया पोगिया है तो भाई और भेनो किन्ता का विश्य आगे और बढ़ाते हैं किन्ता का विश्य सबसे पहला इसी है बागे दो सब छोड़ो भाए यह नई पांच मिनट में चलू करता है यह यह नहीं नहीं होता जिसको इसके नीचे वाले को कुछ नहीं होने वाला मतलब यह समझ्दो यह तो बर्व बनो नहीं तो बाजू में हटो वह दो के साथ जो छिट्ट चरकरनी कर सकता हुए थोड़ी देमें और वह आपस वह सब्सक्राइब करने मैं कर दूंगा इधर कोई एंपार्मेंट का गंटा कोई फर्ख ना वर्दा तो भाईयों और मेरे को बताईए ओके आप विनो सर्को अच्छा क्या एक क्वेश्चन मेंने ओनलाइन का क्लियर है क्या मेंबर ही डारेक्टर बन सकता है कि अच्छा मेंब ना और वह स्वाइब करें ए और वह बुले में बद च्छी ऑर दोनों ने दूनों ने खुद को वोट कर लिए ख। विनों के सब्सक्राइब कर दोनों और गेरी शुछिए इस कोई प्रोब्लम नहीं इस में रएक बस मैं आपको मेर सेंपलाता है दाया रेक्टर और एज़न तो झब हो डाय रखे अमींबर की प्रहेंस काम करेंगे किसलीं करेंगे रखे अलग स्वित्वश्ण अम्रे यह आक रोकिल शिर्ट चैन्र मेरा अपना किगा के दिस्कष्ण हाय कैने देशलनी क्वं Также कि मेरा क्वेश्चन एक दम सिंपल आता है मेरे को बताईए कमपणी की ऐसे ठुग गए और लाइबलिटी ज्यादा बची तो मैंने आपको क्या बता है सुनियों मालिक सुनिये सुनिये सारी आतमा इदर सब्सक्राइब अगर यह लिमिटेड भाई शेयर जै और इधर मत लिखना मैं आगी जाने की बाद जब मैं लिखाऊंगा एक्जेक्टी उद्र पॉइंट पर उदर एक्जांबल के साथ मेरे को मैं बस पर आप मेरे को यह च और तीसरा क्या होता है अन लिमिटेड पहले बात करते हैं लिमिटेड बाइशेर की जब लिमिटेड बाइशेर है तो यूज्वली कंपणी में आपको मानूगा शेर दिया जा रहा है अचा शेरोल्डर मेंबर या देना वर तो मेरे को बताओ कंपणी ने विनोच सर और भी ए है यह शेर पे लिखा होगा फेसवल्यू क्या लिखा होगा कि एक शेर कितने का और समसे विदो सर और सुशील शंचसर ने शेर सबस्क्राइब किए हुगा आप इसमें शेर में अटराइज शेर कैपिटल सब्सक्राइब कैटल इसके उपर भी चर्चा करेंगे लेट रुपेगा ओके याँ रखना अगर ऐसा कोई कॉंसेप्ट है फिस वैल्यू मतलब समझ में आ रहा है नॉमिनल वैल्यू ओके अगर लिमिटेड बाइशेर तो विनोच सर और सुशिल तर इस लाइबल उनली अप टू टेन रुपीज फॉर दो शेर्ज विडिया सब्सक्राइब अगर एग्जमबल विनोच सर ने सो शेर सब्सक्राइब कि हुए और अधर शेयर सब्सक्राइब किये और सुशिल ने हजर किये तो मेरे को बाद मैक्सिमम लाइब लिटी कितने होगी दस हजार इसके ओपर एक और विनोच सर ने अल्रीप साथ दे दिया पूरा प्रीडिया देस पर शेर सब्सक्राइब और हजर लियो है कट्व स्टोडी ओवर साथ करोट डूब गये लिमिटेट बाइब चैनल में मेंबर विल भी लाइबल ओनली अप टुद लाइबलिटी विच इस डिपाइड बा यृगा है और विनो धर श्रेंज रिये हूए हूं के जब पासक्रण और यृदि ज सुषी इतने कम्पनी के कम्पनी शैर डुब इमानट नहीं शैर पाच करोड शेर और कितना कॉल कर लिया कभणा का शेय। कंपनी ने पहले ही कितना मंगा लिया पाच विए अभी और कंपनी कितना मंगा सकती है तुर्पया पर शहर तो है था किते शिर है पाच करोडर ति दा प्ट्छीज न आ धाई करोड़ कहें अय्य बढ़ बर ना पाच उर्भी आपर शेर बाकी है और किते शेर जेल पाच करोड़ तो किते मंगा सकती है 25 करोड़ और सुषिशन सर से अगर मेरे एसेट ज्यादा थे एसेट सब्सक्रोड़ और लाइबलिटी थी आट करोड़ ओके दस करोड़ माइनस आट करोड़ बेज दिंगे धुरुटि दो करोड़ बचे दो करोड़ किसमे जाएंगे विनो सराय सुषिशल सर उनके प्रपोर्शन में है समझ माया मैं बोल रहा है सेट टुक गई है 1 करोड़ लाइबलिटी किती है आट करोड़ तो आभी किती बची लाइबलिटी बेज गयाने साथ अब यह साथ प्रशं सर ने पाच करोड़ सात करोड़ इस्पेक्टीव लिया हुए और यह पूर्पिया कंपनी मंगा नहीं सकती यानी सात करोड़ डूब गया है तो यह कंपनी से ट्रेड करने भ्यान रखना चाहिए आपके ने लून दिने यह सब्सक्राइब एक ने लून दिया होगा विए टेटर वह तो ना मालिक नहीं आत्मा हा या ना जिपा क्या मालिक एवरिवेडी ठीक है अब मैं दूसरा इग्वाइब गादिया ओकेट इस किते रुपे थे पेस्वेल्यू दस किते मंगा है पाच क यहáया अब साथ करोड पीमेंट कौन करेगा करेगा उन किस रिशयो में इनका जो शेर कापिटल है उस रिशयो में समय भाया या उन चंड विल भी पर एक लिए यूप यह कमपनी नहीं शेख जर ना क्योंकि कंपनी मंगा सकती पैसा तो कितना कितना करेंगे जो भी रेशय लेकिन मैं उपस बोड़ रहा हूँ अगर सपोज 10 के 10 रुपे मंगा चुके है पन 10 के 10 रुपे मंगा चुके है क्या एक भी रुपी अभी अभी इन्हों से सोचिल से देंगे खातम स्टोडी भूल जाओ लिविटेड़ में यहीं दिक्कत है लिमिटेड़वाइशयर में तुम्हारा परेस्नल कुछ सब को सब ले दे सबसे पहले face value दूसरा paid-up कितना paid-up है अब पता face value पीड़ रूप यह पूरा दोनों सेम एक भी रूप्य मंगा नहीं सकते हैं लेकिन face value पेड़ पैलिव में डिफेरेंस है तो जितना कर सकते सर क्योंकि कॉन सी है limited वाई श्याद सरी किसमें लिखा होता है कंपनी का चाल्टर कौन सा है उसके अंदर यह लिखा होगा हुआ अ कि उसके अंदर यह लिखाोगा भारत मांते हैं जभागा youарु बढ़ेवरी बढ़ी है ऐई गे तुरना मालिख़ें धिर दूसरा हा रखिटी गैरेंटी मतलब किया होगा शायद आपको मालुम होगा गैरेंटी में गारेंटी अमाउंट होगा क्या होगा सर्गानिट क्या आओ वो घूर जो कन सब्सक्राइबौ क्या दोओं यह किसमें लिखाओगा मेरी साते सब सब्सक्रा यह लिखाऊगा उतना काही एमाउंट हम कब मंगाएंगे वाइंडिन अप के टाइम पर आफ है तैब में आचा एक इसा एकजांपल मेरे लोग सब लोकी सब्लोग मेरे को बताओ फेश सब्सद्रकता था अपने ओपर का लिमिद्र बाशार की वात कर रहा हूं और तंप कितना मंगा सकता हूं तो यानी लिमिटेट बाइश में हम आपसे जो बैलन्स मनी है वे डियूरिंग दे कंपणी टेन्युर अरभी और कंपणी वाइनि अपर कबी वह करें है है तबी भी लेकिन लिमिटेड़ गारेंटी में मालीक ओनली ओन वाइंडिंग आप के सब्सक्राइब अगर लिमिटेड़ गारेंटी है तो नहीं बोल सकता मालिक नहीं बोल सकता इस कंपवनी को पैसे नहीं ए फिर यह कंपवनी के चलती है बेसरों चारीटी डूनेशन्स यह कंपबनी को क्रेडिट लोन लेती है कंपनिन अगल यह ये यह चाहिए लिकिनिन पास जो पैसे आते हैं वो पूरर्फ टोनेशनिक आते हैं रग अगे कंपनी चलती है जो होती है कर अच्छा मैं क्या समंझ रहे हैं अच्छा मैं किते हैं टाइप शेयल का हो सुल पहला पहर्ट रिमितें है बाई मेरे लिम्येट्ट बाई वह गश्म सब्सक्राइब अनलिमिट्स एप lt तो मरेत बलोकित है के युए लिधिया है उगतों कब हो तो मेरे क्वश्चन है फिर ऐसी कंपणी चलती कसे ओके चारीटी समझ मारा है डोनेशन आतमा क्लियर एवरीबडी ठीक है तीसरा मेरे खाल से नाम बता रहा है नाम सही समझ मारा रहा है अनलिमिटेड मतलब क्या चितना भी अमांट बचा होगा उतना अब दोनों में ड सब्सक्राइब की लाइबलिटी मैं दूतिन आप्शन बता रहो कंपणी लाइबलिटी आई तीन करोड़ा कित्ती आई तो मेरे को बताओ विनो सर शुशिल सर कित्ता देंगे देड़ करोड़ समझ में कुछ आया एवरीबड़ी वापस बढ़ जितना यह अच्छे से समझ कि यह मैं लास्ट केस में लास्ट केस में यह कवर अप तोड़ करूंगा और इसका क्योंकि एमोई का एक क्लॉज है वह बहुत तोड़ बैठना चाहिए और मैं आपको बतारो लिख के मेरा प्रिंसिपल वापस सेम जा रहा है सब आ गया ठीक है जो इसी नहीं है न वो भी जाना चाहिए जो सब को ही आ रहा है तो मेरे को तेरो आ रहा है तो बड़ा बात रहा है तो इसमें यह concept बहुत डिफिकल्ड है मैं आपको बता और मार्क कसम रेस्टर स्क्वेर बोल रहा हूं मतलब जिसने भी मतलब जो एक्जामनेशन जो जैसा पॉइंट है किसे ने दिय होगा को रिकर्णिंड डिपोजेट अकाउंट होगा आपको मैं बता रहा हूं लास्ट अलग ना या तो एक अखाद मेरको एक आध दो घंटा आगे एक अखाद अपना प्रोबैम्मिली अपन चूज़ ले लेंगे मंडे में नहीं हूं तो चूज़ अपन वापस रिजू अपने को दो चीज़ है एक तो समझना इंप्सरा एक्जाम में वो क्रेको ना वो दूसरा पॉइंट तो यह प्लीज समयना मेरे को बताओ ओके इस सब्सक्राइब उन्हों से ने कित्ता बोला दो करोड़ और सुशिद ने कित्ता मूला दो करोड़ रिभला लाब्ली किते लेकिन विनोज सर ने बोला मैं गारेटी नहीं दूंगा विनोज सर चले गए मोई से नाम काड़ दिया क्या विनोज सर लाइबल हो सकते क्या कुछ तक यह आगे का सिले बसे इंटर का नहीं फांडेशन का समझ में आ रहा है तो आपने को आगे डिसकेशन पॉइंट करना पड़ेगा देखेंगे अपन अब मेरे को बताओ विनोज सर ने दो करोड़ ओके सुशिल सर ने दो करोड़ लाइबलिटी है आठ करोड़ की अब कौन कितना देगा पक्का ना तो चार करोड़ डूब गए जेपा तो गारेंटी कंपणी में जितना एमाउंट गारेंटी दिया है उतना ही अमाउंट लाइबलिटी आएगी भारत माता की जाए जेपा मालिक एवरीवड़ी ठीक है और तीसरा अनलिमिटेड मेरे को नहीं लगता भी समझाने की ज़रोत को तो आट करोड़ आट करोड़ लिटी बाकिए है तो अब मेरे को आट करोर किस से वसुल करसकता हूं दो और करकी वह डिए चल्श एयस प्रविनार भिरशनल ये सथी प्रपरमेंबर में लाइबल रहें गया है समझ महारे है रिमिटेड पॉइंट भांट मॉइन और तो तो तीनों कॉंसेट जेपे गया मालिक, तो मेरेका बताब वाइंडी अब में कितने क्लास ओफ कंपनी के हिसाब से एंसर आ था, तीन, लिमिटेड बाइशेर्स, बाइग गारेंटी, अनलिमिटेड, आतमा क्लियर, लेकिन मेंटली और एक पॉइंट, एवरिबडी इधर, ला पक्का क्लियर, दूसरा, लिमिटेड बाइग, पक्का क्लियर, तीसरा, लिमिटेड बाइग, गारेंटी एंड शेर्स, तो समझ में आ रहा है क्या मालिक, अब मैं बताओ, मेरेका बताओ, इस केस में क्या होगा, इस केस में ये कंपनी के में में क्या लिखा होगा, फंदारी ओके जदो करोड़ क्या दिए गरीडिया मांट और इस कंपने ने शेर भी बेचे हैं और किसको बेचे है अमिर्थ अत्र प्रेशांट सब्सक्राइब हां कि अगे संथी के पाया तो हैं लैसे कुमपनिंगहाँ तो पहले पैसे किसी मंगाएं सिर्फल्ड कुस्ष्स diyorum रौट भिए अगर युक। अगर यह पंद रुप्य भाकी है तो कितना मंगा सकते डोय रुपया समझ माया तो ऐसी कंपनी अधर भी एसी कंपनी डूभी तो पहले में उसके बाद जो एमोड बच्छा होगा वो कौन भेरेंगे गारेंटर्स पर वो गॉर्णिटी क्या अनलिम्टेड होगी किया नई जितना उन्होंने में में मेंशन किया भारत मात कि जेपा के मालेक पक्का तो मेरेको अगला एंसर अनलिमिटेड कंपनी अनलिमिटेड कंपनी अत्मा क्लियर अगला पाइंट क्या होगा लिमिटेड बाइशेर एंड अनलिमिटेड कंपनी अ कुछ समझ में आ रहा है अरे परमटेशन लगा है तो सरी इसमें क्या होगा इसमें देखो इसमें VR and SB are unlimited सरी किसमें लिखा होगा MOA में और ऐसी कंपनी ने शेर्स भी बेचे स किसको बेचे शेर्स एटी और पीएस को अब मेरे को बताओ ऐसी कंपनी डूबी तो पहले पैसा किससे किसे शेर होल्डर्स आत्मा क्लियर पका आराम से जाएगा कोई टफ ने जाएगा मालिक आराम से जाएगा अभी डेफिनिशन ही करवाना तक है मेरे को अभी पूरा पर यहां अभी जो मैंने डिसकेशन किया यहां लाइबिली टी कब आएगी तो लाइबिलिटी लाइबिलिटी आराम से जाते हैं तो मेरे को बताओ किते आए क्लास आफ कंपनी अपने देखा बेस डॉन लाइबिलिटी पाच पाच कॉनसी कॉनसी अब बताओ लिमिटेड लिए मेरा कुछ खारन है इसलिए संगत पर लि स्यलिए यही रखना जो मैं समझा रहा हूं प्लीस लिमिटेर कई शेर्च लिमिटेर बाए गारएंटी लिमिटेट भाई ग एढएंडी एंड शेर्स उसके बाद है रिमिटेट फॉटेट भाई टॉटे-टृट इसनमं किसको लिखेंगे लिमिटेट वाई शेर्स एंड गारेंटी अत्मा क्लियर भारत ना मलिक अरं साय या ना टब का ठीक है ओके अब मेरा क्वेशन अराम से आ रहे है एँड़ और हम सही एड़ा टे इस नहीं पट्क बैल्ट कर दिंगे एक टीन-वार्णि उसके बद इसे को खुल सकते है तिट अपना खानी इस मेरा पहला पॉइंट, okay, assume करो A member है, B member है, C member है, D member है, E member है, F member है, जो भी number of shares आ रहे होंगे, example लिए, okay, सब के face value, okay, 10 रुपया है, किता है, 10 रुपया? है सब को समझ मारा मलिक एवरीबडी ठीक है अब सोच हो अब मेरा क्वेशन है 10 रुपया यह फैस वैल्लियू है तो मैंने जब शेर दिये थे तो मैंने आपको अरड़ी बताया था कि 10 रुपय का शेर है यह पर मैं इसका मतलब यह नहीं अधा कि मैंने आपसे 10 रुपया लिय है तो मेरा को बताओ क्या क्या वर्डीं सोते तबही एकौंट में दिखाऊ तो पहली बार मैं पैसा मंगाता हुसको क्या बोलते है अपन कॉल मॉनी कॉल मनी कंपणी जब आपको बेचती है तो कंपणी बोलती है मैं आपसे कॉल करूंगा पैसा तो अब कंपणी ने कॉल मनी मंगाया कॉल्ड मनी कॉल्डप मनी बोलते हैं क्या बोलते हैं कॉल्डप मनी अब मेरे को बता कंपणी ने कॉल्डप मनी पाच चार उपया बता है चार उपय सब्सक्राइब में और में और पुसक्राइब टोन रोगे लेकिन लोन वागे किसे लिएव आपका इंटर्श भी तो बड़ेगा नहीं प्रेटोरीटो इंट्रेस्ट ना में चार क्या कंपनी अगले और करती अगले और दो महेने के बाद गौल अनी और दूरुपया मंगा सकती है पका तॉ रुपया चार रुपया यागया दौरुपया अगया कि तौट बनागे अगे नहीं टोटल किता आ गया चे तो अभी भी किता बागे चार और कंपनी ने मंगाया नहीं नहीं जे पाइदा तक करण दूटर SAY इस द्व्रान और यह कुवा गया कुमपनी के खास्ता हो गई और कंपनी को बंद करना पड़ा दुखत गट नाज़र किया क्या करें धंदार है बिस्नेस को अब एसम करें इंस इतने ही मेंबर स्क्रीन पर जितने दिये उतने और अब मेरे को बताओ अगर वाइनिंग अब गया और लाइबिलिटी पी करने की नहीं बताई तो मेंबर किस अमाउंट टक लाइबल रहेंगे चार रुपे के लिए तो मेरे क्वश्चन है ओके सी कितने रुपे के लिए लाइबल होगा दो हजार डी कितने के लिए लाइबल है चार हजार समझ में लॉजिक बैट रहा है एवरीबडी पका ओके यह कौन सी कंपणी हुई लिमिटेड बाय शेयर्स अर मैं कर नंचा गेडिए लिकिन यह लेकं डिए पैसा कितना मंगा सप्ता हूं जिचना नॉमिनल वाल्यू या या फेस वाल्यू मैं नॉमिनल वैल्यू बोलू या फेस वाल्यू बोलू एंसर रिमेंस सेम मैं आपस बोल रहा हूं मेरको तेरे ये question में इंट्रेस्ट नहीं है ओके एक्स्प्लेइन वाट देफीचर्ट अपनी इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी मेरको आगे का नहीं है इसे कुपनी नहीं हो तो इसा कुछ भी नहीं हालिक हो फिर मेरको वहता ह टो ग्यारेंटी अ Kung यारेंटी कपानी के लिए भीकत क्या होते है तो इन से मैं आपको को बताई गारेंटी कमपनी के लिए का ड्विजग करेंगे अपन तो मैंने में पोला इसी तो development को बता फिर मैं क्या करूंगा मैं यह लोग ABCD को शेहज भी बेचूंगा और इन में से कोई लोग गारेंटी भी देंगे जो किसमें लिखा होगा एमोए में जेपा मालिक एवरीबडी अच्छा अनलिमिटेट कंपनी में जैसा गारेंटी होता ना वैसे उनके नाम होगे प्र भारत मालगी जेपा के मालिक यह वापस क्वेश्चन यह आता पैसा कब देंगे वाइन यह वाइन दूरिंग्गॉर्स अव कंपनी में इसको वापस चलाने के लिए लाइबिलिटी लाइगी लिमिटेट वाइश्य तो पाचो क्लास अफ कंपनी अपने अपने तरीके हैं स पहले कैसे कब खब में क्योंकि यह सब लिखा किसमें होगा ए मोई में यह लिखा किसमें है आतुमा पिरम्स में लिखा होगा मालेक तो ए Papski सब्سाब़ेर गणाएं तक Rep2 . तो पर फिर उसके बाद जो मेंबर पर पूर्यां एसर तो फिर उसके बाद अगर आपने चीजिए तो कि अग्यांटी ने नहीं है तो तो कि अधुड निकल जाएगा फिर कित जन गारेंटी बजी सब्सक्राइब लेकिन इसके बाद कि और क्या टर्मिलोंजी होगी क्या नहीं होगी वह देखेंगे भारत मात की लेटर अब तो अब तो मेरे को बता हो अगर मैं लाइबलिट्टी के बिस्टेस में बुलू तो कित्री प्रकार बन रहे है पाच नाम बोल्ट इरको मेरा सिक्मेंट्स चाहिए लिमिटेड ऑई श्यार्ज एन गैरेंटी अन्लीमिटड लीमिटेड बाइचे हैन् अनलीमिटेड ऑब वड़ाद 20 and unlimited पक्का क्लियर पक्का इतने बैग्राउंड क्लियर ठीक है ओके तो अपन यहाँ पर अपन रोड़ा ब्रेक लेते हैं को खाने के टाइम उट लेते हैं ऑके अपन मिलते हैं 40-45 मिनिट्स में और भाई और भेनो सबसे इंपोर्टन पॉइंट है ब्रेक के बाद सबसे पहले अच्छा क्वेशन है लेकिन मेरे साथ से पांचट है क्योंकि उसमें कोई प्राक्टिकल डिसकेशन नहीं होता है ठीक है पांचट मतलब किस का पॉइंट है और इसके बाद अपनी कहानी बढ़ेगी ओके सबसे तोड़ इंपोर्टन पॉइंट पढ़ेगी है तो ब्रेक के पर उसके बाद आपको उठना ही पड़ेगा ओके तो ध्यान रखिए एक दिन थोड़ा कम खाओगे तो ज्यादा कुछ फरक नहीं पड़ेगा तो ट्राइट आउट अधर्वाइस मेरी आवास तो ही जो तिरको उठागे रखेगी मालिक तोड़ मालिक तो ऑनलाइन पट ल अधर आओ ऑफ जा रहा है एवेट अब जा रहा है थोड़ तोड़ हो जाएगा अभी कोई टेंशन नहीं एवेट तो बाप करके दूंगा था गवाइट टेंशन मतले है है झाल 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 जाल कर हिअ मेरी याण झाल झाल तरो स्टार्टिंग में ऐसे रहे हैं मैं यह सर यह सर यह सर तोर मालिक तबढ़िया थूसा नहीं थूसा कि क्या बात कर रहे हैं थूसा ही होंगे शाले जिंदगी इधर उदर हो जाये लेकिन थूस ना चुड़िंगे नहीं है ना तो बढ़िया से अभी एक देड़ घंड अच्छे से दोगे मुझे आग बहुत अच्छे से बहुत चिद्दत से यस मैं तोड़ा रेडियो मालिक यह अभी तक बाकि तो थूसी रहे है नहीं ना यह साट हुसेंगे जैसे कल है यह नहीं आज यह खालो जीतना खाना है कौन थ हाँ हाँ वाला वोई मेरको भी वही लगए वही है ना बालसी स्ट्राइल लेक्दम ना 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 क्या रहे है तो बढ़िया मालिक भीकटगे ना यह तोड़ मैं कैसे कि यह कंपनने तरीके कंपनी को कैसा क्या है यह भैक्गराउंड था जिस अपने बहुत सारी चीजैोंगद अपने concept सच अपने स्ट्रक्चर वाइस तरीका समझा है मालिक अब हम बढ़ते हैं स्ट्रक्चर्ड तरीकी की तरफ या एंस के एंसर्स की तरफ मेंली है अब अपनको मॉड्यूल की जर्द पड़ी और मॉड्यूल का कॉंसेट आपका यहाँ पर कवर होगा मालिक हां तो अगर थोड़ा सा देखा जाए तो अपने पास कितने क्वेश्चन की लिस्ट है कितने कॉंसेप्ट की लिस्ट है मालिक और तो यहाँ पर वैसे इंस्ट्रूट में अपने मॉड्यूल में अचा यह हैंगी हो गया यह अभी तक इली भी नहीं रहे हाँ है यह अधिक रहे होगे होगे हो अधिक इन की आट जाने चल नहीं नहीं कोच नहीं ए तोड़ी दिल में करता मड़ा में एक आधे घंड ऊहाँ जानेगे थोड़ा इदर का महूल थंदभावनेज ए फिर तो मालिक अपने पास आपने पास जो सवाल है पहला question है, अपने लिए features, ठीक है मलिक, दूसरा है corporate will, अभी यह corporate will क्या होता है, तो पहला question है अपने पास features, features of companies, company के features क्या है, क्या नहीं है, वो अपने discuss करेंगे, दूसरा corporate will theory एक concept रहेगा, इसके यह चालू करने के पहले, हम लोग एक और एक discussion करेंगे, that is definition of company, company के definition से starting all the question है, basic, यह होनी के बाद, आपके लिए next concept आता है, incorporation का, okay, मैं बता दूँ, यह structure, यह structure मेरे को जहिपेगा नहीं, इधर वाली यह structure जहिपेगा नहीं, पहले तो some question, यह structure ही है, okay, इसके बाद, मैं अगर मैं देखू, तो पहला question है, आपका features of company, दूसरा question आपके लिए है corporate will, corporate will, will मतलब परदा, okay, परदा, corporate will का context रहेगा, मैं discuss करूँगा कैसे क्या point आता, तीसरा सेनारियो अपन देखेंगे, classes of companies, classes of, यह सबसे important point है, अपने discussion के point पे, classes of companies, और इसमें ना multiple classes है, okay, 5 अलग-लग classes, 6 अलग-लग classes के उपर discussion किया जाएगा, based on share capital, based on number of persons, based on holdings, relationship, okay, ता लग-लग प्रकार है, सबसे बहतरीन question, यानि अगर अगर पिछले item का भी देखेंगे तो इसमें is question, और आप 2-3 item पिछले देख लो, हर टाइम classes of company भी के उपर question ही है, okay, लगादार, मतलब लगादार 3 item की बात करो, उसके बीच में फिर एक item गायब था, फिर होने के उपर चर्चा करेंगे, ठीक है, discussion ही हो जाता, incorporation होने के बाद, एक होएगा और एक concept capital के उपर discussion, किसके उपर discussion, capital, अब यह थोड़ो से ना, weird है, मेरे को यह समझ में नहीं आया, institute को कुछ यह डालने का कोई context ही नहीं था, मतलब जो capital का context डाला है, इन्होंने, ठीक है authorized, issued, paid up, share capital and other things है, लेकिन इन्होंने kind of share capital भी बताया है, जिसके अंदर शायद आपको जानकरी होगी, अपने accounts में पढ़ा होगा, equity share होता है, और preference shares होता है, लेकिन इसके उपर बहुत detailed जानकरी होनी चाहिए, equity के और अलग-अलग प्रकार, reference के और अलग-अलग प्रकार, ज equity है नहीं है, section 43 एक अलग से cover किया है, तो उसमें 43, 44, 45, यह तीन sections अपने साथ में cover किया है, एक weird concept में ठीक है, और इसके बाद आपके दो concept आ जाते है, MOA and AOA, जिसके अंदर में आपको यह guarantee बोल सकता हो, यह में ऐसे कुछ concept होगे जो आपको छेपिंगे नहीं है, और किसी जाता है, law, lawmaker क्या बोलना चाते है, वो ही नहीं जिबता, तो मैं आपको यह बता रहू, मतब, यानि, शुरुवात तो हम, मैं ऐसा करीनी सप्रक्सर के पहले यह बढ़ा दो सर्फिल, एक काम करो जो यह important है, यह important है, नहीं भाई, मेरको नहीं बढ़ानेगा, पीजन से कर लो, वैसे भी मैच में अपनी इंडिया की फिल्डिंग है, तो जाधा ठीक है, मतलब, वो एक मैच जैसे बहले है, थोड़ा सा, मतलब, अपने इमोशन को करना, वो मैच का स्कोर देखने के बजाए, थोड़ा मैं जो बोल रहा हो, फिर उसमें लिखने की कोशिक करना, द अब फिर अब आप बोल सकते थे बाद में भी कर सकते थे, ठीक है, पर अभी क्या मतलब अभी यह सी चीज़े तो बहुत कुछ कर सकता था आगे पीचे यार, तो बहुत सारी चीज़े उपर नीचीज़ वा सकती थी, पर ठीक है, जो आ गया, डिसक्रशन आ गया, आपको सम तो अलग ही होता है, और बहुत है, बहुत है, इंडिया-पाकिस्तन का मैच है, तो बहुत है, तो तू जरूरी है देखना, मैं भूला हाँ, हाईलेट्स देखनेगा, क्या दिखनेगा, समझ मा रहा है, अब मेरे को बताओ, क्या करेगा आदमी, तो इसलिए थोड़ा सा आपको यह बता रहो, क्योंकि कैसा हो जाएगा, देखो, इंडियान कॉंडेक्ट आपक्ट या दूसरे आपक्ट और कंपणी डिफरेंस ही है, कि कंपणी आपके इसलिबस में पूरा नहीं है, तो दिक्कत दिया है कि कभी एक कॉंसेप्ट आता है, जिसका कोई रिलेटेड आता है, तो उसका कवर हो जाता है, यहाँ पर कुझे एक मॉइंट आएगा, तो खतम भी हो जाएगा, क्योंकि इसका पूरा सेक्शन भी नहीं है ना उसके रिलेटेड सेक्शन है, इसके आपको ओर वर्वीव कंपनी एक्ट है, तो तो पढ़ कितने रहा है, तो ना मतलब थोड़ा बहुत दिसक्शन होता है, उसके बाद 41, 42, 43, 44, 45, यहाँ तो तो बारात तेरा सेक्शन पढ़ रहा है, उसमें तुम बहुत भाहिंकर लग रहा है, वह आपर यह सेक्शन है, इंटर में जाएगा, देडिशों से और फानल में फिर साड़े 400 सेक्शन से, तो तो त जाने कि पहले सबसे पहले को एंद है आपके लिए जो आता है डिस्केशन YouTube is नियुक्त दिसकेशन करते हैं थोड़े पोंट पर लाते माले जार लिजिए थोड़े पइंट करें खत्म करें करें एक कि बोल रहा हूं तो मतलब यहाँ पर जब लॉड बोलता है तो लॉड ओलता है कंपनी विच इंकॉरप्रेटेड अंडर कंपनी जरी अग्ट 2013 और अटी प्रिवियस्ट लोग क्या Companies Act 2013 के पहले कोई Companies Act नहीं था था वहां सब्सक्राइब निपकी से तो 2010 में कोई company incorporated आच्छा 2010 छूड़ दो Infosys Infosys 1981 में इस इस निपकत क्या होती थी इन्फवर्स कंपनी नहीं होती थी तो इसलिए उन्हें क्या डिफटेशन में डाल दिया कंपनी विचार रेजिस्टर्ट अंडर कंपनी द्याक्ट और बीफोर मनलब कंपनी एक 2013 और एनी बिफोर एनी अधर अट कंपनी के प्याइट पर यह सब डिफिनेशन निकले कहा से य यह आपने समझना है इग्नोर करना आगे बढ़ जाना है रटना है जर नहीं जितर रटने की विच्ट होगी मैं आपको बता दूंगा तो सबसे पहले ओके मैं आपको यह वाला पॉइंट शोड़ दिए इसको बाद में डिसकस करेंगे एक अपलिक बाद में देखो सबसे पर जाओगे पेज नंबर कॉंसे पर फ्याइब फ़ाइब फ़ाइब टूबे फ़ाइब फ़ाइब टूबे कंपनी मीनिग एन इट्स फीचर्ट के अगे अपनी डाइब के बात में रेकिए सारी आत्मा मेरे साथ ओके सब्सक्राइब पहले पॉइंट कंपनी अनिफियर म जब आक्ट आने के बाद ज्यादा एंबीगुटी रही तो डेफिनिशन की जरूत पड़ती तो केस लोग बनते हैं वहीं कंटेक्स में चीफ जस्टीर मार्शल क्या बलते हैं अ कॉर्परेशन इब एन अर्टिफिशल बिंग मेरा पहला पाइंट है ओके इस कॉर्परेशन मतलब कंपनी तो कंपनी को इन नाम क्या दिया है कॉर्परेशन दूसरा आएड इपसल बिंग मतलब नाचरल परसन नहीं है कौन सा परसन है आरट पीशल परसन तो वापा साता है यह किसका डिफिनिशन है नहीं कॉन बोला ने ओक चीफ जस्टिस मार्शल यह बोलता है के तो इन्विसिबल है इंटेंजिबल है एक्जिस्ट ओनली इन कॉंटेम्पिलेशन ओफ लो यह निमेरा क्वश्चन है चीफ जस्टिस मार्शल के साब से कंपनी क्या कंपनी न्यच्र परसन या इन अदिफिल परसन है आज बसने अदिबल बाद इन टांजिबल बिजिबल या लॉकी नजरु में लॉकी नजरु में भारत मात की जैच सम्झा मालिक ओके आगे बढ़िए बीग अ मियर क्रिएशन अफ लॉव इप पोसेश अनली दूर्ज प्रॉपर्टीज विच दर चार्टर अफ इट्स क्रिएशन कन फरस अपन इट आईधर एक्सप्रेसली और एक्स लॉपर्टीज प्रॉपर्टीज विच दर चार्टर ओव इट्स क्रिएशन कन फर अपन इट मतलब क्या क्योंकि इसको बनाया किसने है लॉन है तो इसके पास वही प्रॉपर्टी आ सकती है अब यह प्रॉपर्टी मत पकड़ना है यह प्रॉपर्टी में प्रॉपर्टी यह प्रॉपरी नहीं उसकी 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 प्रॉपर्टी उसके पास वही प्रॉपर्टी आ सकती है जो उसके चार्टर ने उनके ओपर कनफर की है चार्टर मतलब क्या एक्सिडेंटली उसके पास प्रापटी आई है एक्सिनेटली मतब इंपलाइड तरीका कौनसा तरीका इंपलाइड सरी कौनसा हो सकता है सेक्शन फूर जब अपन डिसकस करेंगे मोई लास्ट वला पॉर्शन तब अपन डिसकेशन में डालेगे इस अपन्य बट नवर दिलिस मेरेको चीफ जेस्टिस मार्शिल का एक इनविजिबल अकैर किस्की आइजिट इन इज ओफ लौ़ एमिड्स ओफ जे पह इशंतर तक ठीक है इसके पास क्या प्रॉपडी नेइड णंपणनी करेंन शार्टर ओंफ Jार्टर ओंपनी जो यह चार्टर ओंफ कमपनी कब दिया है creation करते वक्त कब दिया creation करते वक्त और charter of company ओके दो तरसे दे सकता है या तो expressly बताया होगा या इंप्लाइड होगा पर इंप्लाइड को इन्होंने नाम क्या दिया है accidental डिसकस करेंगे accidental के एक्जांबल को लिटर वन ओके आतमा क्लियर इदर तक यह हो गया आपका पॉइंट यह कौन है चीव जिस्टा चीव जश्टिस मार्शल ठीक है नाम करन रखो याद रखो ओके आगे पॉइंट जाता हो second in the words of professor हनेवे हने a company's incorporated association which is a artificial person created by law तो इसमें तीन शब्द क्या होगे incorporate यानि बिना इनका और प्रेशन के company नहीं बनती किसने बोला यह है नहीं ओके और कौन सा परसन है आर्ट डिविशन किसने बना है लौ उसके पास कौन सी यह क्या कौन सी है separate entity सरी है separate entity की हो है आच्छा मेरे का बताओ वीजो सरसुषी उच्छ कि गैवयर्ण से Smash mate लेगल के अलगली एपरेगल entity is a separate legal entity separate legal entity with perpetual 12 succession what is the meaning of perpetual succession in India Sir क्या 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 निकालना पड़ेगा कौन सी बुक से रेजिस्टर आफ कमपनी स्टाइब एक अभी एक सेवाएं पॉके बुके आपको लगते से रेखं़ रहें नई सब्सक्राइब अपको लगते अपको ने तोफेशिल कॉमण सील होता था इस पर साइन करते था एक्सांपल कोई कंपनी की पास या ने कोई सर किसी ने तो दॉक्मेंट भीजा अब उसको एक नॉलेजमेंट चाहिए कि डॉक्मेंट कंपनी को मिला के नहीं मिला तब शीवा साइन करके कुछ मतलब नहीं होगा शीवा कौन है डारेक्टर थुन नहीं है शीवा एक एंपलई है तो शीवा क्या करता था कॉमन सील मारता और उस पर शीवा करके साइन करता है ओके और यह कॉमन सील की वज़े से शीवा की साइन को वैलिडिटी मिल जाती थी है कि समझ में कुछ आया है एवरीबेडी कॉमन सील मतलब स्टाइम यानि अगर चलो आप अपने को रिलाइंस को कुछ दॉक्मेंट भीजना है मेरे को ब कॉमन सील 2015 16 मतलब यह एरा में उसके पहले था कॉमन सील कंपल सरी था कि 2015 16 17 यह एरा में कॉमन सील ऑप्शनल रख दिया गया है क्या रख दिया गया है और मैं तो आपका इंग्लिश लॉँ में तो 2006 में निकाल दिया था 2006 से कॉमन सील इंग्लिश लॉँके में तब से कॉमन सील कंपल सरी नहीं है अपने इंडिया में उसके बाद भी चल रहा था कॉमन सील सर कारण क्या हुआ कारण यह हुआ कि आज के डिट में आपको समझ में आना चाहिए मैक्सिमुम डॉक्मेंट्स इलेक्ट्रोनिक जा रह तो से कॉमन सील तो अब कंपल सरी नहीं है पट्ट्टीस लहने ने जब यह प्रसेश रहे ने जब यह बताया था तब कॉममन sẽل कोपनसेट था, आज कि जिडिव में यह कॉममन सील, कॉम लेकिन अगर company पास common seal नहीं, common seal मतलब समझाना stamp, company का कोई stamp नहीं है, तो इस case में sign count करना चाहिए, दो director और one director प्लस one CS, company secretary, अगर company के पास company secretary रखना कंपल सरी है तो, अच्छा क्या company के पास CS होना चाहिए, क्या CS appoint होना चाहिए मालिक, कंपल सरी नहीं है, section 201-202 आगे जाओगे 198-199, तब आपको मालनों पड़ेगा, CS कंपल सरी नहीं है, कुछ class of company के लिए CS कंपल सरी है, मतलब जिसका turnover इतना बढ़ा है, जिसका paid of share capital इतना बढ़ा है, तो आपको CS रखना पड़ता है, तो जिस company में CS नहीं है, उस company में sign कितने जनने करना चाहिए, दो कौन, दोनों director, और अगर दो director, अगर जिस company में CS है, तो इसमें sign किसने करना चाहिए, एक director प्लस एक CS, तब जाके वो document सही माना जाएगा, is there point clear? ठीक है, तो बढ़ियार मालिक, तो मेरे का बताओ, हैने ने क्या बताया, हैने ने क्या बताया, हैने ने बोला, भाई, company incorporate होती है, ओके एक artificial person ह है, जिसको किसने बना है, law ने, ओके जो separate entity है, separate क्यों है, क्योंकि मैं, मतलब मैं छोड़ दे, social sir, और विनो sir, और expert, यह सब अलग है, separate entity है, और perpetual suggestion है, और common seal है, पर अभी common seal क्या है, कंबल सरी है, optional है, और याद रखना है, अपने law में, अपने law में optional हो गया, common seal कंबल सरी नहीं है, इस definition sum up the meaning as well as features of companies, secondly, मतलब एकदम precisely, एकदम, एकदम precisely बहुआ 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 पताता है, एकदम features, यह features का answer है, यह जो तुमने दो point बढ़े, यह इसमें से features खतम हो जाते हैं, अगर features की list निकालेंगा है, यह सबसे पहला point मेरे को बताओ, क्या यह separate legal entity है, यह same है, separate legal entity, मेरे को बताओ, separate legal entity कैसे हुआ, यानि member और company, both are same or different, different, या दखना, okay, everybody clear, आराम से जाना, because lifting of corporate will के लिए मेरे को important रहेगा, दूसरा scenario, एकदम तोड़ पाइंट पर धान दे, okay, मेरे परपेच्वल सकसेशन, आतमा clear, तीसरा point यह कौन सा person है, नैच्रल परसन या अधिशल परसन, ठीक है, चोतोओ पीन, liability कैसी है, लिमिटेड, लिखेंगे, लिमिटेड लिविटेड लेकिन, आपको तीन तरगी, अबता धी है, कौन सीती तरगी है, लिमिटेड भाई, शेज तो अगर एक फीचर है लिंटेनाटि आत्मा क्लियर और एक मालूम और आपको दो कॉंसेट्ट पता कॉम्मनली प्रेंच है के इंपनी स्युम्रमाइं नहीं तो नहीं दूनके अ में को बढ़ां की लना फ्लै इस नहीं को नहीं तो घड़ा शाले 3 षाय लेक है को फीज़ाइथ कॉमठाती वे सब्सक्राइबएं लेकिन आपको मेने एक चीज़ बताई थी थी टो ने अदर समझ में आया तो अगर मैं कंपनी लॉग के सब से देपरीजन लिखने ने पहले है तो तिरह अधित आइस भाता हम है वादिधा कंपनी आप कंपनी आप लीजिएंग निवी इन कॉर प्रेटेड अले इन अन्टर इसक एक में को अर्ण पर दो अर अनी प्रिवियर स इसका इंट्रपिशन समझ में आया था? एक्वार्ट ना यह पॉइंट रहेगा लेकिन यह तीन तर यह दो नहीं जो दो चस्छी जस्टिस मार्शल में इन्हों ने जो दिया यह क्या है विखो कोई भी चीज ओर अपने को मैचुरीटिया आती है एक यह याद रखना आज तो अपने को क्लियर कौन करेगा अपने को क्लियर करता है तो जब तक कभी लॉग नहीं रहता तब तक अपने एक्ट का डेफिनेशन दिया लेकिन एक्ट के डेफिनेशन से क्या तुमें कोई features मिल रहे है क्या यह जो मैंने green highlight किया इसमें कोई features मिल रहे है घंटा कोई features नहीं मिल रहे है इसमें तो कुछ मालूं में नहीं बढ़ रहे है इसमें क्या company मतलब under this act इसमें क्या जीपने कुछ वाला नहीं है इसलिए अपन को company को समझना है तो chief justice को लिना पड़ेगा है नहीं को लिना पड़ेगा प्रोफेसर जिन्होंने यह समझाय हुआ है बस उसमें उन्हें पॉइंट लेके features आत्मा clear features को खतम करो पहला point okay चालू करते है सबसे पहला feature entity मेरे को बताओ okay क्या यह company separate legal entity है yes फटाफ़ अपडेट काते जाओ पहला point there there are distinctive features between different form of organizations and most striking feature in the company form of organization with other form of business organization that it acquies a unique character of being separate legal entity तो बहुत distinctive features है मालिक आराम से जाई है मेरे को आपने को आपने को आपने जब even आगे का भी सब कवर करें सारा का सारा content खतम करते जाओ मतलब आपके दिमाग में है तो बहुत distinctive features है दूसरे format से दूसरे पार्टनर्शिप लो ओके आप दूसरी प्रोप्रेटर्शिप लो अब किसी भी फॉर्म से लोगे company आपको बहुत अलग से देगा ओके और ओर पीडियोड आफ टाइम कंपनी बहुत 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 नहीं होते जा रहा है ओके जैसा नहीं है company जैसे ambiguity था पहले अगर अक्यले को कुछ काम करना होता company नहीं कर सकता था आज अगर मुझे अक्यले को काम करना है क्या company बना सकता हो ही यस जिसको हम बोलते है OPC one person company अब मेरे को बताओ अक्यले काम कर रहरो सबस्द्द मेरे को अकैले को अक्याडेमी क हुख लूँ या मैं कमपणी को लूँ और कमपणी खुलेंगा तो बनेगी तो यह बोलते है अगर परप्रेटिश्फ खुवर्णा न फिर भी प्रप्रेटिश्फ पर मौझ में कोई फरक नहीं रहेगा तू एक ही है तू नों के लिए अमित अतेर्व होगा लेकिन कमपनी के लिए IT Academy और अमित अतेर्व यह दुनों अलग अलग होगे यह बहुत बड़ा फ़ाइब दूसरे दूसरे फर्म आप और्पनेशन में और इस फर्म आप नशन सर इसका फाइदा क्या होता है थोड़ी दिर के बाद डिसकस करेंगे सेलोमेन वर्से सेलोमेन का किस्था एक एक कपड़ी के मेंबर्स और कंपनी यह दुरू अलग अलग है इसके विज़े से जब ट्रांदेक्शन होते हैं तो अलग-अलग नजरों से दिखा जाना चाहिए अगे बढ़िया से आगे देखो इन अधर वर्ट्स वेन कंपनी इस रिजिस्टरद इस लॉट्ट विट लीगल पर्सनालिटी कपड़े पहना है दिये हैं इनको अगला पॉइंट फिर्ट वेटेंट रिजिस्ट्राइट चाहिए पहने लाइन अग्ला पॉइंट अग्ला पॉइंट अ कम्पनी कैन ओन प्रॉपर्टी है बैंक काॉट्ट्री इस लॉन्स इंकर लिबिटी इस एन इंटर इंट इंट एंट इन उन इस और नहीं तो कौन से section था जिसके में company भाज सकती है सब कुछ section 9 кंपणी एब बैंक पाउंट किं कं पर येश दा पर इस दा है इस इंप निटाल में इस फ्रीड नहीं परेंद लिए इस परसंट इस प्राइब अवर्ट इन सब्सक्राइब अग्नौर इन पर इस के बाद आप इसके बाद ऑर बी पॉइंट अपाँट पाँचट आ यह रिद एगनौर कनेंगा इस ए लॉई a person which is different from subscribers to the memorandum its personality is distinct and separate from personality of those who compose it तो दोनों की personality अलग अलग है दोन मतलब को और subscribers members or company ठीक है even members can contract with company acquire right against it incur liability for it for debts of the company only its creditors can sue and not members very important प्र लेकिन पांच जाड़ी आगए आए इका मेरे डिसक्शन में लेकिन यह को सब्सक्राइब को क्या member ने पाइसे दिये कंपनी को पैसे कितने पैसे मेरे अच्छा वीन असर ने पैसे दिए के एक्सपट को यह दिये और विनसर वासुषिट को क्या मिला है तो नहीं है है यह तो नहीं है यह पॉइंट समय नियुक्त कि दिमांब बिठाना ओके अगर एक्सपट प्राइवेत लिमिटेट ने कुछ कॉंट्रक्क किया किसी थर्ड पाटी के साथ एक्जमबल बेंच खरी टुब्ध से सब्सक्राइब करेंगा एक्षर से या वी नहीं से पर्षेल से एक्सपर्ट पर केस कर सब्सक्रा एक्स रखन से इस प्रेगा एक्सपर्टी विनो से सुचित मंगा सकते हैं कि तक मंगा सकते हैं जितना उनका लिमे लिमिटेड बाइश है जितना अन पेड होगा उससे जाधे तो लाइबल थुटना है तो मतलब अल्टमटली लाइबल कॉन है तुम पनी एवरीबडी क्लियर ठीक है और एक क्या एक्सपर्ट एकडेमी ऑएक्सपर्ट एकृडेमि मे बढाने आ रहा हूं किया मुझे वह पैसा दे रही है यह सबॉके एक्सपर्ट प्राइवेट ने प्रोण नहीं दिया कैन आप आई फाईले सूट अगेंस एकसपार्ट पक्का ए मेरे निक व्शन एक इसमें विन निया सेपरैट लिगल एक सब्सक्राब है तो विनोज रही ऑले मृत्ट कर सकते हैं बट ऊनली पॉर अपर क्रेंट रुट रुन के सब्सक्राइट पूंट रहे हैं कि आपिए कोई काम नहीं कर रहे हैं तो क्या विनोज सर्ना मामंट कंपनी के ट्रेद्टर रही है नाई पर कि पैसे दिये कंपनी को कि दो करोड़ कि करोड़ दो करोड़शेर और ड्रॉपाशते है किद् случra तो करोड़ कि एक्द लेते करो एवरुबड़ी क्लिए टो फीस करोड़ कन घो accepting किस क्पाणी बंद कि यहाधर क्मैद्em नहीं होगा जिसके लिए कुछ प्रोसेस है वो छोड़ दो तो आप विनोच सर कोट में जाते हैं कंपनी एक्सपर्ट पर केस करते हैं कि हमको पैसा चीए वापस कंपनी की पैसा देगी भाई इसे यह लिए क्योंकि तुम मेंबर बने हो तो फिर विनोच सर को पैसे डूब गए कौन बुला कंपनी जिस दिन माइंड होगी तब हम कंपनी विनोच सर को अगर कुछ बचा तो हम पैसे दिंगे बचा मतलब क्या क्या जा आँए अचीदा है ए इस मेंबर इजे एंड़ करेडिटर फाइल एशूट येस विकूज अपने उपनी कैसे करेंगे सर क्यूंकि एक्पाइड मेंबर कॉन है विनोच सर विनोच सर अब इन आप लिए अब शर्विक्त नहीं थी तो आरे विनोच सरके सगन्व नहीं भाई क्योंकि यह सेपरेट सपलड़ है विनोच सार विनोच सार mother or company एक किस्ते कहे माला विनोच सराउच साथ प्रेटर क्रेटटर अगांस अपणी के लिए विनोसर has a member and transaction with company he cannot file a suit to recover that member amount that can be recover only when winding up and that condition is only when SXR आतमा समझ में हा और एक उच्छोटे से एक्समेशापल बतना हम विनोसर नए ने ने नीन्व स्क्विया होगा एक्सप्ट में थोड़सा थोड़सा चमायान चाट्पाइंट है काही के लिए कि लिए होगा इनको डिविडेंट है, एब डिविडेंट के सःधी होते है, डिविडेंट कोईट डिविडेंट गता है, डारेक्टरस, इस निउटन के मेंबर्स, इन वेघ्टर रहता है और प्रशन दिवैंद कईध नहीं देने का, कुछ समझ में आया, तो मिरेक भूरेंद नहीं दिया तो कंपनी का बैलेशीट में क्या बढ़ जाएगा कि प्रफिट मतलब क्या बोलते उसको एक वह थे रिजर्स शुनाइक अब अब नहीं तरकेस नहीं कर सकते कंपनी बेगे में को रिजर्स इस प्लेस का पैसा दू तो और रहाँ जो प्रेड़ रहा है अगर में अगर में अगर कंपनी कुछ नहीं कर दिया जो ले निरिया तो कुछ है है गांज पैसे के सकती है करते है बांहों है तुनको पैसा मिललích कौन डेये करेगा डाइरेक्तर्स अ एचाइड और ऐलोगी सबस्तों कमें यह विर सबने क्या ओर में टूम प्लस अलगी जा सकता हूं वहिस्ट आको मैं शुचरो आगे कंपनी मधड़ाने को सप्रेट लीगल एंडिटी का कॉंटेक्स ही होता है मेरे ख्याल से भारत मता की जम समझा क्या मालिक एवरीबडी पका एक केसलोग इन लोगने दिया हुआ है वह केसलोग का नाम तुमने याद रखने का उकेसलोग का क्वेरा वर्सेस नौर्थ एशुरंस कंपनी लिमिटेड बहुत ज़्याद रखने की ज़रुद निया जो जो केसलोग बहुत तोड़ इंपोर्ट होगे लिए होगे मैं आपको बताऊंगा ल्डियर मतलब लास वे एक्जामिनेशन के साब से इदर ज़्यादा हेड़ेक करने की ज़रुद नहीं आतमा क्लियर सर ये केसलोग में क्य क्यां यह किसलोग समझा रहा हूं मिनों सर सुषिल जर्ने ओके लोगने बिजनस चाले के टिंबर का टिंबर टिंबर ट्री इस वीज ऐसा कुछ समझ लो एक इमबर का चालो कि अब यह टिंबर के जाड़ खरीदे थे और जाड़ फिर बेच थे ते फ़नीचर वरनीचर जो विनो सर ने टिंबर का इंशुरंस करवाया लेकिन वह इंशुरंस विनो सर ने किसके नाम पे करवाया खुद के नाम पे जिसके नाम पे करवाया खुद के नाम पे किसके नाम पे करवाया एवरिबडी क्लियर पक्का तो तिमबर जल गए खुट के नम पर इंशुरंस कर रहा है तिमबर के अगेंस्ट मेरे को बताओ ओके कंपनी और मेंबर क्या एक है अलग लग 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 को इंशुरंस कंपनी बूला हम आपको एक भी रुपया नहीं देंगे है ओके इंश मिन ऑनन पम तो टिमबर किसके नाम पह थे इस एक नहीं कंपनी के नाम पह स sad our इन्शरंस फिसके नाम पह था नहीं तौन दौन पही हम का लिग है तो इन नफ है क्योंकि बाइंस बन है नां फूर्ट कोरें रहाने में मेंबर आर सेंपरीट लीगल एंटीटी समाझे में आया मालिक एवरीवडी तो अगर कभी एगर वापस एक बार में रिपीट कर दूँ क्वेशन का एंसर कैसे लिखने गाए अपने क्वेशन का एंसर का तरीका सिम रखना अगर अभी क्वेशन ऐसा ही आया है सबस्थ मैंने जो किस्टडी बताई ह अब को कंड्लूजन समझ में आ गया खाली इतना ही होगा कि एक्जामिने जो नाम होगे विनवसर सूशिल सर नहीं होगे तो मेरा क्वेशन है कैसे लिखोगे सबसे पहले अपने को सेक्शन लिखना होता है लेकिन अभी इसमें तो कोई सेक्शन है नहीं तो सर फिर क्या लि सबसे लिखोगे लिखने अगर एसके सटीआ है तो सुनिए मैं कैसे बोड़ रहा हो आपको एसे के सटीआ है टिमबर बेचा और इंशूरंस लिया किसने लिए टिमबर इंशूरंस लिया विनो सर ने किसके नाम पे कमपणी के नाम पे माल डालो मैं मर जाओ यार किसके नाम पे लिया विनो सर के नाम पे किसके नाम पे लिया विनो सर ने अपने नाम पे लिया लेकिन टिमबर किसके थे कमपणी के और इंशरन्स कंपणी ने टिमबर का पिमेंट करने से मना कर दिया क्योंकि उनका कहना था कि और इंसर निसके नाम पे समझापनी के नाम पे नहीं है comment मि तो एंसर तो नशुरुंस क्या उब्सक्रमस काम जो किया है है वह सभी है फंपनी कावस्त यह रसी लिखो के रेजिदी कासव कासे को लिमिटेड लायबिलिटी, कॉमन चील, पक्का क्लियर, आगे लोबंट चल पर इतापाच या रहेगा, फिर बाद में, इसमें से इक को सम्झाओ गे, किसको, separate legal entity separate legal entity में भी आपको यह पूरा पूरा प्रणचाहिती लिखने की ज़रत नहीं है उसमें से separate legal entity का context आपको निकलना है सर कौन सा वाला यह main line है भाई साव ओके the distinctive features of the company यह वाला main line है बाई लगने इस separate legal entity और यह जो लाइन मैंने बताया है इसको ब्रीफ में आपको धहन में रखना है कि एवरीवड़ी क्लियर इसी लिए मैं जब हाइलाइट करो तो थोड़ा सा हाइलाइट पे धहन रख लिए क्योंकि आपको समझेगा उसमें से कितना relevant content उठाना है यह उठा लिया फिर इसके बा लिए इसक्षिन है क्या नहीं सालिंट फिटेल रिख पाच पाच में से किसको सम्झाओ एक एक सम्झाने की बाद पर फिर फेक्ट प्रेट इसक्राइट इस लिए इस प्रेक्ट इन नॉट पेंग इच्स क्लीम तु विनोद सर्ल पॉइंट क्लियर और फिर अगर आपको य रहा तो आप इसका नाम लेकर इसको इसक्षाइब इस इन डिकास और्व मैं क्योरा वर शेस नौर्थन एंश्राइंस कंपाई लिमिटेड जैपा मालिक अवर्ड़ी पका ध्यान रहेगा तो इसको एक समरी जबी मैं लिखा हूँ इसा पताफ़ट यह ध्यान लगना ओके प्रबादों परओं कमपनी लॉय् takeaway में अच्छे से ध्यान रगना तो यह हाथ के माक्स और छोटा है चोटा है और अपने को बालो में दो तीन क्वेश्चन आने वाल है दो तीन क्वेश्चन यार प्रोभ्याबिलिटीड पाच घंडे में दो तीन क्वेश्चन पात इदर प आपन केस सी यूज करेंके कामन घंपनी एक्सपट एक्सपट कैम का इक्सपट इक्सपट कंपनी इन लिएन से defending ले इंशूरन्स लोगी hoor क्योंकि वो VR के नाम पर तो आप यह कॉमन रोखो इसको कोई चींज मत करो ताकि बार बार एक्जांबल में कुछ चींज करने जुरूत नहीं पड़ेगी वियार एसबी एंड एक्सपर्ट यह तो क्लियर वस्य पॉइंड आ जाएगा भारत मादगे जेपा मालिक परपेट्यूल सक्षेशन मेरे को लगता नहीं है बताने की जुरूत है परपेट्यूल सक्षेशन मैंने बता दिया था पुरा अच्छे से यान आना चाहिए एक्षेशन पढ़ लेना आ पाध में पंचाई ती और इसके नीचे एक्जामपल लिखने की जरूरत नहीं है इसका परग्राफ छोटा ही है ऊचैसर एक्जामपल ऐसे काटा है मैं काट्व क्या मत काट पर लिखनी की जरूरत नहीं है परपेट्ट्यूल सक्षेशन में डा लगता है मेंबर चीज हो सकते है जो जो भी है कंपनी नहीं जाती जब तक उसका नाम है आरोंसी में से निकालने जाता भारत माता की जाए जे पागे मालिक ओके तीसरा पॉइंट मेरे को लगता है आपको देख के समझ में आ जाएगा मेरे को बताओ लिमिटेड लाइब लिमिटेड लाइब लिटी कमपणी सेकें इन केस ऑफ लिमिटेड वाए और अन्लिमिटेर यह मेरे को नहीं लगता है समझाने ज़रूथ पकते रहे हैं अच्छा लिमिटेड लाइब लिटी कमपणी में डेट कितने होंगे है नॉमीनल वैल्यू ओफ शेर्स है नॉमीनल अच्छा वापसे मेरे को बताओ आँ मैने ब्रेक के पहले बताए एक Buddies लेमेटेड वाई IRA गारेंटी तो चब मैं ब दिसक्शन में बहुत बड़ा है यह बहुत बड़ा एंसर अपने को अधिक पर मैंने आपको यह और एक तरीका कैसे यादक ने बुला यह तीन तो अपने इधर लिखा है लेकिन कितने तरीक रोखोगे पाच वह यादक में बाद में चाहिए परफेक्ट बड़े आगे वालि अच्छा बर्दी आपने किस में में और प्रशान ऐक्सपर्ट के या विनो सर और सुशिल सर के एक्सपर्ट के यानि हम जो भी काम करेंगे कौन लाइबल एक्सपर्ट के विकस्ट प्रोव अनि आब बेहले होंगे बिकाश्वेर अविग्वाव्च फट जाम पूश्ट अ इस ए लीगल और जुडिशल अस इस क्रिटेट बाए लौ इस ए परसन सिंस इस इस लॉटत विट विट अल्ड राइट्स ऑफ इंडिविज्वा ओके फृदर था कंपनी बिंग सीपरेट लीगल इंटिटी कैन ओन प्रॉपटी बैंकिंग वापस पंचाइथी जो स्टार्ट के लिए एक्सपाइड अमेरे को बता फिर पेमेंट कॉन करेंगे लिए लाइबलिटी है ना हो इंबर के लिए भाई इटकें सू एन बी सूड इन इस ओन नेम इटकें दू एवरिटिंग विच एनी नेच्टरल परसन कें दू एक्सेप्ट सेंट टू जेल कंपनी को तो ज सब्सक्राइब नेच्ट जा सकता ओध नहीं ले सकता मैरी नहीं कर सकता ओके प्राक्टिस अलर्न प्रोसिशन घंटा हैंस इट लीगल परसन इनी इस ओन सेंस आतमा क्लियर औके तो ओत लेने किसको बुलाते है चैसा है कि शमपत लेने क्लिए डार। कलने कि कि को बलाते हैं डार।कर सप्धैनें के चैप्वाइट क्स घ् difृकत रिएयंश इंड़स्ट्री और अढ बिंगिन हुटाएग्स तोड़े मालिक हो गया हस गए चल लग फटाफट एजन का कंपणी जल्दी आ जाना लेट किया तुमने हसने में तुमको मालूम है मेरे को जमता नहीं हुआ है मेरा जोग मारा हसो और अगर इससे ज़्यादा हसने की ताकद है तो फिर मेरे से टक्कर लेना है तो फिर लेट्स डूइट नाइके इना मैं तोड़ फैन अफ नाइके टेंशन नहीं है अपन भी कर सकते हैं तो पूमा टाकट लगाते है जागवर है मेरे पास तो जोग मारा ना हसने का फटापट वापस कंटेंड बयाने का मेरे को ज्यादा लंबा लेके जाना नहीं चाहिए समझा ओके तोड़ मैं जेपागे मालेक आगला पॉइंट मेरे को बताओ कंपनी इसे कौन सी परसन आटिफिशल एटिकर नेक्ट उनली थूसम यूमन एज अगे अगली कंपनी टेर्टर चाहिए एघनसी अगली लाइन ये अद्वर ने यह है थे रेक्टर्श चैनाट रोत कंट्रोल एफर्स अफ कंपनी अक्ट देनर गनेट गैनेट कंट्रॉल एफर्स फंपनी अन एच अग्ट तादेश ए एजनस अगें मेंबर्स अपनी मैं जी पामालिक ओके यह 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 मैं वापस अलोगा डाइरेक्टर्स केनाट कंट्रॉल एफेर्स अफ कंपनी यह स्टेट्मेंट गडबड़े केनाट नहीं है कैन अभी तो डारेक्टर करेगा क्या वह अगर एफेर कंट्रोल ने करेगा तो फिर तो जी ओ कितने सारे आ जाएंग जोगता पांचर जोगता तो याद रखना वह स्टेट्मेंट करेक्ट करते हैं अच्छा देखो एक स्टेट्मेंट इतना सुनो मेरे को बताओ इसमें तुमें अगरी करते कि नहीं मैं बोलता हूं कंपनी यह कर सकती है तो वह कौन कर सकता है डाइरेक्टर्स तो इसका एजनसी समझ मैं के मालिक अगे डारेक्टर्स और ओन और तुरू कॉमन सील के अथेंटिकेट इस फॉर्न अच्ट ना के ज़िए कौमन सील अपढ़ ले ना कॉमन सील में पंचय दिये को इगनोर कर देने का पढ़ना भी मत मतलब आच्छली कॉमन सील में कहा था कॉमन सील पहले का अब पुराना तहुं से निकल चुका है क्या अब मेरे को बताओ तो फिर अगर कॉमन सील कंपनी को साइं करेगा को और अगर कंपनी पास कॉमन सील नहीं है तो दो डाइरेक्टर और वन डाइरेक्टर वन सी एस पक्का जेपा क्लोस करो प्रफेक्ट बढ़िया तो मेरे को बता हूं मेनी फीचर्स ऑफ कंपनी जार दियर कॉंसे कॉंसे फीचर्स सेपरेट लीगल एंटीटी पर पैच्छल सक्सेशन और लिमिटेज लाइबलेटी आर्ट सब्सक्राइब करने का पक्का जेपेगा और उसमें से मैं आपको यह बोल सकता हो कि लिमिटेड लाइबलेटी वाला चिंता मत करी उसके आगे क्वेश्चन से ओके लिगल परसन ओके ठीक है वंट उनकिटेर क कोई लिगल सकते हैं क जोडर पर गालेट desemैवगै कोई सेल पोलखे लीगल द से अगे अटलर और अ क्वैटेटर की वह खनेर रहें तो डाइबलेटर और वन डाइक्टर आंट वन सी एस कमपनी डे हमें कोई स्थकंड रहें 1 CS अगर इधर और और कोई एंड मिक्स हो गया ना समझ रहा गया फिर अपने को है ना वो इंडियन कोंटेक्ट के आगे और सेक्शन भी पढ़ने पढ़ेंगे सब्सक्राइब अपने रोका 75 तक पर तरको ऐसे इंट्रेस्ट हो रहा है कि नहीं सर्वन 25 का अभी नॉलेज लेने का है सब्सक्राइब लेना है ले सकता है कि आजाओ सिंखा दोंगा ऐसा नहीं होना तो लॉजिक या दखना और एंड समझ माया ना मालिक ठीक है ठीक है अब दूसरा क्वेश्चन जो आपका पहले पर यह उस पर आजाओ कंपनीज आक्ट किसको अप्लिकेबल है कंपनीज सारी कंपनी जो इंकॉर्प एक्वीर को हुई है अंडर इस आरड जैट इसा और प्रीविज कंपरीश समझ माया तो मेरा क्रॉस्ण है क्लिए एक्नल इस्को ने 151 एपलीए पहले क्लियर ⁠ गए अञौटीं ऐस्य। तो दूसरा अवाद बैंकिंग कंपनी उसके बाद एलेक्रिसिटी जीतिया जिते कौन-कौन चीन इसमें गेंशेरनन्स तो मेरको बताओ किसको आपनी बांकिंग इंसवरेंज एलेटरिसिटी और उसके बाद और ओर और ऑप और ऊबनीग Cao the special village क्लियर उचे इधर तके संब्जवाब हो यह। अभी सवाल यह सर क्षे सब्धे करने के लिए और बैंकिंग करने के लिए तरब्ले सब्सक्राइब होगald यह को यह है तो सब करेगा बैंग का बाब अपक्त होगा का आरे बेंगी रेग से कंपनी अगी है लेकिन अगर कंपनी आच में कुछ लिखा है और उनके बैंगी रेग्लिलेशन में कुछ लिखा है और यह दोनों कन्सिस्टेंट नहीं हैं यह दोनों अलग-अलग है है कि तो यह वोपांगिंग टैने तक साल यह तो दर ना ऌ इसको बोल रहे हैं और यह भूरा चोट छुद्धार जतीन वीए गया यह गया तर तो आप मिस्वी शुलेगा समझा और बाई्च्स सुनिहें यहां डॉयाय इसे करने को बोला ल सूजरा है तो फिर यह तो कुछ है नहीं है इस को तो तहें कैंसित्स है तो तीन किसे तो में क्याया बोला उन्हों consistency करका है कि मैं इसमें ठीच à बोला करने के लिए इसमें भी बोला करने के लिए तो ए करेंगे इसमें बोला करने के लिए बी करने के लिए बी करेंगे समझ में आया ओके इसमें बोला है एक करने के लिए इसमें साइलेंट है एक करेंगे समझ में आया यह कॉंसप्ट ही है और जैसे मैंने इसके लिए बता अंधर कोई ऑंधर कुई एक्ट में कोई फॉब गणा स्पेशल एग्ट के और रु मेरा कपी किस्को एंपक पर फास्य प्रेम फेला चीजा को बैंक को नौम एक डशी सेज्पारा कशिस नहीं को अलेज को यह पर य।क इन वियु Twitch को Одलमों को इंकंसिस्टेन हो फारत मातंगि जहेपा मालक ङॉनल स्नेशनला अगर इंकंसिस्टेन ना वो और इसके अलवा अगर ऐसा पावर ते लिजह होते हैं तो या उनको भी अपली केबल करवा सकते हैं लास्ट लाइन पढ़ोगे तो सज बॉडी कॉर्प्रेट विच में भी इंकॉर्प्रेट बाई एक्ट टाइम इन फॉर्स एन एज सी जी बाई लिए नोटिफिकेशन स्पेसिफाइब तो भी एपली के बलोगा भारत मता किजेए पागा पका तो मेरा क्वेशन है अप्लीकिबिलिटी आफ कंपनी आप लिखें किसको किसको एपली केबल कंपनी को बैंकिंग को इंशुरंस को इलेट्रिसिटी को स्पेशल एक को और सी जी स्पेसिफाइब करेगा उसको आत्मा क्लियर पका ऊके आपको यह दहनने यह चार का लिखते वक्या लिखोगे चार का लेक्षिह यह यह चार लिखते वक्या ध्र्थां में रखना है अगर इनके औक के साथ कंपनीज आटकसिस्ट नहीं है सम्झा मालिक इंटर में आने के बाद क्या समझेगा इंटर में आने के पाद अकाउंट्स में की तूड समझेगा सुनद सुन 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 ऑट बाइंकिंग बांकिंग रिगूलेशन आक्ट ने एक फॉर्मेट दिया है पीनल बैलन शीट का कि और स्टॉबनां writers अब एकْहल झाल पिनलबन में दिया है किसमें दिया वैटा श्रीमें दिया आतमा क्लेए हैं किसमे बनाएगा चिसवीस आफ्या फेया बैंकींग रिघूली तील सबसे या बैंकिंग रेटीयों लिटे ज समझा अर इसके लिए कि लिए autayama गया हैं तो तो बैंगिंग का और अगर बैंकिंग वाला सालेंट है तो प्रिस्टराइब बस फिर तो कुछ है नी अप्रियों प्रेज़ याधपना चाहिए भारत मत प्षिपा ब्रौ आगे पकाँ अग्ला सवाल कि एक्सक्रैवेट्रेट्ट सुनीहें एक्सप्राइवेट्राइवेट्रीमेट्रेट्राइविए ऊन्दराअ मिंद को कॉंसेक यह आगे एक्सक्राइप कॉंसेट में अपको हए 59 वीुन साह आया ह। मैं तुम्हें बता रहा हूँ एक भी क्वेश्चन में कॉंसेटियल प्रॉलम आई है 19-20 रहा नहीं नहीं सर यह तो हुई है आप नाम बदल ना भाई मैं बता रहा हूँ मतलब बस इसका अप्लिकेशन आपको कुछ कुछ ध्यान रखना बड़ेगा अच्छे से धाना किया और कंपणी एक तो अपने इसमें तोड़ मतलब देखो कैसा होता है कंपणी एक तो इन आउट क्योंकि आपन तीनों लेवल पर पड़ा चुके इसके ल कौन सा सूपीर पाटनेशिप और कंपणी पाटनेशिप एक तो बिना रिटेन भी रहा तो चलता पाटनेशिप तो और भी चलता कंपणी और करके बता है तो यह पॉइंट है तो थोड़ा से नहीं दिए अच्छे से नहीं दिए क्योंकि आपका पहला सट खतम हो रहा भी आप अपने मैंने आपको यह पाह्तनेशिप वेवडे कितर हां यह रहे है मैं आपको बात है फीचर कोर्प्रेट ड्रफेलव पन डिडिसक्स कर रहे है विसके बात वाले मैं जैसे जैसे जाएंगे बता दूँजा अत्मा क्लीर सारी आत्मा मिलशाथ फटा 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 परसेंट खर सुन्हां अधिसक्रायव याद नई सब्सक्राइब परसेंट उसकुचिक्ण सब्सक्राइब आख तो यो मेजिए रहोल गलु जांने कंपनी मोने हैं ुक् liquidity ने कुम्पनी ने कैसे रहए पैसे लिए होंगे। और ऐता पैसे चीए लुब टैसे और आट मेंबर करके नहीं भूद्स तो विन असर का वैसे वोटिंग तोड़ है ना मेरे को बताओ और पास करना है एसार पास करना है विद्धास को सुशल से पुछने की भी जरूरत नहीं है है आप अर्यवेटिंग अपॉइंड तो मिन अपने और पैसा ऐसे मेंबर लाके क्या करूंगा मैं अजिए पाज़ेपा तो विखिव लाओ कंपनी से डिवेंचर इसु कर वादी है किसको विख वी प्लस भी इस एकल स्क्वार विच आपिस क्या क्या थो एन भी विट्व क्या थो जबिया व्याइब है तो हम ने निंग कि अध्य। कि अध्य प्रबिलिटीन और ने कि अध्य। वाँ वन बाई टू बट नहीं आए जैसर सक्ची में बता रहो इस नोट वन बाई टू नियु रिसर्च इस देर आई भाई साब मेरको क्या मलाक समय रहे रहे तो मुला सला जोग समय रहो आई आई शेर ग्यलत पड़ाई जैस पड़ रहे रहा है यहाँ क्या एक वाइन इस 50.8 likely to land on the same side it started on when tossed नहीं मेरको मालम नहीं अभी मैट्स का अभी मेरको मत कुसेटना है बता है यह लॉजिक है ना जिस साइट से टॉस किया ना 50.8 परसंट चाहँए चेंज का दिया भाई मैट्स टूर मैन का यह माजा कररें बाई ऑगे तेंक ये आभी क्वेश्चन यह यहां विनोस इने कुद से पाई से लिए खुद को डिबेंचर दिए समझा गया तो विनोस इने डिबेंचर लिए औक जबूस सर ने as behaaf of expert private limited साइंग किया और किसके नाम से दिया विनॉसर पैसे किसने दिये विनॉसर को नहीं होता है किसको पर छक्रेट लिगल एक्सपर्ट्ट अत्मा क्लियर hexpert धंदा किया business किया business किया the bank loan भी लिए बीच में पहले पेमेंट किसको किया जाएगा Cycured याँ in secured Jacqueline and got a lot of degrees के बेचके जो पैसा एक शुब्सके इसको दिया जाएगा उसके पैसा जएगा किसे पुझ अन जीए जयेगा उने किसको पाइसा अ प्रिफरेंस ऑफ और दे एक्दम एक्दम पांचर एंसर में देखे तो पहले किसको पेमेंट होना जीए सिक्योर्ड फिर किसको प्रेफरेंस और फिर एक्विटी और मैं आपको दद्वां ओके जैसे अभी कोई की एंपवाइगई सै बाकि होगी तो उसको लौस्ट सिक्योर्ड करता वो ट्रीट करता हो अलग है मेरे को समझाना कुछ हां कंपनी डूगई पांपनी डूगए इपर रिदिएग्र देट सेखे कॉड अब सवाल यह आया या एक बैंक लोन लिया था जिसमें कर्तिक करतिक फ्रम बैंक लोन समझ लो करतिक अंसिखर लोन था ओके एसेड बचाता है एक लग का एक लग का एक लग का डिवेंचर किस ने दिये थे विनोज सर ने और कुछ ऐसेड ही निये कंपनी बास और लाइबिडी धिक र्थम है लाइबडी कहत मैं सब पेड़ में और यह लो एसह किस में अभी प्रॉब्लम आया इसको प्रॉब्लम आया या डाव ले से सावे कुछह आया मेन мод अकेले सोल मेंबर बहुत मेंबर 80-90 परसेंट मेंबर हो यानि पूरा पैसे उसका ही लगा हुआ है और उसने ही दिवेंचर खुदको लिए सिकर्ट डिवेंचर और यह क्या मतेख चल रहे है हम अन सिकर्ड है हमको पहले पैसा मिलना चाहिए कोट में डिसाइड हुआ क्योंकि यह सेपरेट लीगल एंटिटी है और यहाँ पर विनोच सर और कंपनी दुनों अलग अलग है तो दुनों के बीच में पड़दा है जिसको हम क्या बोलते हैं कॉर्परेट वेल यह पड़दा अपने को उठाना पड़ सकता है अगर कहीं पर वेलोच सर को और कुछ फ्रॉड हो रहा है तो क्या यह भीनोच सर ने विनोच सर ने शुनिये मानल वालत किया क्या नहीं विनोच सर को कुछ ओंड और पड़ुकि अरे जमेंट था जिससे टाइक्स लाइबिलिटी या लिइपलिटी कुछ रिडिउस करने थी नहीं वड़ से काई के लिए पड़ा रहे हो पड़ा रहे हो फर दा समझ रहा है इसको हम बोलते है और प्रेट वेयल एंड लिफ्टिंग अफ कॉर्परेतव वेयल करने पहले प्लीट वेयल मतलबग इस प्लीज वीज चिह member and company are different member and company are and there is no need to every time live the corporate will this was mainly decided it is not in section this was mainly decided in cello man versus cello man company cello man versus cello man your case lawyer sir is my A Perfetto and the American और कंपनी कुछ कारण वर्ष जैसे कोवीड आया उसकी वजह से वाइंडी अब में आगे पहले वाला से ना रहे हो ऐसे रिसेशन आया और रिसेशन के वज़े से कंपनी का हो गया हाल खराब हो गया और तो आप मेरे को बता कमपनी डूग तो पैसे देनी की नोबत आई और क इस्टिस उके उनने डिसाइड गया वाई कोट में डिसाइड हुआ से लोमन वर्सेश कलो लैंड मार्क केस बन गया यह यह माना गया है कि यह कॉर्परेट वेल रहे गा इसको पीर्स करनी ज़ोरत नहीं है यह लिफ्ट और पीर्स सिर्फ और सिर्फ कुछ कारण वर्ष हो स अधिसर इस कॉल्ड इसकोंश्प वोस इसकोंश्वे इस इन सेलमें वर्सेश इलमें आतमा क्लियर तो पहला पॉइंट आप याद रगना कॉर्परेट वेल कॉर्परेट वेल को कॉंटेक्स आपन क्या डिसकस करें गया मालिक बढ़े है अगे अना अटा बड़ी आगे तो अगर मोटिवेट नहीं रहागा तो मेरे को किसने ये न्यूस चैनल कभी बन सकता हूं है तो बड़ा बाट मैं बनने ने दोगा मां किसम ठोकोंगा चरोगा बड़ा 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 तोड़ा बड़ा कॉर्परेट वेल कॉर्परेट वेल रिफर्स तो ए लीगल इस इडिवाइड इड़ इस सपरेट लिफ्रममेंब्रस फॉंपनी जे पागिया मालिक यानि कॉर्ण अलग अलग है इस प्रेट वेल इस न्यूस तो फुचरस बस नाम क्या दिया है और प्रेट वेल अत्मा एल तीग है ओकिया है क्या है ये आगे वालबाइट पाइं पर वेल कुर्प्रेट वेल मेंब्स कोन्स टेम्पनीय एल में वानिय में ईया अट्वान पीडाय को आईए च्तॉ नकिर इंपन्पर्च अकंपनी कई होगा प्र छोलीद्ट नोड अक्षायं करना मेंुन टीन जाया होगा सईंदी अ मेरह लगया के सबस्क्षायल्स सुटिसे के साथ पड़ लेना है अनुट है कर फाल आध मेठे का लिए किया है , मैं जचसार आपका नाम था लॉड मैन वकेज ने हुँन्हों ने ये जचसा दे तो यह है तेरा सेलो मिन वरसेस्ङ सेलो में का किस्सा कॉर्परिट्ट वेल के लिए नहीं को मिदू किसने किसको सेक कुर्ट डेज दीए जा मेन के Δ Common कमDINGन ने किस और सेलो में दोनों अलग अलग है तो जस्ट ने बोला दोनों को मिक्स मत करिये लेकिन इस केस में आगे बढ़े तो ऐसे कुछ कारण बताए गए जहाँ पर लिफ्टिंग ओफ कॉर्परेट वेल नेसेसरी है या पियर्स करना नेसेसरी है पियर्स मतब खड़ा ओके या लिफ अगे लिए पेच पर देख लिखा लिए एक दो तीन चार पाच किते पॉइंट अपने पास पाच पॉइंट अपने एक प्रेक्ष्ट आ सकता है मालिक वह एक अपने को लिखने के लिए पाच्छों लिखने पड़ेंगे और समझ में आया कैसा एंसर लिखना है ओके तो प पहली अदिकना को सिटूइशन आपको लगेगा सीम सेम है पर वह वैसे ही लॉजिक है पहली सिटूइशन सर ओके मैं वापस बोटा हूं लिफ्टिंग ओप कॉर्पेट विल चल रहे है सब लोग को जीब रहे है न मालिक पहला पाइंग लिफ्टिंग और पीरसिंग और प तोड़ है मलिक तोड़ तोड़ थोड़ नई नहीं भी ब deport टोड़े मलिक टोड़े मलेक ल वोनने कुछ नहीं कुछ नहीं बुलना सम्झातिया ऑक है पhela सेनारियो ऐसे फिंख सरीक्व मेसे मैदर केरैक्रेटर क्यारrek looking to find word वेदर कंपनी इस एनीमी और फ्रेंड अम्रों पड़ेगा कंपनी चलाने वाले लो कौन है कंपनी तो मेरे पास ही होगी लेकिन वाट इफ कंपनी का डायरेक्टर पाकिस्तान से घाईट्टर चाहिना से इंट में हपन लुगा वार हो जाएगा तो तो परदा उठाएंगे क्योंकि ये कंपनी अरे आप ऐसे मेरे को बताऊ था सगीए कैसे बोलोगे आप ये तुम ने रहे चाए ये बारत मांद के सम्झा आले को क्या करना पड़ेगा पड़ता उठाना पड़ेगा और अपने को देखना होगा इनके पिछे कॉन काम कर रहे ह कि मेंबर्स कोन है और कि locks by ownership की और किसके पास है जिसके पास देख आनी काम करता है अडाइक स ==== किसका सुन्था का वर्मस्ट बार ऊसको आपॉरट अबड़ेगा लेकिन उसको बहुत बार क्रना मारा बहुत अबर मेंबर्स आम आप्र आसा आपकर नहितला यहां वहं agree और वह एदिमी कंट्री ओगए खत्मनकारणी और यही चीज डिसकस हुई है आगे वाले कॉंसेट में डाइलमार कंपनी लिम्टेड वर्सस कॉंटिनेंटल टाइर रबर कंपनी यह कंपणी मेंबर को यह कंपणी जो कंपणी है क्या यह अनीक हम नेवर भी एनेमी और मेंबर का लिए कंपनी को दिख के कंपनी का लिफ्ट करेंगे तब आ क्यों नुए करेंगा नुए तो पड़ो फट्टाफट ये कतम वरू तूम कतम करो फट्टाफट रीड़ करो दो मेंड़ में कि मेरे को बताओ क्या कंपणी दोस्त हो सकती है नहीं क्या कंपणी दुश्मन हो सकती है नहीं पिटा वो दोस्त दुश्मन कैसे समझें आता है कौटरेट मेंबर यहीं पांच सरह कंपणी कोटरेख ह है यहाइन प्रेंड है याद्यामा मेरे साहथ है दूसरा किस्सद एग्यार यह यह मैं बहुत बढ़ा इन्वेस्ट मेंट किया कंपणी ने क्या इन्वेस्मेंट किया है अब एक नाम सेकंड इसमें दिखेंगे और लेकिन एक नाम रहेगा जिसको अपन होल्डिंग सबस्ट्री ऐसा कुछ बोलेंगे अब मेरा क्वेशन है कंपणी ने बहुत बड़ा इन्वेस्मेंट किया है सर किसमें एक्जमबल दिालेंगे शिर किसके नाम पहें यह कि कंपणी कर सकते कोई डिखकत नहीं है तामर बी में प्रौफिट हुआ झाहीं कि चैना यहा ना थे लिमिटेड के जो ओनर है उनको समझ में आया यह तो टैकसेडीबल हो रहा है तो टैक्स बचाने के लिए इन्होंने क्या किया यह इनोने ए लिमिटेड ने उक्रत्की पूरी सिट्स यानि और एक colored bunun बना तिया कौन सा कि लिए कश दीए कि करेग दिभी हो dei कैस dat कि ट्रीक्ष बड़न गशंविश्ट चांट मैंने आया मुझे वो मैंने एक्समेंस बता दिया किस्की में ते आयगा है की पृत में कीजके लिम verbess पर सके पास वो लिमिप्स बैसिक लिमिट्स के लिमिट्स कुट चमिक पर पैसा किसके भूख में तर पैसा किस अ भी हम जा उस निसको जा किसको बिसा आइड आ न से नहीं समझ रहा है यानि इन्होंने क्या किया को दिया किसों मोफास इसने ऑटवापस इस क्यों सबस्क्त नहीं तो यह चैसथ की बनाई एक G Student आ से लग से कंपानी नहीं है लिफिटिंग ऑफ कॉर्परेड वेल के पिछे कौन है सालो किसे की मेरे एक पीछे तो बाद में वानों बड़ा एक कौन थे एक एक का वोल्डिंग बताया लेकिन एक मेंबर्स यह पुरे अच्छे लेकिन टेक्निक लिए एक पास ओनर्शिप है यह खाली एसे कंपनी बना दी शेल कंपनी जासे एक मेंबर्स ने तो यह कौंसेट आया सेकेंड पॉइंट जिसमें अपने को लिफ्ट करना पड़ा क्या लिफ्ट करना पड़ा और प्रेट वेल जिसको अपने नाम द अगयर हम मतलब असमेंज रहो इसके लिए अपने को लिफ्ट करना पर सकता है नहीं तो टेक्स जाता था ना रहे कितना गवर्मेंट को कितना उख्षा होता था टैक्स वाल एमाउंट मेरे क्सक्षने नहीं भड़ा कि इनिवियार से नाचनि लया विवरा विक्समें लिए एक हो और ये पैसा यूज हो रहे है लेकिन धाक्सिंब आप ये कंटेक्स को क्या न पड़ु अपड़ेगा कृट्स deja रेविन्यू को बचा सके टाक्स को बचा सके उनका जो उनके पास जो आना चीए था गवर्मेंट के पास पैसा वो बच सके न मालिक यह पॉइंट दोनों केसे में आपको यह पॉइंट आया हुआ है एक जुगी लाल वर्स कमिशनर विंकम टक्स है और दीन्शा मकरजी पेट इसमें है तो इसका पड़ी है यह केस पड़ी है यह केस पड़ी है दीन्शावला अली नेन्शाव बच यह लो बचलके है, अ क्या ग तो यहील, आपके में उन्यूवला consumers में श्व любовे करेश बचें त्ज occup इंग में स्वेशाव देट रिंट में देट बच्पार्न ऴजबा टो अन्चा आ मेंद पॉबड़ी वरे शैम मतलब शैल मतलब अक्चुली कुछ कंपणी नहीं है वो खाली ओन पेपर कंपणी दिख रही है ओके एंड कोर्पोरेट वेल वोज लिफ्टेट टु डिसाइड रियल ओनर ऑफ द इंकम यानि वह इंकम किसका होगा एस लिमिटेट का था या वो ए लिमिटेट का था एक यानि इंकम पुरा एक ही माना गया तो एको टैक्स भरना पुड़ा भारत मतली जाए जेपा मालिक दूसरा कारण तीसरा कारण भी बहुत पांचर एंसर है तीसरे कारण का कॉंसेप्ट में बता देता हो स्क्रीन पे जान दे तीसरा कारण इस टुएवाइड लिगल इनवेस्मेंट किसमें किया विघली मिटेट्ट है रखें जैसे क्या आएं डिविडेंस डिविडेंस एकुमलेट होते गए ओर एक डिविडेंस सो क्रोड़ हो एक्सांबल। पांचर एंसर लौजिक बैठाओ अब A limited का agreement था उनके employee के साथ कान खुले में क्या बड़ बड़ कर रहो किसके agreement था A limited किसके साथ था किसके employee A के ही कि हम जितना कमाएंगे उसका कुछ percentage आपको देंगे आजे bonus कौन कमाएगा A तो A जितना कमाएगा उसका bonus किसको मिलेगा उसका percentage का bonus किसको मिलेगा एंपलय ओफ है अमेर को बता हो डिविदन बींक्व तो एक इंकम होगे न तो यह को समझ मैं कि बहुत साला पैसा बोनास देना पर आपको अब मेरे को बताओ एक क्या करेगा समझ में कुछ से मुपर का किससा इने क्या किया ओके यार एंगा गया इसको को त्रांफर कर दिया एसको और बता दिया ओके यह इन्वेस्में जोते न भीके यह बीके इसके ना पर कर दिया एसके यह सब एसके नाम पर कर दिये एक और सारे बीके इंवेस्मेंट किसको दे दिये एसको तो सारा डिविटन किसके पर लगया और बात जब बोनस की बारी आई तो बोनस की टाइम पर बुला कि हमारे पास वह पैसा हमारा नहीं था वह से का था आतमा क्लियर अब सबस्क्राइब करना बढ़ा भारत मतर जिए जिए पागे मालिक आतमा समया तरीका है यह तरीका सीए इस पर ही काम करते हैं को समय रहे है पर यह करना नहीं चाहिए अपने यह अनि थिकल यह मैं ठाली बोल सकता हूं से कोड़ फिक्स में लिखा हुआ है समझ मारा है जब अपन काम करेंगे ओके अपन अच्छे से कारव करना चाहिए इथिकली काम करने चाहिए सब को अच्छे से करना चाहिए समझ मारा है सिद्धान तो पर चलना चाहिए अपने हैं वी आर दा परसन ओफ इंटिक्रिटी ओके वी विल वर्क वी विल अवेक वेन एवर्वड़ी इसलिपी अरे अबना बाई लोगों है वाई मोटों है क्या मज़ाग कर रहे हो आत्मा क्लियर लेकिन रियल लाइफ में बहुत खानी बहुत अलग हो जाती है अ है चीजश बढ़े बाद लिर्फ एम से आडर से बड़े फिर क्लाइंट एहां क्लाइंट आएगा मैं आपको बता रहो इधर क्लाइंट को हम नहीं बोल सकते हैं इंटीग्रिटी क्लाइंट बोलेगा मिरको बैलंशीट ऐसी चाहिए तू तब नहीं बोलेगा ऐसा नहीं बोलता है क्लाइंट बोलेगा गया ते लिने मिरको ऐसी चाहिए बनाता की नहीं बन वे जोग इस बोलते हैं नगुसान पहरें, उरो कुछ नहीं, इंपक्ट होना तुमपर, प्रिजुडाइस को कभी-कभी तेरे जो अधिकार है ना वह कॉम्परमाइज हो गए प्रिजुडाइस हो गए अच्छा वह पताइए है कि मैं क्या बोल रहा हूँ कंपणी ने अपने एंप्लोई से डिसाइड किया था कि मैं तुम्हें बोनस दूंगा बोनस किस पर दूंगा तो कंपणी ने क्या किया कंपणी ने अपनी खुद की होली ओन सब्सेटरी बना दी किसकी कंपणी यह और यह बी लिमिट्ट के जो इन्वस्मेंट है वो किदर देजिए एस के पास तो डिविडेंट किदर चले गए एसके पास समझा अब मेरे को बताओ ओके यह नहीं है वह किसका है इसका है एस पे तुम काम कर रहे हो क्या नहीं है यह फिर गये कोट में कावन एंप्लॉई सब्सक्राइब अच्छा अब लिफ्ट करना पड़ेगा क्योंकि यहां पर यह जो एसके पास तुमने इन्वेस्मेंट ट्रांस्फर किए उसका ग्राउण भी तो उच्छ ही तो बाद में मालनों पड़ता है जब लिफ दिता ओना बड़ता है जो एसके पास ग्राउन क्या था इन्हों नहीं शिफ्ट किया है ओवनुली टू सेंव डिस बोनस की ज़र लिटान लीक्षिंट नियृ तो फट्र दॉन हरा है या रहा है रहा है रहा है तो फ intention was to avoid legal obligation जेपा के मालिक अच्छा पहले तीन पॉइंट बताओ मेरे को क्या क्या था कब-कब लिफ्टिंग औस कॉर्परेट भी होगा सबसे पहले अनिमी कमपनी दूसरा सिनारियो इस प्रोटेक्ट प्रेविनियो और टैक्स तीसरा लीग अपलिगेशन तु एवाइड लीग अलबलिगेशन होके पढ़ीए केस पढ़ीए आराहं से वार्क मैं उफ ऐस सिय थेड रभर इंडने लिमिटेट वर्स अस्वूस्ठीट इड रबर इंडू इंडू फॊर्ट वाकई रबर इनडू लिमिटेड तो बस आगय नाम एक लगाना workman, workman versus company, the fact of the case is a limited purchase share of by investing sum of 4,50,000, the dividend effect of this share was shown in P&L, okay, of the company, year after year, it was in the account for the purpose of calculating bonus payable to workman of the company, workman dene ke liye, sometime in 1968, the company transferred the shares of B limited to, C limited as subsidiary, wholly owned by it, wholly owned by the pura paisa kis ka tha, e ka, chomaya bana ya re, thus the dividend income did not find place in P&L of A limited, saamjha, to dividend aay nae meh, with the result that surplus available for the purpose of payment of bonus to the workman got, bharat ma ta ki ja, jhepa kya malik, kissa saamjha, to basa pa kya kya, here company created subsidiary and transfer to it in investment holding in bid to reduce its liability to pay bonus to its any company banneke intention भूले लίके दिएक होड़ा मैं को या मत सब्सक्राइब आ इसRa संब्सक्राइब यह कर से दोन चैनल कन ऐड वह यह प्रिप्ति आप कर परेट विल भारत मात की जे पा मलेक पटाफट पटो यह क्लोड लास्क लाइन उसमें कुछ राइलेट करने वाला कुछ नहीं है सब्सक्राइब कोड ब्रश्ट असब्सक्राइब कोड़िए अपने सब्सक्राइब अपना मापीपर्स कभी ऐसे सुना क्या आमिता बच्चन यह किस्ता हो गया था बीच में पनामा पीपर्स सचिंडेल बहुत सारे बहुत बढ़े लोगों गाए यह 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 होते है यह अपना पैसा अभी मेरको इंकम आया और अगर मेरको इंकम आया एक करोड मेरको टैक्स बरना पड़ेगा तो मैं तीस ट्रक का बचाने के लिए मैं करता हो एज इन्वेस्मेंट जो मुझे डिदेक्शन मिल जाते है और अक्चुली है नी कंपणी वह वह काली कंपणी किदर है पीपर पे बापी कुछ नहीं होता है तो यह सब से इससा ही होता है अत्मा क्लियर यस मालिक मालिक वह आरोसी में क्या बोलना पड़ेगा मलको किसके लिए बनाता है मोई दूंगा आरोसी थोड़ना चक्रत है मोई आरोसी पुछेगा देखो एक चीज़ समझ लो आरोसी के पासे ना सब्मिट होते डॉक्मेंट आरोसी आप से यह सवाल नहीं पुछेगा मोई बना मो नजर मतलगा साले रुक एक मिनिट पेड़ दुखेगा वाइट मधा करो मधा करो सुन दे तो अब दूसरा एक बताता और एक की बताता है यूजरी जो सब्सेट्री इदा तो बनने का ठीक है मैं अब आपको बताता हो पनावा पेपर्स या स्विजलेंड में क्यों पॉप्लिक ज्याधा इंटर्स्ट है अगर देखाऊ का स्विज्फ स्विज बहुत बार सुनते हो आप स्विज्बैंक क्यों स्विज्बैंक म नहीं होता है एक्सांपल अपने इंडिया में एंडिया निया अपले इंडिया लोगी ऐसा ही था था पंदराइब आटराइब जोकिंग लिपी आपर वह इसे हो जोकिंग लिए है थर्वाद में इंपनी पॉपलिक लिमेटर मेरे को भी यूट्यूबब पे चल रहे है कि आजा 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 तो आप सुनिए अमने क्या बोल रहा है सुनो अब को मालना है पॉब्लिक किसे पैसा उन्हें ने इन्वेस्टर प्रोस्पेक्टर देके पप्लिक से पैसा लिया ओफर फिकर शेर जेन अधर तिंग्स और उसके बाद वह कंपनी का कोई बिसनस ही न को अब आजा आ पता है कमपनी लोग बोड जाता था कमपनी lawboard के पास गया है से भी आने के पहले आख किस से अ कमपनी lawboard कभल आ रोच को बोला किया वह किदर है लो तो आरस गोले उनके रिजिस्टर उस्पे जाके जाके जखना मड़ेगा रोची वह हो क्या था समशान भू विल्डर्स एंड न कमपनी शू इमेजन करो क्या हालत हुई होगी आरोसी की कि 1992-93 में सेभी आया सेभी आने के बाद तो हर्शद में तक किस्त वह ठीक थे उसके बाद भी मैं आपको बता रहा हूं उसके बाद भी जैसे किस्ते आये उसके अभी अबका ओफिस वेरीफाइ करेगा और अगर आपको यह थिया है तेस दिनके अंधर आपके चेक करेगा मतलब ऐसा तो अभी भी स्विजलेंट में ऐसा पॉसिबल है अगर आपको कंपनी खोली स्विजलेंट में उनको सोर्स मैं तुमको बता रहो उदर सोर्स का प्रॉबलम नहीं है नीरो मोधी मालिया क्यों उदर गए रहे यूके में यूर्योपन में अरे उदर लॉग सब्सक्राइब याद रखना अगर बहुत फ्रॉड करना अगर बहुत जाना रहता है तो अच्छा करोड करके बाहर जाके वापस तो इधर ही आएगा और जेल में जाएगा एक दो कुछ नहीं होएगा उदर संसेंट करने के लिए एक हजार पाच हजार दस हजार अपर साल आपको आ रोजी को कि इस अरव गया है आपने इंकॉर्प्रेट किया सुनो सुनो एंस लिमेटेड आपने क्या इंकॉर्प्रेट अभी आरों सी यह स्क्राइब या कंपणिया थीक है भारतमायि यह ईपा मालिक ठीक है अगला बड़ाओ लेसमालिश्व एक एक लिमिटेड वापस एलिमिटड बी मिलेड़ है इसको ना कुछ कारण वर्ष लाइसन्स नहीं मिल सकता क्यूंकि कुछ कारण से उस पर कुछ बैंड ला गया है कोई लॉन है कुछ पॉइंड ने तो कुछ मैंड ला दिया कि आपको एक पर्टिक्लर बिसनस का लाइसन्स नहीं मिलेगा का एक लिमिटेड का ओके दिखा दो बीमिटेड अलग होनी चीए सपरेट लिगा लिए और बी लिमिटेड को इन वेस्कर के सब्सीटी बनाया और भी लिमिटेड ने लाइस अलिया जोगी यूज को रहा है लिफ्टिंग फॉर्परेट वेल तो लाइसे किसके नाम पर वैसे लेकिन उसको कर रहा है यह देखा जा तो इसके लिफ्ट किया और लाइसेंस कैंसल किया है अगला अगर आप देखो कि ना तो आप सारे एकनबल में आपको इसा नी मिल रहे है एक ओन पाई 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 कौन उड़ा रहे है वेपे पर ऊपर ओके आपको नहीं लग रहा है अपने सारे केस पड़े अभी तक यह लिफ्टिंग और फॉर्परेवल में सब में सबसीडिरी कहीं किस सा रहा है समझ मारा रहा है लाइफ में कभी कुछ करना रहा जोल माना रहा तो क्या बना निकी बस और हुल्ली ओंट सबसीट्री समझ रहा है ओके फॉर्मेशन ऑफ इनव सब्सीटी बने थी गिलिया राइसंस डीने वाली ती मिरेको उसके तो कोईडिक्akat कंपणी नहीं है यह को बना गया भी को सब्सीट्विध प्रोपाईब एंट्क को लिए पढ़ना है तो पढ़ लेना नहीं छोड़ देना ओके एक क्वेश्चन आथा सर शेर पे डिविडेंट डिक्लेर होने के बाद भी अगर नहीं मिला तो सेक्शन है डिविडेंट नहीं दिया ओके वह जेल में जा सकता है जेल में जेल में जेल में क्रिमिनल ओफेंस है कौन सा ओफेंस डिविडेंट डिक्लेर करने के बाद नहीं देना इस क्रिमिनल ओफेंस इविल ओफेंस नहीं जेल कंपम है बस तु किता दिन धादा लंबा करता उसके इस पिए पाच दिन दस साल सो मैक्सिमन बस सब ढहें ना तब तक तो किया है तो विद न कुछ देड़ने के लिए कि लिए कंपनी क्या कहला हो गीक क्या होगी lifting of corporate will भारत मात की जए जे पागे मालिक everybody close करे पक्का तो मेरे को दो question कॉंसे कॉंसे close हुए है पहला question silent features दुसरा lifting of corporate corporate will खाली मैं पूच रहो तो lifting नहीं करना है corporate will मतलब member and company are different can there be a lifting of corporate will yes कभ lifting of corporate will होगा 5 cases 5 cases में पहला केस कौन सा सबसे पहला कौन सा case foreign or friend दूसरा केस कौन सा tax बचाने के लिए revenue बचाने के लिए तीसरा point okay कोई क्या था नहीं तीसरा अवाइड क्या legal obligation चौता से नहीं सबसें important point था subsidiary to act as an agent and पाच्वा scenario fraud करने के लिए defraud करने के लिए creditors के साथ defraud करने के लिए वह company जो मैं अब आपस हो रहो when the device device of incorporation is to adopt for some illegal or improper purpose okay law को defeat करना कुछ करना तो उसके लिए बनाया है तो आपके लिए okay lifting of corporate हो लोगा okay मैं आपस है अच्छा एक किस्सा मेरे को समझा दो सर लिफ्टिंग ओफ corporate हो वेल हुआ है सुनो सुनो मेरी आत्मा लिफ्टिंग ओफ corporate हो वेल हुआ इसका interpretation क्या जाता है lifting of corporate वेल हुआ है तो इसका interpretation क्या जाता है मालिक मतलब अच्छा मेरे को बताओ member and company are same or different पका अगर company ने कुछ कांड किया तो किस पर फाइल करोगे केस company मेंबर पर नहीं करोगे ना जब यह लिफ्ट किया जाता है member का गला पकड़ा जाता है कि समझ मा रहा है यानि इन पाच केसे में हम जो इनके मेंबर है ना उनका गला पकड़ेंगे यानि मेरे को बताओ जो भी सफसिड्ट का किसा बतायई सबसoth리 के इसमें सबस्क्रीइगा घला नहीं पकड़ेंगे अनुले जल्द पतायाँ कि helemaal नहीं पुछ प्रेंशन नहीं ना कुछ पॉइंट होगा तो बता हुआ जिन्देंग में थोड़ा बहुत है आत्मा क्लियर है अच्छा मेरे को बताओ लिफ्टिंग और पक्का क्लियर क्लियर क्यों यह दो कॉंसेट खतम है तो अपना पहला बेस क्रश्च खतम ठीक है एक दो मिनिट और ल मेरे पूरे केरियर में मतलब जब से मैं चील बना मैं उसके बाढ़ से की बंने नहीं को मैं curry तो तुम एकड suit को आज समांप तुम को तो मेरे केस में कभी लिफ्टिंग बॉफ बिल होई नहीं सकता है समझा है अपनी कुछ पर सने है अपनी कुछ कुछ अपनी कुछ अपनी कुछ गवान यह है। ऑक लिए तो एक सबसी इंपोर्टन प्रॉइंट फार्ट इन पॉइंपोर्टन पार्ट जिसको अपने ट्वना चाहिए at अनी कोस्ट ऑगे यह है ड्रॉण classes of company classes of companies classes of companies यानी ये चोटे न पॉर्शन है बिफोर स्टाइग इंकॉर्पेशिन हम अच्छे थोड़ा पार्ट रता classes of company की बात करें तो classes of company में हम लोग बात करेंगे सबक्यात मैधर classes of company में हम लोग बात करेंगे टोटल 5 फाच class of company कितने class सारी आदम इधर तोढड लाइबिलिटी बेश ऑन liability और यह अपने almost done कर चुक बेश्ड घुंसे अफ गंपनी has 1500 कंपनी थीन कौनसे से limited लेकिन इसमें मेरे को कुछ एक डिसकेशन करना है जो मैं थोड़ा एमोई में लिके जाके डिसकेश करूंगा टेंशन मतलो कि अच्छा लिमिडेट भाइश में किती होती है कि यतना फेस्ट वैली और नॉमिनल वैली लिमिटेट भाइटी में कि कि टी अचली और करेंटी करूंड चली अचली लिमिंटेट भाइट लिमिटेट भाइट अचली तो भी तो घ्यव जाने गैरनटील होती है ग्रैन्टी waktu होती है जो हापने तो क्रहुता होता है वी कंपण कीधे साघ्रवास कंपनी ऑन लिमेटील ही है आतमा क्लियर है दूसरा discussion का विशा आएगा members based on members Sir based on members कितने 3 OPC private and public okay मेरे का बता OPC में किते member चाहिए एक maximum किते हो सकते एक ही यानि minimum भी एक maximum भी एक इसमें maximum मत करना दोस्सों क्योंकि मैं आपको इता थो बस प्राइवेट कंपणी में और एक क्लासिफिकेशन दे दिया गया है जिसको नाम दिया गया है OPC तो OPC भी कौन सी कंपणी वैसे प्राइवेट लेकिन यहाद दखना उसको 200 में ऐसा कुछ लिमिट नहीं लगाना ठीक है प्राइवेट कंपणी में मिनिमूम कितने चाहिए सदैने माक्सिमम लिमिट है और इसमें कितने भी हो सकते है कि दो सकता है लेकिन तेनीего है चल सकता है क्या यह Yes कि मिमबर स्केवप ईपर इम्ट डिसकुशन कर रहे है ओके डिसकुश करेंगे तोड़ए इंप debates रहेंगा तो मar क्लियर बहुत भारी इंप मेड़एध्यान जब्ट्वग मेंश्च कर रहे पहला class of company based on liability, कितने हैं उसके अंदर, तीन, share, guarantee, ओके, दूसरा point, based on person, कितने हैं, तीन, OPC, public, पका clear, एक दो मिनट, दो मिनट, ओके, थर्ड point, based on control, based on control, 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 अभी अभी थोड़ी देर पहले नाम सुने हैं, दो तीन, एक है holding, एक है subsidiary, और एक है associate, तीन नाम देखने हैं, कौन से कौन से तीन नाम, holding, subsidiary, associate, holding, subsidiary, associate, अच्छा holding और subsidiary समझ में आ रही है, holding मतलब, hold कर रहा है किसे मिला, subsidiary जो hold कर रहा, समझ में आ रहा है, associate भी hold करने वाले, कोई तो hold कर रहा होगा, पर कुछ percentage का discussion है, अगे तो associate में हमेशा 20% होता है, subsidiary में 50 से जादा, 50 से, अगला पॉइंट, आ, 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 आ आ, आयेक्सें, आज नाम है, आ, आ, आक्सें तू, q-a एक्सेस तूच्ट दो लिस्टेड अन्डिस्टेड काम खतम आतमा किलियर मेरे को बता हूद यह तो पांच से लिस्टेड मतलब कौन से हुथ है पडलिक ने जो स्ट होती है कहा पर स्टाइक छिस और सभी मंदी आług एकेंडी में सब्किने मंदी में घ्चने माला अदा सब्सकत्रों है बश न आफ के संवला्ट यह अदिया यह इत्निकनिकली में अश्ट गेलत है तो आप इंटर में जाओगे थोड़ा मैचर वे से इंटर्क करना इंटर में जाके ऐसा एंसर मत देना नहीं तो मैं गालिया सुनोगा तो इधर जब एंसर आएगा देर जो लिस्टेट का लिख रहे अपन वो सिर्फ फांडेशन तक सीमीत रहेगा सम्झा मालिक तो इधर एक प्राइब करना होगा सबसे पहला नाम है गवर्मेंट कंपणी फॉरेंड कंपणी उसके बाद है सेक्षण एट कंपणी उसके बाद है डॉर्मेंट कंपणी नीधी कंपणी पी एफ आए पब्लिक फाइनेंशल इंस्ट्यूशन ना आपको दारो देखिए यह अल्मोस्ट में लेकिन में एक मोई का सेक्षन यहां पर कवर करने वाला हो इसलिए यह पॉइंट बचा हुआ है अपना दूसरा यह पांचाट एंसर है लेकिन इसमें प्राइवेट का डिफिनेशन पब्लिक का डिफिनेशन बहुत अच्छे से समझ बाना चाहिए पर है जिम झीब जा ताइम मतलब मेरा डिसकेशन सेक्षेन एट और गवर्मेंट कंपनी बाकि तो आपके लिए दोडो मिन्ट का कौन सक्ट है ओके सर क्या यह क्वेश्चन एक्वेश्चन में आ सकते हैं हंडर परसंट येस और यह सबसे तोड़ी इंपोर्टन क्वेश्चन है मतलब इस पर आ यह इसके बेसिस में लिंक करें है बाकि तो ठीक है बाकि तो मैंनेजबल बहुत अराम से मैंनेजबल है पॉइंट आत्मा क्लियर है ब्रेक लेते हैं दस-फंदा मिन्ट का ओके फिर चालो करता है तोड़ मैं कर दोड़ी क्सर दो ए कई दूब गया। आत्मा क्लियर हrau यह सबसे पिर यह सबस्तिन थाराण के इस जाम का selfie थानका. झाल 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 है कि अगी अगे है कि अगे है कि अगे का गई सर्फ लग गई सर्फ अब अब प्रीम था गया बहर का कहा क्या कोई है कि कोई भी नहीं सब कहाए हुए किदर है नहीं ठीक है ठीक है ठीक है चलो मलिक डालना ग्रूप में डाल आ जो डाल रहे ग्रूप में डालना ग्रूप में मैं मैंस का स्कूर दिख रहे हैं माल तोड़ मालिक तो बढ़िया मेरे काल जो इदे तक समझ में आ ना मलिक पक्का कि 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 क कि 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 अपने कहानी खतम किती जहां पर अपने लिखा था अपने क्या है सेपरेट लिगल एंटिटी है दूसरा कमपनी एक कौन सा है परसन आर्टिफियल तीसरा क्या इसकी कि कि याद रखना चाहिए मलई broni कि इहाँ वर अपन किसे पहला केस अगर आपको याद होगा सबसे पहले एनिमी है या फ्रेंड है दूसरा केस टाक्स और रेविन्यू को प्रोडेक्ट करने में तीसरा लीगल ओब्लिगेशन चौथा सिनारियो एजेंट अगर आपको याद है मेरे को लाइसेंस नहीं मिल रहा था तो मैंने कंप परकवर करेंगे इसके बाद मेरे खासेष गंटे बर का कॉंसेपश चेगा घंटा जी घंटा अबकार 0860 मंदे मंडे को प्राशान्सर लेंगे and फुसेटा के बाद में चॉड़ा नेक्टर में लोंगा असके भाद त्षह होग денег हम और प्राशान से देखेंगे कासा है ऐ इसके बाद मैं आपको पता दूँ जिसदिन भी अपना ये नियुक को अब या यह ए आपको आपको दिखना है पंदरा से बीस मिनिट आदा घंटा मेरें को देना ही पड़ेगा या इस या आप प्रॉक्सिमेटली समझजी ना वे लास्ट का एक सवा महिना और एक पाटिकलर करेंगे यह आपको टी आरब दोंगा मैं आपको तोड रिविजन बुक जसमें आपका रिविजन कोंसेट भी खतम करने की लिए यह पीशनली कॉंचिक्ट और मैं वापस है मतलब मेरे लिए देखो टेक्निकली इफ यू गो अटे लॉंग प्रोस्पेक्ट्स ओके ज़िए इंग्लिश को छोड़िये मत इंग्लिश को छोड़िये मत आप बोलों कि सर 40 तो आजागा ना मेरे को लौ में मेरे को बताओ 40 लागे क्या उखाड़ोगे ओके 40 लागे क्या उखाड़ोगे ओके वट इफ किसमत ऐसी रही सब में 40 आए तो अगर अपने को जून 24 नहीं देना है और में नवेंबर 24 देना है तो अपने को दो पेपर या तीन पेपर ऐसे होने जिसमें 60-70 आए तब जाके अपना एग्रियेट काम हो जाता और इसका मतलब यह नहीं कि दुसरी पेपर में 40 के नीचे है टाटर अग्रिये तो करना ही पड़ीगा न बखाइघ को अगर आप बोलो कि अच्छेसे मेरे कि एकांट आमिक्स जम जाएक अच्छेसे मेरे को यह नहीं जम जाएगा मेलको सोच हैं यहां सब्सक्राइब और इतना इंस्टिट का भरसा होता है कुछ डौप मैंटका हुगा अच तो अपने को एसा अपना नहीं कर सकते आपने एसा सोच है कि इसके और क्लास चलेगी गंडा भरा है कि हो गया बहली हाज कुछ हमें का मैच देख लो भाई तुम उपर तुम कित्ता सीरियस है मैं तो मैं बहुत भाहंकर हूं बहुत भाहंकर हूं और अगर आपको लग रहा होगा विनोशर ने बुला है इसलिए लिए लेक्चेर ले रहे तो यह तुम्हारी चॉइस गल्दत है क्योंकि मैंने तुमको ब्रेक के बस मैं आपको यह बल रहा हो कि आप अगर मैच मैच देख रहा हो जो भी देख रहा हो दूसरों को मत करो मेरा अच्छा रहना चाहिए क्योंकि घर पर जाके मेरे को भी मैच देखनी है इसमें मैं चिल ला हूँ ऐसा नहीं हो टीवी फोटो दूँ बढ़िया अब आराम से समझेए और अच्छे से लाइबिलिटी के बारे में समझेए क्यों लाइबिलिटी आसान नहीं है मैं थोड़ी सा टेक्निकली लेके जारो क्वेश्चन में तो आपको यह लिखने पड़ेंगे थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा सारी आत्मा मेरे स साथ मेरे को बता ही है ओके लिमिटेट वाइबिलिटी कैसे होगी लिमिटेट वाइबिलिटी कैसे होगी लिमिटेट वाइबिलिटी ओके स्पेज नमबर कौन सा है 5.7 का लास्ट 5.7 में सबसे पहला आजाएगा आपका on the basis of liability तो सबसे पहला on the basis of liability is company limited by shares okay पढ़िये company limited by shares फटा फटा आईए when the liability of members of a company is limited by its memorandum of association to the amount if any unpaid on the shares held by him it is known as company limited by तो मेरे को बताओ लिखा किसमें होगा a memorandum यानी जो भी liability होगी किसमें लिखी होनी चीए तो यादखना जब memorandum बढ़ेगा तो उसके अंदर का एक content को याद होना चीए है मैं memorandum में तरको छे पॉइंट पढ़ाऊंगा छे में से एक एंसर तेरा रेडी है कौन से एक राइडी liability तो में में कित्ते clause होते है छे में से एक एंसर liability आतमा clear तो liability सब्सक्राइब में थरी से बनाये थे इस इस बार clear करना है तोड़ क्लियर होगा टेंशन मतले एक गया भूल जा इसके बाद मैंने क्या बोला आपने आप आपको मैं कीज क्लियर बता दो ओके यह एक में तो आप आपने घंटा कोई तेरको एकजाम पास होनी ना तरको जग मार के जो चीए वह करना पड़ेगा पर मैं आपको एक चीज क्लियर बता रहो सिर्फ एक चीज पर आप धान दो ओके मैं आपको एसा नहीं बोल रहो कि आप 10 गंटे पट रो 15 गंटे पट रहो 20 गंटे गया अगर आप 8 गंटे पट रहो पर 8 गंटे वह अच्छे से पड़ो मैं बहुत इफेक्टिव पड़ो ओके उस तेम पर दूसरी पंचाहिती मत करो मतलब एक दम सिंपल एक्जाम बोलो मोवाइल बाजू में मैच के लिजे से नहीं बोल रहो मैं ओवरॉल बता रहा हूं इसको बाजूमें रख दो खतम काने है अगे बस अपसिर पूर्टेंब पर फोकस कद रहो बस आप जित्ता सही करोगे तरुटर मालिक बढ़े आगे बढ़े आगे बालिक तो मेरा पहला पाइंट मेरे को बताओ और किसमें लिखा होगा मेरे को बताओ अब मैं थोड़ी द लॉज में पहला पॉइंट है लिमिटेट वाए शेयर तो लिमिटेट वाइश में में क्या लिखा होगा कित्ती लाइबिलिटी अन पेड है उतना एमाउंट मेंबर लाइबल होगा भारत मत की जाए जेपा मालिक ठीक है इट थस इंपलाइज मैं पढ़े जा रहा हूँ क् खतम करना बहुत अच्छे से है फटाफट इट थाज इंपलाइज पर इमीटिंग देट्स अप अपनी शेयर होल्डर में बी कॉल्ड अपान तो देट्रीट विच रमाउंट विच रमेंस अन पेड ऑन इस शेयर होल्डिंग सब लोग मेरे साथ रीडिंग में तो कंसा वर हाइलेट करोगे रीमेंस बाबाजी तो आगे विंतदर कर रहा था सुबह फस्ट है इस सेपरेट प्रॉपर्टी कैनाट बी एंकॉंपर्स तुमीट देट मतलब क्या उसकी कोई परस्नल प्रॉपर्टी ली नहीं जाएगी सब्सक्राइगा लेकिन अनलिमिटेट कंपनी सम समाग कर घर जाएगा उसमें नमजा घर चला जाएगा उसमें यह कंटेक्स है अनलिमिटेट तो इसलिए अनलिमिटेट कंपनी को बहुत ध्यान रखके काम करना पुड़ता है अगे इट में भी वर्थवाल तुनोओ देट एट शेयर होल्डर इसे को ओनर आफ कंपनी को ओ कंपनी के वह समस्वेका है विवनो सर्फ फ़े ने लेकर जा सकते में विटर पाइसे तो अकर यह नहीं तर रहो पड़़ता है अगे असे डाया है क्या पड़़ता चल रहा है आशे अधा ब़ू जो टावरू यहां रहो और क्या चुमू बना जला नाए विनों सर एसेट हो या लाइबलिटी हो बढ़दा है फिर मेरा काम क्या है को ओनर अब क्या हो ओनर हो डिसीजन में मदद करो डिसीजन लेने में सपोर्ट करो आपको आगे किदर है आपको वाइंडिंग अब होगा तब बूला जाएगा कंप मैं बचा अभी तक हिसे नहीं आए जाने की बाद करना हां गया रहतायर को चली और क्याशन का अपना क्या होगा कि कुछ रहे है सरब दूख रहा सूरा थोडब कर दूख रहे सूरा थूराद क्यूट्र है टोटाध कर या जादब कर दूख रहे सbbe आंसर चाहिए थोड़ा हे सब थोड़ा दुखने में इतना पूरा हाथ के रखने कहते हैißt तो इतना रखनां चाहिए ना ना तौन घेतना थोड़ा दै और है अगर मैं आभी किसी बीक शकल दीखी ना आके भी पूरण प्यूझ का पैसा तुमसे लेगा अभी मेरे को लगा देड़शो रुपया देगा कौन तो देड़शो रुपया देगा ऐसा है तो मेरे भाई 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 घंटा पर थोड़ा खीचो अच्छे से और अगर यह नहीं होता मैं खुद बोलता था छोड़ जाने फटाफट पढ़ लो रिवाइस करो है भाई इंपोड़न्ट है इसलिए मैं पता रहो और मैं आपको लिंक करके बताता हो कैसे पंसेट है तो थोड़ा सा जानकरी के लिए थोड़ा सा एक्टिव रही है मालिक मैं वपस बोल आप क्या बोलो कि सरी है यूटूब पे है मैं बाद में देख लूंका सब आराम से वह जाएगा क्यों बात में विवेश्च कर रहे है आज भी बेश्ट रहें पर यहां तो आज ही टैंप पसकरने निकल जाने ही में तुस असा अफ्य नहीं ना फर involved जेन scheduled अश्रोण को सबस्किर मैसेच करो दुखाया बश्या को समझा है अब अधर सर्वीसेश नहीं आपको मतलब इंटर के चार पाच बच्चों का मतलब रोज की रोज मैसा चाहते इतना पड़ा है वो क्यों करते हो अभी डिमेशिंग मारिजनल उटिग्री आगे नवेंबर है पड़ाई हो नहीं रही आदे जनगी ओके भीजते मैसेज फिर मैं देखता हो टार्गेट अधिन अच्छी पड़े होती है और गालियों में मैं सीधा सिंपल था उतार जिता हो ओके सिंपल था मेरा मैं आपको क्या बुलता हो पे बुलता हो क्या होगा एटेम लगेगा और आपन ऐसे पॉलिष्ट वोला आदमी नहीं है यह यह नहीं तो यह दूसरा क्या होएगा यत पास होई नहीं तो फेल होगा नहीं से पास तुलंड नहीं सरादさい अदा ऐंटर व मेंचर वापस फांडिशन हों फुल्ट में फान। यह अधा दूइतो है क्या सूरत फेल हो एपने आ लाइक कि छुच करूं नहीं बाताहरो क्ते पड़त सिल्धक दिख्गक्द साहर अगर आपको interpretation कुछ करना है तो विनसर को मेसेज करो तो समझेगा कि क्या बोलना चाहते है कि मैं तो directly comment कर देगा मतलब समझा और फिर वाइज मेसेज है तो मैं तो क्या गाली भी बोल दूब क्या फरक पड़ रहा है कि क्लियर मालिक पहला पॉइंट जब मैं यह limited liability बात करो सबसे इंपटन पॉइंट है आप को ओनर हो किस केस में कंपणी में एसेट्स में नहीं पक्का ठीक है अगला पॉइंट बढ़ा दो ओनर्शिप ओफ एसेट रिमेंस वीट बिकॉस ऑफिस ने लीगल परसन दे एक्सेंट आप राइट्स एंडूटी दूटिस ऑफ शेरोल्डर इस को ओनर इस मेंज़र बाइज शेरोल्डिंग मेरे को बता व इनिम्मम कित्ता परसेंटेज होना चीए पच्छास अगर डिस्यों तरको लगता है कि तरे सब से होना चीए या कि तो फीस प्लस होना चीए क्योंकि फिर सर पास नहीं होगा कभी अ तो अगर मैं चाता हूं कि मेरे भीना एसार ना हो मेरे बीना ओवार वा तो हुआ पर मेरे भीना एसार नहों तो मेरे पास कितना होना चाहिए है लिए अच्छे से पढ़ना है और तोड इंपोर्टन गारेंटी इसको अभी ध्यान रखिए और यादगना कॉम्प्रेंज में मैं आपको LDR देते जाऊंगा और LDR क्या बेसेज पर निकाले है मेरे पास जो LDR की लिस्ट है यह आपके पिछले एटेम की पीपर्स अरटीपी इसके बेसेज पर मैंने निकाले हुए है कि लडियार मेरा जज्जमेंट है एल्डियर क्या मालिक जज्जमेंट है याद ना जो स्टूडन खली LDR परके जाएगा वो रिस्क ले रहे हैं कि मैं क्या बोल रहो पढ़ना सब है ज्यादा इंफसाइज अच्छे से किस पर करना है रट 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 याद रखने का पूरा एंसर अच्छे से यहां दोना चीए तो जब अभी मैंने लेक्चर लिए उधर LDR नहीं अभी जब भी आप रिविजन देखो सब्सक्राइब रहां करें ग्यारण्टी कंपनी देखिए डिफाइंस अ कंपनी हविगे लिमिटेड आफेट्स मेंबर लिमिटेड बाय में मेरेंडम यानि मेरे को बताओ ग्याइंटि अभुवन किसमें लिखाहँ होगा मोए में जिपा मालिक तू सच अमांट एज मेंब आपसे पैसा कम गाई तो जब तेक वाइंडी नहीं होता है तब से पैसा यह पाँ ठीक है मालिक तोड मालिक अगला पॉइंट दस लाइबलिटी अ वो किस ने बताया होता है मेंबरेंडम मैंने गारंटी दिया दो लाग की क्या मुझसे चार लाक मंगा जा सकता है तो शुपलेट्व के उपर मैं एक भी रुपया लायबल नहीं हो ठीक है दो कॉमन फीचर ऑफ बित्वीन गैरंटी कंपणी इन कंपणी हम इंग हाविंगधा पर्स नलिजए लिमिदेटी याम अव्हृत यह है खाली फरक है limited भाई शेर्ट में अ लाभी टी कितनी है इसमें इसमें लेपी लिमिदेटी अगारेंटी लेकिन इन लेटर गैस्थ अधर केस्थ लेमेंबर को प्रेंट निए अखेंड अट्रह मीन्याइं फिर्स विद्व चांज पूरे इसकी मिलाकात हो जाएगी तो गैरेंटी कंपनी की समझ में आया यानि लिमिटेट भाइशे मेरा तो पैसे कब मंगा सकता हूं मालिक क्या बिरिशन कंपनी में मंगा सकता हूं और या तो वाइनिएफ में मंगा सकता हूं एवरिबड़ी क्लियर लेकिन गैरेंटी में वाइनिग अब में अब मैं क्या रूपय कर रहा हूं तो स्टमें आप से अभी किसे टीन रुपयद सबूंख हो जगा कुछ बिजनस बिजनस करो बिजन सब्सक्राइब को फश्क्रुम सब्सक्राइब इससे घ्रलों कि सब्सक्राइब परेए तो घ्यतिता शेक्राइब Ms. Ben Girls Daug लो अभी प्ता सपते एक रुपय रही को बाइनल मेरी के लिए सब्सक्राइब करें इनीशियल वर्किन फंड 스팅 में ब्रटा दिया ड़ीर इनिशरस कंपनी में यूशर को वेर्म फंड are needed where funds can be held from other sources endowment, fees, charges, donation, सम्झाजा के इंको donations मिलते होंगे, fees मिलती होंगी, membership fees होती है ना, उससे एक कंपनी चलती है, इंको member का पैसा नहीं चाहिए, प्रिज़े, एक पांचा के सड़ी है, पढ़ लिए, नरेंदर कुमार, अगरवाल, सरोज, मालू, मतलब क्या है, इसका मतलब क्या है, इसका इंटरपटेशन क्या जा रहा है आपसे, कोई भी बताओ मेरेको, कोई भी, I am waiting for it, अराम से, अराम से, यह जो हाइलाट किया, उसका पाइंट बताओ, इतना भी बता दिया, तो भी काफी है मेरे लिए, मतलब क्या, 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 हाँ, voting rights नहीं, voting rights का point नहीं है, okay, example, अच्छा मेरे को, मैं आपको बताताओ, मेरे को बताओ, यह सब MOA में लिखा होगा, okay, amount लेते हैं, MOA में SB लिखा है और VR लिखा है, okay, एक है MOA, SBN, VR, जिसमें लिखा है, SB के पास 1000 शेर है, और VR के पास 2000 शेर है, सब लोग मेरे साथ है, okay, अब मेरे को बताओ, इधर VR को 2000 शेर में से 1000 शीवा को बेचना है, क्या बेच सकते है, SB मतलब socials भंडारी, VR मतलब विनोद्रेटी, okay, अब VR को 2000 बेचना है, किसको, किसको बेचना है, शीवा सर को, क्या बेच सकते है, अगर प्राइवेट कंपनी तो कुछ रेस्टिक्शन हो सकते है, देखेंगे अपन, पर बेच सकते है, तो अब मेरे को बताओ, ये कटके, 1000 रुपय कटके, शीवा तीजा, इदर आजाएगा, 1000 इदर आजाएगा, 1000 इदर आजाएगा, और इदर 1000 रे जाएगा, आतमा क्लियर, ओके, VR और ST, अब ये आगया, SB को पूछने की सरुरूत नहीं, क्योंकि शेर किसके नाम पे है, VR, विनो सर के नाम पे है, विनो सर दस्वाइट भाइट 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 तो कुछ तो लिखा होगा ओर्ट कैसा लीचे princi councils कि लिए नहीं है नहीं कर सकते हैं रोकलगा ही नहीं नहीं की ताकत नहीं उसको बैच सकते हैं अब शुशी ज़र को हो कार्थी को बेचना है कि खरतेट पैसे उसके पास मेजर है लेकिन शुशील ज़र नहीं बच पाएंगे क्यों इसको बेचा वारत इतिता है तो यह बुलता है लौ बुलता है शुप्रीम कोट क्या बुलता है सुन सुप्रीम कोट ने इस केस में नरंदर कुमार अगरवाल सरोज मालू के केस में दिया था राइट ओफ गैरेंटी कंपनी तु रिफ्यूज तु एक्सेप्ट ट्रांस्फर बाइं मेंबर अब इस इंट्रेस्ट यानि अगर विनोस सर बोल रहे अभी यह मैं जो गैरेंट कर सकती है जो की केस लिए भाई अफश्वuk का लिए ब्ता क्या निंग सर को शेह बैचने पर बैचने मना कर सकती है नहीं क्यों क्यों कर सकती है लिए अपु शेयर दर रीविन पु में लृचक्रीम का मैं आपूपर्टी यह यह जो मेंबर जिस प्राइविट कंपनी जिसमें डील कर रही है वही एक्सप्रियेंस होना चाहिए भारत मत किया मलिक नहीं आवाद नहीं आ रही है रहे पक्का एवरीवड़ी तो गारेंडी कंपनी में ऐसा रेस्टिक्शन प्रॉल्लम है आप कुछ सवाल आपसे जा रहे है मिरको आप बताइए इस सवाल को बहुत अच्छे से सौल करिए और या तो लिखना पड़ेगा नहीं भी लिखा तो मैं शीट वैसे भी शेर करूंगा यह जो मैं बना रहूं यह चीट यह मैं चूज़े को आफ्टर दे लेक्टर मैं शेर क लिख बांडर घ्र करोंब इस बीख विर ने कित्ती गारंटी यह 5,00,000 ग और सूशील स्र्णे गारंटी धिए ऑंके पांच लाक ज़िंग दोनों की पांच पांच लाक है भारत माता के जेपा मालिक की एवरोड़ी के शिवा टेजा निवी गैस्निट दिफिए शिवा टे अभी निए बनने मेरे को अगे तो ग्यारेंटी जी तो विन उसर मेंबर भी थे इस अ कमपनी कि यह एट इस लेकिन किसके अपर लगता है कमपनी किसी को मना कर सकती है एक यह सब्सक्राइब कर सकती है राइट एक स्कमपनी कि पास गारेंटी कंपनी की एक हावाथ है तो अब यह का निका किया तो क्या निकल गए कि निकल गए अब एक नाम फोगा अब पहले पर माइट अब पहला मॉन वर्जन one v1 मतलब version one किसके नाम थे we are SBST मेरेक बताओ MOA version 2 किसका नाम है SB and ST अत्मा clear ठीक है ओके क्हें मेरेक मिरेका बताओ यह MOA version 2 विनो जुद निकले देड़ बता चाहिव 15 जून ले ले लिते हैं तो मारे बन चोड़के निकल गये वकें वी नोट रेना कि पंद्रह जून दौधर चोबीस तक सुन मेरी बात 15 जून दौधर चोबीस तक अगले एक साल तक विनौज रॉयल रहेंगे अगर विनोच छोड़के चले भी गए लॉलता है लायवल रहेंगे रुषार किधर लिखा है बाद में बताता हूँ कौनसेप्स सवोगे विनोच लायवल रहेंगे कब तक रहेंगे लायवल एक साल तक जिस दिन गारेंटी कमपणी वी गयुंद है कि कॉपर यानि कउप इंट में अगर कंपानी परिवी right है इस में कंपणी का क्या हुआ वाइंडिंग अभुआ हम कि इसको बना सकते हैं पैसे देने के लिए सकते हैं इसलिए मैं नोट ब्रॉट इंपोर्टन एंधिये लेकिन मैं बुल रहा हूँ इसमें कौन guarantee amount को इसकी मानी जाएगी only sbn st आतमा clear पका तो विद्व सब्सक्राइब रहेंगे तो आब मेरे को guarantee company में किसी ने guarantee होगी वो कब तक लाएबल रहेगा एक तो जब तक उसका नाम है तक रह नहीं है जिस दिन नाम वीनोज से लाइबल होंगे है अच्छा मेरा को बताओ अगर पांचट क्वेश्चन पूछ रहों भाई साब पांचट क्वेश्चन है अब पफंद्रah में दूहेजर को फीज को वाइंड रपा है मेरे को बताओ कौन लायबल कौन कौन लायबल तीनों लायबल पक्का क्योंकि वियर का तो नाम था यह न रहे अपने लिए प्रॉब्लम कर लिए जब यह सर छोड़ के गए तो अब हमने क्या बोला वियर सर लायबल है कब तक अगले साल तक पक्का क्लियर तो अब मेरे को एक डेट दो ओके जपन लेते हैं पंदरा जैनवरी दो हजार चौबेस इस टाइम पर कंपणी का वाइंडिंग अप हुआ अब क्वेश्चन है लाइबल कौन पका पर ऐसा नहीं तीनों ऐसा नहीं होता है तो कैसा होता है वो सुनो मेरी बात यहाँ पर बन लिस्ट ए लिस्ट बी निकालेंगे लिस्ट ए कॉंट्रिबूटरी लिस्ट बी कॉंट्रिबूटरी लिस्ट ए कॉंट्रिबूटरी सुनो मे अगर इन पे ही खानी खत्म हो गई हम list B पे नहीं जाएंगे हैं कुछ समझ बाही है मालिक हम लिज भी पे नहीं जाएंगे यानि list A ही भरेगा ओके और list B कब काम आएगा अगर list A भरता है और उसके बाद भी अगर लाइबिलिटी बाकी रहती है तो लिस्ट बी पे जाएंगे अब सवाल है लिस्ट ए और लिस्ट बी में कौन आता है लिस्ट ए आर दोज गारेंटर जिनका नम एमोए में है तो मेरे को बताओ किसका नम एमोए में है और लिस्ट भी में कौन होगा जो छोड़के गए और अभी तक कितने साल नहीं हुए एक साल वो लिस्ट भी में जाते हैं समझ मैं कुछ आया मालिक एवरिबडी तो मेरे को बताओ कि इस वी आर सर कितर गए लिस्ट भी में सबको इदर तक समझा के नहीं समझा ओं-लाइन पटर लोग सबको बताओ समझा कि नहीं समझा एवरिबडी सबको समझा तो अब मैं आपको दो-3 एक्जामपल दे रहो मेर इस बताओ अब लाइबिलीटी सब्सक्राइब को बताओ के लिस्ट एव जी साथ लाक टाओ ने मिरे को बताओ से अब बताओ यहां पर शुशिल को और शिवा सर को तो बुलाएंगे लाइबिलिटी पे करने में नहीं तो बाद में देखेंगे अपना इधर जरुदी नहीं है ना कंपनी डूबए खतम हो गया पैसा देनिया अब सवाल यहां पर आता है सर मेरा क्वेश्चन आता है मेरे को आप बता यह सर अब मैं अच्छा मैं और इक बादिश्च टू तो तूज़ या यानि फाइलाइक मैं टिपलाइबाइब आए सेवन सुषिल सर के लिए मंटिपलाइब आप टू डिवैडबाइब सेवन शिवा के लिए जो भी अमांट बैटेगा वो बैट रहे है जो बरा मालेक ठीक है अब मिरे को बताओ अगर नौ पाच लाक एक लाग एक साल पहले चोड़के तरह एक सब्सक्राइब तो यह लाइबिलिटी किती होगी दो लाइब नहीं किती होगी दो लाक भारत मत की जेपा के मालिक पक्का कॉंसर्फ समझा क्या हाँ या ना क्लोस करें लेकिन इसमें और कंडिशन कुछे लोगे तक सब्सक्राइब के लिए हुए इस लिए होब नहाए छोडने के पहले हुए है यानि आप इसमें और थोड़ा मैं डिस्केशन करूँ मैं आपको और एक एक्जांबल बता हूँ तो मैं अगर यह बोलू सपोज यह 9 लाक लाइबिलिटी है यह हमारी 15 जून 23 के पहले की है तब जो अपने एंसर बुला वो करेक्ट है अगर यह लाइबिलिटी आफटर 15 जून 23 की है इसमें वी आर सर जिन्दगी में नहीं आएंगे यानि वी आर सर कब तक लाइबल रहेंगे लिए देखो गारेंटर अगर छोड़ता है तो इसके बाद वह कितने साल के लिए लिए एक साल बट फॉर ओनली लाइबिलिटी लिए वे लिए समझा और यह लिए अंधे लिए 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 सब्सक्राइब लिए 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 सेट नहीं पारें लिस्ट ए समझ माया और तीसरा फिर वीर इसर के पास आगा अब यासर के बाल भी कितने अमॉन प्रकाईगा उनकी जो एमाउन गैंटी उतनी उस्से जाएगा बार्त मत की जिए पामलिक मेर को एक बार एक बार पाट पर बता पर का समजा के नीजा आंलाइन पंटर लोग सब्सक्राइब बुल जाओ तो इस अब दो नाइन लाग ए नाइन लाग नाइन लाग बोल रहा हो मैं नाइन लाइक नीज्ट से अमने बताओ कि इंद्ख डूब जाओ कि समझा है विए यह इन पकड़ेंगे कि निप रहें पकने सब्सक्राइब कि ट्रॉक पक्ता संजा तो यह आपने जो अब बताया मैं पक्ता सम्झाना तो यह कौन से कंपणी में कपरी कंपनी में लिमिटेट गररांटी इन अब लाइबल है तब तक लाइबल है आतमा क्लियर सर यह किस ने बोला यह बोला इसक्षेन 4 ने कौन से सक्षिन है अच्छा मेरे को बताओ यह liability clause किसमें लिखा होता है MOA में MOA का section ने यह रखने को बोला MOA पर आईए last second last आगे एकदम आगे MOA पर आईए MOA पर आईए MOA पर आईए MOA पर आईए अगले पीछ पर आईए अगले 5.25 पर आईए पहले मत आईए 5.25 सब लोग आगे या तो 5.25 में पहला हेडिंग क्या दिख रहा है content of मिला गया खाली मैं जिदा जिदा बोलो उतना ही देखो जितना मैं स्क्रीन पर दिख रहा हो या तुम मेरे को जादा पढ़ने कोशिव मत करो ज्यादा दिमांग मत लगाओ जरूरत नहीं अभी पहला मैं जिता बोलता है पहला पॉइंट एक presentations oh my sister पर प्रेस ऩेल के स्टेट जईए address इस्टेटीघे सेया शिचंबल मेर अबना में ऑफिसे वह तहो State of Maharashtra पारम इन बंदंचा जिसका गश्यों को दिखा हो रहिए पाश्किन प्रेदे का दों क्या नाम लिखा है अब्जेट क्लास मिला क्या रहे जैसे एक्जांबल मैंने बताते काम थेंदा क्या भाई क्लास का यह जो बिजनस आपको एट टुछ लिखना पर लिखा अगर अब्जेट क्लास में कुछ मिसिंग है ना ठुक गई तुम्हारी अब जितना इशू करके पैसा आया है और यह तीन चार नाम रहेंगा ओके आपका पहले होगा ओके ऑफ्टराइज इसूड़ सब्सक्राइब पेड़ाइब यह पाइंट कापिटल एन पीड़ाइड पाच कापिटल को अपने को दिखना है डिसकस करना है एक्जांबल किसमें अगला पॉइंट देखोगे तो कौनसा क्लॉज एसोशियेशन क्लॉज अगला क्लॉज सा एसोशियेशन और उसके बात वलना छोड़ दो वह एक क्लॉज बचा है ओपी सिका पर वह छोड़ दो बाद में देखेंगे ओके तो मैं अगर एमोए दिखा तो मैं बोलता हुज ह आपस चीए फटा फट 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 पहला प्लेज दुसरा और स्टेट तीसरा अब्जेक्ट चौथा लाइबिलिटी पाच्वा कापिटल छटा एस्सोसियेशन इंटर पॉंट क्लियर कौन से सक्षिन बुलता सक्षिन फोर तुम इसके अलवा और कुछ डालोगे नहीं कि अच्छा फानेशन स्टेटमेंट है कौन से कौन से से सबसे सब्सक्राइब बनाते हो जैसे उन होता है मैं और ओयुके फार्मेट के लिए किसके लिए मोई और फॉर्मेट तो मेरे का फॉर्मेट कौन बताएगा मुझे अच्छा मेरा कॉष्चन वापना आ एक वापना आ पहला पेज दूसरा पेज फटाप वटाप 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 से तीसरा कि लाइबिलिटी कापिडल एस ओसी है यह तो समझा यह किसने बुला ऐसा रखने का है सेक्षन फॉर ने एक लिकन फॉर्मेट क्या होना चीर कौन बताएगा शेडूल वन समझा मालिक तो शेडूल वन दो जन के फॉर्मेट दिटीट है कौन से दो जन के एम ओए यह अच्छ लिम्यटेट पाई शेयर औन गारेंटी गयांटी अनलीमिटेड लिमिटेड बाई शेयरन अनलीमिटेड याद आया तो अब मेरे को शेडूल में ही फॉर्मेट थुनन ओए है सब के लिए और तो मेरे को बताव लाइब आच्छा पीज लास टाइम लास टाइम लाइब कर कि अदिश्रा पेज चौधा पेज पाच्वा पेज चट्था पेज आप पेज लाप लेटे अब बताओ अगर लिमिटेट वाइस अलग होगी यह लाग होगी यह लिए कॉंसप्ट अलग ही होगा ना तो इसके फ़र्मेट होने चाहिए अलग होने चाहिए तो मलिक शिडूल सब्सक्राइब करना यह देखना पढ़ना इदर इसके पहलेवल पेच पर पढ़ना वाई सब्सक्राइब करें यह कर रहा है एबी सीडी इगा ना एफ जी एच आई जे एफ किसका लिमिटेड वाइश जी लिमिटेड वाइगारेंटी एच चैना आई अनल्लिमिटेड जे शेडुल वन पूरा है तरको सब्सक्राइब करें तो अब अगर कुछ भी आया एंसर का फॉर्मेट तो अभी फॉर्म देख लिए लिमिटेड वाइगारेंटी एंशेयर कापिटल आत्मा क्लियर खाली जब टीवल बनाते तो यह लोगना जो गारेंटी यह पहले लिखते लिए काना ओके के सब्सक्राइब लिखेंगे आंन लिमिटेड भाइंटेड पहले लिखेंगे शेयर कलास से इसके नमार बता अकर क्लांसीं 3 वालाद मिला गया तो लपीटिट पड़ो पड़ो अराम पड़ो लपीटि अवमेंबर अव गूपनी लिमिटेट और अनलिमिटेट अनल्सो शुट यानि आपकी लिमिटेड लिप्याइड लिखो और अल्सो टेट करो कॉण से पीछ पर यह है यह इस अज़िए पर और यह लिखो अगर कियो कॉंसेश में लिखो लाइबलेटी लिमिटेट बाइश एंड पड़ आगे इन केस ओफ कंपनी लिमिटेट बाइग गारेंटी दे अमाउंट अप टू इच इच मेंबर अंडटेक्ट कॉंट्रिबिट पड़ आराम से आगे पड़ आगे पड़ तो इसेट सूब कंपनी इंवें विए इस मेंबर और विदिन वन यह आप टरी सीस तुप यह फोर पेरमेंट फड़ देट्स रिप्लिटी लिए लिए से अप्ली और सट्बदेट इस में आ बिन गॉंट्ट्राक्टेड एड भीफोर इसी सुपीज नहीं इसे डिए पालिया यानि VR सरलाइबल होंगे क्या लेकिन वह रीकली एक लिए लेकिन उनको किसमें डुप लिष्ट टेली में उनको पहले पहले आप लिस्ट ये को ब्लाओगे यह मने हम नहीं समझा दिया या या दराखा ना मालिक ठका एंड ओके जो किसके लिए बढ़ेंगे कॉस्ट चार्जेज एन एक्सपेंसे दो वाइंडिंग अप एन फॉर एडिजस्मेंट अफ राइट्स एन कॉंटर इसमें देंसेल्फ भारत मत कि जाई तोड मालिक समझा के मालिक एवरीबडी अगर मैं ठेकनीकली बता हुँ मेरे खाल भारत मत कि तोड़ बैठा ना लॉजिक बैठा न एक चोट इसपॉइंट एक मिन दीए एक मिन दीए एक मिन दीए इन फोसेज एप मोई कि मैं मिन इंफारेंडना अडिकल किसका का अब तू जो बोलें इसका लें सकते मेरा को क्या है मैं तो ऐसे लिए तो क्या लिए नाम दिखा मैं प्रण देखो तो आप मैंदक तो आप इन्फोसेल्स कंसल्टेंट प्राइवेट लिमिटेर कॉंसे यह में इनकॉर्पेट हुई है 24733 मत पढ़ वो इनकॉर्पेशन नमबर है नहीं तो तो सोचे का बीसी एसी एसी तरह भरसा नहीं है यह वाला पॉइंट आया इसके बाद आया यह तुमारा आगे क्या आजाता है यह अपना यह वह एक और इक डॉकुमेंट है बाद में देखना फ्रेश सीव आए चेंजिन नीम चेंजिन नीम का फ्रेश सीव है ठीक है कंपनी जख 1956 के सबसे कंपनी लिमिटेट बशेंस मेमोर सारे अबऑजेट है घर पर जाके होंबग कर लेना ठीक है इतने सारे अब्जे पूरा लिखना पडता है फुरा तो खरीदने वाला बेचने वाला यह यहने पढ़िए का सकते होड़ कर सकती है यह होने के बाद अबधे को ने कंपनी निकाल मेरेष guilty निकालो बुझ है है okay we the several person whose name and address subscribe below desires to form a company in pursuance to MOA and we respectively agree to take number of share capital company set out in this क्या लिखा है signature name address and occupation of subscribers उनके सबस्क्राइबर है फिर क्या लिखा है आगे number of equity share taken by them कितने एक्यूड शेर लिए है मिला गया मालिक और आगे दिया उनका सिंगनेचर सिंगनेचर कुछ है नहीं और witness है यह सब कहाँ पर लिखा हुआ है अगे इस capital पड़ो capital प्रस अभी capital प्रस पड़ो आपके थीरी वे capital प्रस पड़ो कि मिला क्या मालिक capital मिला तो यह जो लिखा है उनने क्या लिखा है capital यह जो लिखा है वही तो लिखा है सिगनेटरी चाहिए यह सब चाहिए अब मेरा व्रमेट का से है कि शेडूल वन टेबल ए बिकास कंपनी इस लिमिटेट भाइश तो सर आप गया यह मेरे को फॉर्मट चेक करना है तो को मिनिस्ट्री आफ कम्पनी इफएल् चाहएं में जाने का उधा जाने ऑन चो कम्पनी का पौाइट में कि यह कंपनी का तो आच कず के चलभ मिलता है क्द एजुना कभी की कि इन ना ठीटा ऒब मिलता है क्णिंस को लेलीट जो जाता है अगर आप देखो यह यह लिखा ना एल स्वार लिस्टेड हुर अगर यह आल लिस्टेड हम अगर यह लिक्ते इस बताता है पुरे कंपणी इस्टी बता देता है सीस्टाइव और स्टेंट फॉर लिस्टेड अगर यह अनलिस्टेड होती तो यू आथा पहले से और प्याल आया पब्लीक लिमिटेड पहले से और प्याल अलग कोड है और यह जो है वन जी वन वन फ्री इनका पन का कोड्य स्टेट का स्केट का यह सेंटर का कोड 85110 85110 सेंटर का कोड है और यह जो है 1013 ओके 115 इस दा लोकल आरोसी जिसके पास रेजिस्टर हुए है तो सर इसा दिया जाता है तो सर सिय नुमबर कौन देगा अपने को आरोसी सट्विट और इनकॉरपरेशन देगा और वसी तो यहीं तो आप पढ़ रहे हैं यहीं पॉइंट आ जाता है बस यह थोड़े समय नहीं इसके लिए बता दिया आपको समझ में आगे कि जो पढ़ र तो बहुत रिलेवेंट है ऐसा तो कुछ भी ठेरी पढ़ रहा ना अंशन धंपन हो रहा है वैसा नहीं हो रहा है तो मेरे भारत मत कि अब कॉंट्राक्त लिमिटेड़ गारेंटी में कोई दिक्कत नहीं ना तो लिमिटेड़ गार आपको याद होगा वापस आते हैं पुर 20 मिंट से मैं मर वा रहा हूं और एक एंसर याद है लिमिटेड़ गारेंटी में है एक साल तक भी लाइबल रहेगा फॉर्ड़ डेट्स कॉंट्राक्टेड बिफोर सीजिंग ओफ लाइबलिटी आत्मा क्लियर किसमें लिखा है सेक्शन फॉर एफिर्बडी क्लियर और एक अधियेशा आतमा क्लियर और एक अपी से रहेगा तो एक डिशन रहेंगा भारत मत यह एक है मालिक अधनलमेटेड लिटी पड़ो एक बार अनलमेटेल लाइबलिटी आयदू नढि आम लिए से अधि में तो कोई दिक्कत निए बाई और यह कॉन से शिडूल में जाता है लंगे चुछ उसे ऐसे शे शे चीडूल होते हैं और जो सीय के लिए काम का है वो शिडूल वन का है चुछ से सिदूल चुन का होता है चुछ जो आपके बार मेरे लिए काम का होगा डाइफ लोग में मेरे लिए मतलब तेरे पढ़ाने के लिए है शीदो फी आता है इंटर और आइख आता है यह तो अगर कभी तया प्ड़ते रहें न थो टू पर जांगे काल्कुलेट करना है क्या करना अंगा ऐसा होता है लेकिन कंपनी लॉस में तो कैसे देगा क्या देगा देगा शीडुल शीक्स बता यह सब श्रुव असेस्ट करते हैं अन्यमिटर कंपनी को क्लोस कर तो अन्लिम्टर कंपनी एक दम सिंपल है मिरे को बताओ ओके मेरे को जब पर जो रही तब किया लाइबलीटी है मेरी इस मेरी कंपन पूरा हो आप यह से नमकार दिया मैंने फिर के एक साली ह karş weekend क्योंकि एक साल होसी नहीं सकता के अपने का पड़ा अपड़ो वापस टूब एक पेज पड़ो उसमें कॉन कोंसी कंपणी लिखी ती मॉक्त ढोड़ाओ ऑन्सक्राल्स का सब्सक्राइब का रहा है अगले ही दिन से अगसीज हुआ लेकिन मैं तरो तिरको बुलाए जा सकता है जो कुछ सेक्षन दूसरे सेक्षन बुलते हैं लेकिन एमोगे थैत नहीं के ध्यान रखना ओके जब आपना वापस बोड़ रहा हो मेरे को बताओ मैं अच्छा विनो सब सुषिन सिर्ण और शिवा सन सा कोई फृटल एपनी बुला है खाली विंटो सर को बुला सकते पूरा अपनी करने के लिए नीमसर ब्रेगा क्तिन और यह थीग है वापसा आते हैं मेरे को सोच समझ के बताओ देखो लिएबलिटी लिमिटेट भाशेर सा प्लीज इसको क्लियर करो यार मेरे जग मर के इस पर काम कर रहा है लिमिटेट भाशेर सा तो हमने जित्ते शेयर दे उत्ते लाइबल रहेंगे लिफ्टिंग ऑफ कॉर्प इस पर अधरल आम पे लिखाता है ए और गयार क कंपनी के अधर यार अन गयार माल था यह तेनो थैसलिए वने का चुछनग मैं आख अचानक तुम बोड़ हा नई तो फी यह, लिफटिंग अव कर्बूट निंगा बटक्ट्सकां लिफ्टिंग भूत इसको कंपनी डूप यह प्र यह लोजिक बैठा यह पर पढ़के खतम कर ले मालिक यह पांट यह पईंट है तो अपना पूरी कहतम है अभी लिविटी का ऊपर एक भी क्वेश्चन आपको आपको और नहीं आएगा इसा होई नहीं आए शोगता मालेक्ट जिसमें खाली आपका मेन. कॉंसर्ट क्या था मालिक इस जोड़ा ऐन धता रिश्ब्स रिश्पट्ट रहाएं जोड़ी ठीक है एक छोटा सा एक दो पाच मिन का कॉंसेट करते हैं उसके बाद आज छोड़ देते हैं आज आपने करते हैं और अपने वापस का प्रिजिम कर रहे हैं कि उसे आप हर रोज अभी सिर्फ यह बुक लेकर होगे कौनसी बुक जब तक यह अभी मैं पहले इसको इसके बाद रिविजन में मिलते रहेंगे रोज धू कैया एंड तो तू मैंने छुड़ता है इंटर में भी बुलाओंगा फिर इंटर के लिए फाइनल में तो बुलाओंगा तो मेरा ए लॉंड टेख रहा हूँ और फाइनल होने के बाद भी बुलाओंगा कि आदमी इस में जब कर ना, घर इतना ह्याता, मैं जब भूल इन पर कम परगराल तो क्ल दूँग, कल दूँग, कल दूँग, कल दूँग wil इंटेंशन नहीं होता थोड़ा, तो इतना तो इतना तो मिला इतने पे तो खुश हो गये ज़ित सब्सक्राइब लास्ट पॉइंट जिसमें अपनों बात करते हैं होलिडिंग सब्सेडिरी ए सोशीएड इन तेन को क्लोस कर दो हो हो डिन सब्सेट्रिय ए सोशीएट तैसंते हैं माले लिक reap होल्डिंग सब्सेडिली सरस्ट्छीत तो लॉन ने जब होल्डिंग सम्पणि को ढीपानी किया है तो लॉन ने लॉन सुन नहीं किया होगलो, ने किसको ढएंग किया है , связi law को सुबसीड्री कंपणी कौंसी कंपणी होती है , टाल आप आप पावर उनके पास है गाफ से जादा किता अबाव से जादा या उल्डिंग पावर है तो मेरे को बता हो वोटिंग पावर मतलब शहर होल्डिंग एस लिम्टर के किते शेर थे 51 परसेंट आतमा क्लियर 51 परसेंट मत किरना क्योंकि आपर 50 परसेंट मैंने नहीं बोला मैं क्या पुट रोड़ रहो हूं यूज कर रहो करेगा यह ना लॉइस पर बात करेगा इसको देता हूं उसके बाद में इसके पॉइंट पर समझाता हूं किस ने किया डाइरेक्टर विनोसर सुषिल चने निकाल कौन सकते हैं विनोसर सुषिल सर अभी एजिम करो विनोसर के पास 80 परसेंट है करेंगे जिए क्योत्ता विनोसर अखेले आश्र प्रस्तक्र पास कर दिया निकल गया मैं मेरे पात साल कर टॉम था तुम ने रोड़िक ता अभी दो साल के बादी निकाल रहे मां कर्म गोली देदिये मेरे को आयता वुला भी निकाल दिए विनोसर भूले तू काला है ने हैस्टेक स्टॉब कालापन एस्टेप स्टॉबंप इस्टॉब इस्ट्रीमिनेशन पो जाओ स्टॉभ एफी डारी नहीं है तिन्यार को सीविकार रहा हो यार भीकिड़ी में कोशिषी भी कर दो कार प्ट्राइबर को एधर और नहीं आरी वहाओ् मैं अपने आपको जब काच्छ में देखता हुआ है कब डूबे दिन तेरे कब होंगे सवे उड़ाई दिया उस दिन वापस मैंने अपनी जिन्दगी में दो बाद आड़ी रखी एक बार कोवीड के डाहिम पे वह भी विनोसर ने फॉर्सफुली शर्त लगाई थी तो वो उसके वजर से दाड़ी रखी विनोसर ने जवह सी अभी विनोसर ने जवह सी रखा है इसलyuए मैं थोड़ी दरेक्ट्रीव किया पर उसके बाद गया तो जीट जा किहा तो कि पोल्ता है, तलिक सिल नकाला क्यों छा दाडी सिल तो तो यहां झोलता है, और टाडी सिल फ्र नई ने है , हम ऐती अग आप видео, तो यहां होसलुक्त मुंसर करें। वोन राइट में भी परेशन हुआ मैं गाय ट्रिबुनल के पस वह ला ट्रिबुनल अपना जच्छा अंदर पिछे रहे ट्रिबुनल एक तो एक सबसे बड़ा जच्छ हुए अपना कभी इदर बैठता कभी उदर बैठता कभी उसको इने समझ माता फिर कभी एजज बनता ठीक है ना भाई नहीं ने भाई वो मालूं बड़ा वो हैस्टेग स्टॉप इस्क्रिमिनेशन आजा हा तुब बच्चे गाई इन्हीं डिस्क्रिमिनेशन के लिए काला गुरा क्या फिर गया जासा बजाट्साव विद्वाट्सार मेरेको निकाले ताइम के पेले मेरेको क्या विद्वाट्सार ने एसार पास किया क्या विजसर ने तुरका उपर्चनटी ओब बिंग हड़ दिया यह सर ओके डॉंकी मंगी गट आउट लॉग की नजरों में क्यूं हो रहा है ना कभी माहिने नहीं रखता है प्रोसेस फॉलो हो रहा है ना यह माहिने रखा जाता कैसे हो रहा है क्यूं हो रहा है मैं ऑधे प्यार नहीं है यह समझे मैं आ रहा है कि यह ला ओ-पैज क्या आ लुग साइंद का मुछ आएसक पावर नहीं है यह बर्विम कंपनी ने लेकिन वोल्डिंग कंपनी सबसीडरी के बोर्ड डायरेक्टर को एपॉइंट खुद कर सकती है मेरे को बता हो डायरेक्टर को पॉइंट करना मैंने क्या समझा था ब्रिक के पिले आज के लेक्टर में ओर या एसर ओर यानि 51 परसेंट मेजॉरिटी विंस है ना तो मैं यह बोल रहा हूं है एवन उनके पास शेयर नहीं है एच के पास फिर भी कर पारिया अभी आप ढु fi क्यों क्यों कर बुद्ग कर रहा है पास कि या उसके पास मेर को से जादभान हो क्रपान चतलप हो होई है क्योंकि अगर क्वश्यचत कर रहा है दो ङॉसको कर देःज़ है इसका से जाद आइज भली शेर नहीं होंगे दिखने में शेर नहीं होंगे लेकिन कंट्रोल तो है ना मालिक इसी लिए ओके सब्सीडरी कंपनी कौन सी कंपनी होती है सब्सीडरी कंपनी वह कंपनी होती है जिसके पास holding company के पास half of the voting power है और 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 नहीं और ओके holding company एंड कंपट्रोट एंड कंट्रोड कंपोजिशन आउप डाइक्टर और या नी वरोड़ा वना चीह है इसको निकालना चीए इसको रखना आ चीह करपा रही है फोड़िंग कंपनी और थे अब अब सब्सक्राइब के एक थैन्ट कंपनी को सब्सक्राइब मुके शंबानी समझ में कुछ आया मुके शंबानी और एच लिमिटेट का एच लिमिटेट में 20 परसंट शेरे खाली किता परसंट है 20 परसंट तो मेरे को बताओ क्या यह एच लिमिटेट की मीटिंग में 20 परसंट एच लिमिटेट है और 80 परसंट तो अधर लोग है ना तो म लेकिन मुखेशंबनी ने बुला ऐसा करने का मदलब ऐसा करने का है अब इसकिन हो रहा है कि एक विद्वरी को सैंट यह और चुट को नहीं तो मैं आपको रहा है यह तृट लिमीटेड है और चुन रिमालिक हैं नहीं है स्वास स्वाइब लेकिन एस लिमिटेड जो गूर्स बनाता है वह रो मटेरियल है लिमेडेके लिए बनता है समझा कुछ यानि में बताँ एच लिमिटका जो फिणिछ्ट के वह एच लिमिटेट का लाए और सुचने की बात कर दो एच लिमिटेट clarify सब्सक्राइब कर सकता है मालिक उसका कारण सप्लायर रिलेशन्शिप हो सकता है सब्सक्राइब कर सकता है तो यह कौन सी कंपणी हो गई सब्सक्राइब करती है सब्सक्राइब कंपणी मतलब एक ऐसी कंपणी जिसके अंदर होल्डिंग कंपणी दो क्वेश्ट दो पॉइंट कौन से दो पॉइंट हां कंपोजिशन ऑफ बोड डारेटर कंट्रोल करते है या तो हाफ ऑफ वोटिंग पावर यह दोनों होने चाहिए दोनों में से एक होना किसी ओर कमपनी का सिगनिफिकेंट कंट्रोल है क्या कंट्रोल है अ बट म में सब्सीरी नहीं हो अ बट क्या नहीं है अ वह सब्सीरी को सब आपके तो यानि सक्का मैं ये उस्टेव से कम हैं लेकिन सिग्निवड कोम्टी से यह उत्विट्मींस ज्यादा है और अपना अगर कोई एक कंपनी है ए लिमिटेड ए लिमिटेड का ओके बी लिमिटेड में 20 परसंट से ज्यादा और किसे कम 50 पॉइंट से कम समझ माया ओके 50 पॉइंट या 50 पॉइंट जितना ऐसा भी लगा सकते हैं आपन ओके तो यह कौन सी कंपनी हो गई एसोशियेट ओके तो आप मेरे को बताओ ए लिमिटेड एंसा दे तो फटा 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 ए लिमिटेड का बी लिमिटेड में 22 परसंट होल्डिंग है तो बी लिमिटेड क्या बनी एका असोशियेट ए लिमिटेड का सी लिमिटेड में ओके 58 परसंट है ऊके कौन होल्डिंग अई को ओल्ड इंए एक सी कॉन Boss है जूँटरी असोशेट में बी इस ऑसोशेट फीक का सब्से करते हैं जिसमें ए लिमिटेड के बौर्ड ऑफ डारेक्टर कंट्रूल करते हैं यह यह बी लिमिटेड कौन से होगी सबसेडरी आतमा क्लियर तो तीन नाम कौन से कौन से हो है holding subsidiary associate का क्लियर everybody see you on Tuesday Tuesday को मिलेंगे चुछ अपन का सब कंपनी को लुग्स कर देंगे और मेरे कहले में एक फॉर्स ताफ में आपने खाथ लिए एक तोड़ मलेक टोड़ मलेक फिर्मालिक सियू मालेक ठैंक लओड मैन अच्छे से तुम बैठे में मल्क मतलब इंडिया-Pakistam की मैच फोड़को बैठे थैंक यू मैन अप्री झालो गाव मिल्ध दामी धो मेला मैं चुて मिलों कि दिट में दामाले ये सिर्वें अवाले इस तो इस झाल झाल झाल